नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से होंगे और आप लोगों की तैयारी भी बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। Ratio and Proportion, ठीक है, अनुपात एवं समानुपात मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ध्यान दीजिएगा। Ratio and Proportion, अनुपात और समानुपात का क्लास ये दोस्तों पहला है और आपके एग्जाम के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे दोस्तों हमेशा एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, इससे रिलेटेड दोस्तों क्वेश्चन और बनते हैं, ठीक है। तो हम आपको बताएंगे दोस्तों Ratio and Proportion के प्रश्नों को कैसे सॉल्व किया जाता है। हम आपको शॉर्ट ट्रिक भी इसमें बताएंगे, बेसिक कॉन्सेप्ट भी बताएंगे। हम धीरे धीरे लेवल आपकी बढ़ाएंगे, यहाँ पे हम लेके चलेंगे एकदम बेसिक लेवल से, ठीक है। Basic level, zero level, level one, level two, धीरे धीरे आपका लेवल बढ़ेगा, ठीक है। ये Ratio and Proportion यानी अनुपात और समानुपात का क्लास वन है। क्या है? क्लास वन। तो सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, एकदम बेसिक से स्टार्ट करेंगे, आपको कहीं पे भी समस्या नहीं होगी। शॉर्ट ट्रिक भी बताएंगे हम आपको, ये भी इस चैप्टर में दोस्तों बताएंगे कि Ratio and Proportion के प्रश्नों को बिना पेन उठाए कैसे सॉल्व किया जाता है। हाँ, बहुत ही आसान तरीका बताएंगे। पहले देखिएगा, जैसे इसमें एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं ताकि क्वेश्चन भी आपका तैयार हो, कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो। ध्यान दीजिए, जैसे ये क्वेश्चन है दोस्तों, सभी स्टूडेंट देखेंगे, क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, यदि a बराबर क्या 100 और b बराबर क्या है 150 है, तो a is to be क्या होगा। ध्यान दीजिएगा क्या बोल रहा है दोस्तों, a बराबर 100 और b बराबर क्या है दोस्तों 150, तो a is to be क्या होगा। आप सभी स्टूडेंट देखिएगा, यहां पे हमसे पूछा क्या है दोस्तों, a is to be. ध्यान दीजिए, a is to be पूछा है, तो a is to be बराबर क्या होगा, a बराबर दोस्तों क्या है 100। ध्यान दीजिए, तो a की जगह पे हम क्या रख देंगे, यहां पे देखिए a की जगह पे हम क्या रख देंगे दोस्तों, a की जगह पे हम रखेंगे 100, b की जगह पे हम क्या रखेंगे दोस्तों 150। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। तो ये 150 और ये ध्यान दीजिए 100 और 150 हो गया। ध्यान दीजिए, हाँ बहुत अच्छे, कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। तो इसे क्या करेंगे दोस्तों, ये 100 और 150 इसका आंसर नहीं देंगे, इसको कटा के आप छोटा करेंगे। देखिए छोटा कैसे कर सकते हैं, 50 से कटा सकते हैं या दोनों तरफ जीरो है कटा लीजिए, फिर 5 से कटा लीजिए, 5 दूना के 10 और 5 तिहाई 15, तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों टू is to three, यानी कि ए इज टू बी दोस्तों क्या होगा। ध्यान दीजिए सभी student, A is to B क्या होगा, सभी स्टूडेंट देखिए टू इज टू थ्री क्या हो जाएगा, ये इसका आंसर होगा टू इज टू थ्री. अभी सीखिए, ये बेसिक है, एकदम जीरो लेवल है, इससे आसान नहीं होगा। सभी स्टूडेंट पहले सीखिए, समझिए, बहुत अच्छे जितने भी स्टूडेंट।
सभी स्टूडेंट देखिए, हाँ जितने भी student two is to three answer दे रहे, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ एकदम सही, ध्यान दीजिए यहाँ पे थ्री इज टू टू नहीं होगा, टू इज टू थ्री। ए सौ है, बी डेढ़ सौ है, तो पचास दुना के सौ, पचास तिहाई डेढ़ सौ, ठीक है। आप डायरेक्ट भी बोल सकते हैं, ठीक है। उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट अच्छे से समझ रहे होंगे। ध्यान दीजिएगा, आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है। एक बार और समझाते हैं, ये बेसिक कॉन्सेप्ट जब तक क्लियर नहीं होगा तो आगे समझ में नहीं आएगा। ए इज टू क्या पूछा है दोस्तों, बी पूछा है। ए की जगह पे क्या दिया है, बराबर सौ है, तो ए के नीचे हम सौ लिख लेंगे और बी क्या है दोस्तों, 150 है, तो बी के जगह पे हम क्या रखेंगे, 150, ठीक है। तो आप ऐसे कटा सकते हैं, 50 दूना के 100 और 50 तिहाई डेढ़ सौ, टू इज टू थ्री आ जाएगा। यानी ए इज टू बी क्या आ गया दोस्तों बताइएगा, टू इज टू थ्री। यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, समझने का प्रयास करिए। और हम आप लोगों को बता दें ए इज टू बी का मतलब क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, ये ए इज टू बी है ना, इसको हम ए बाई बी भी लिख सकते हैं, ठीक है, ए बाई बी भी लिख सकते हैं। तो ए की जगह पे सामने क्या रखेंगे, सौ बटा में बी के सामने क्या रखेंगे, बी किसके बराबर है, डेढ़ सौ के, ए सौ के बराबर था सौ, बी डेढ़ सौ के बराबर है तो एक सौ पचास। समझ लीजिएगा सभी स्टूडेंट, पचास दूना के सौ, पचास तिहाई डेढ़ सौ, यानी कि ए बाई बी क्या होगा दोस्तों, टू बाई थ्री। और ए बाई बी को दोस्तों हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ए इज टू बी बराबर टू बाई थ्री को लिख सकते हैं टू इज टू थ्री, ठीक है। समझ में आ रहा होगा, उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट। कॉन्सेप्ट क्लियर करिए, समझिए, तरीका सीखिए कैसे सॉल्व हो रहा है। हाँ एकदम सही, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ सभी स्टूडेंट एकदम सही है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। आगे देखिए, समझ गए हैं, आगे देखिए, धीरे धीरे आपकी लेवल बढ़ेगी, उसके बाद से आप लोग रिदम में आएंगे, स्पीड में आएंगे, ठीक है। तो पहले सीखिए, यहां पे देखिए, इसका आंसर देने का प्रयास करिएगा। क्वेश्चन है दूसरा, यदि a बराबर 50, b बराबर 80, c बराबर 90 है तो a is to B is to C क्या होगा? बोल रहे क्या, a is to B is to C क्या होगा? ज्यादा कुछ नहीं करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। पूछा क्या है दोस्तों, पूछा क्या है, A is to B is to C, यही पूछ रहा है, ध्यान दीजिए, यही पूछ रहा है ना, ध्यान दीजिए। यहां पे क्या है, A is to B is to C, देखिए A is to B is to C, यही हमसे पूछ रहा है। ए की जगह पे क्या है, 50, तो नीचे रख देंगे 50 बटा, ध्यान दीजिए बटा नहीं, इज टू, बी की जगह क्या है, बी बराबर किसके, 80, तो बी के नीचे रखेंगे 80। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। सी क्या है, 90 है, क्या है, 90 है, ध्यान दीजिए। तो 50 80 90 इसका रेशियो होगा, तो इसको 50 80 90 नहीं लिखना है, ध्यान दीजिए, कटा लेंगे 10 से या सबका जीरो कटा लीजिए, तो ये क्या हो जाएगा, five is to eight is to nine.
इसका आंसर क्या होगा? Five is to eight is to nine या दस पच्चे पचास, दस अस्सी, दस नवा नब्बे। क्या होगा एबीसी का अनुपात? ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। हाँ, पांच आठ नौ, बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। हाँ, जितने भी स्टूडेंट का पांच अनुपाते आठ अनुपाते नौ, इसे अनुपात है, ठीक है। हाँ, इसे अनुपात या इस टू बोला जाता है, ठीक है। हाँ, रेशियो, बहुत अच्छे, वेरी गुड। पांच अनुपाते आठ अनुपाते नौ, ठीक है, बहुत अच्छे, एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही हैं, जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है, वेरी गुड, बहुत अच्छे, शानदार। अब देखिए, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे कैसे ये हो रहा है। जो है उसके नीचे हम लिख रहे हैं और कटा दिए, ठीक है। ये तो बेसिक रहा, जीरो लेवल रहा, ठीक है, समझिएगा सभी स्टूडेंट। अब हम चलते हैं लेवल वन पे, ध्यान दीजिएगा। अब हम चलते हैं लेवल वन। लेवल वन देखिए इंपॉर्टेंट है, सभी स्टूडेंट सीखने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर तीसरा, ये इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है और ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो अभी आप लोगों को क्या करना है, सीखना है अच्छे से, ध्यान दीजिए। ये क्वेश्चन है, यदि a is to be बराबर फोर is to three तथा b is to सी बराबर फोर is to five हो तो a is to B is to C बराबर क्या होगा, ये बोल रहे हैं ना। पूछा क्या है दोस्तों हमसे, ध्यान दीजिएगा। अब इसको लिखने का तरीका सीखिएगा, लिखने का तरीका सीखिए। अब वैसे नहीं लिख देना है, क्योंकि यहाँ पे देखिए a is to be है और यहाँ पे b is to सी है, तो देखेंगे यहाँ पे दो b है, दिख रहा है कि नहीं? तो आप ऐसे इसको नहीं लिखेंगे, लिखने का तरीका सीखिए। हमसे पूछा क्या है दोस्तों, a is to B is to C, यही तो पूछ रहा है ना, ध्यान दीजिएगा। क्या पूछा है, a is to B is to C, यही पूछ रहा है, ध्यान दीजिए। A is to be की जगह क्या दिया है, फोर is to five, यानी कि ए के नीचे चार, बी के नीचे तीन, यही होगा ना, ध्यान दीजिएगा। तो फोर is to क्या है, थ्री है। देखिए यहाँ पे समझिएगा सभी student, A is to B क्या है, फोर is to three, तो ए के नीचे चार, बी के नीचे तीन, लिख देंगे, एकदम सही, बहुत अच्छे। हाँ ध्यान दीजिए, अब ज्यादा कुछ नहीं करना। आगे कह रहा है दोस्तों बी इज टू सी, ध्यान दीजिएगा, बी इज टू सी बराबर क्या है, फोर is to five, तो बी की जगह पे यहाँ पे फोर नहीं लिखना है, ध्यान दीजिएगा। ये बी क्या है दोस्तों, चार है, सी क्या है, पांच है, समझिएगा सभी स्टूडेंट। तो बी के जगह पे दोस्तों क्या रखेंगे, बी के हम नीचे रखेंगे चार, यानी कि चार को कहां रखेंगे, यहां पे रखेंगे, और सी है तो यहां पे रखेंगे दोस्तों पांच, सी के नीचे। समझिए, लिखने का तरीका आप सभी स्टूडेंट सीखिए, अभी यहाँ पे बहुत से स्टूडेंट नहीं जानते होंगे, सीखने का प्रयास करिए। तो ये फोर is to five हो गया। अब आपका क्या आएगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, अब यहां से आपका आएगा A is to B is to C. तो अब देखिए A is to B is to C के लिए आप देखिए करना क्या है, यहां पे दो तरीका होते हैं। हाँ यहां पे दो तरीका होते हैं, या तो दोस्तों आप ऐसे करिए, ध्यान दीजिए, गुना चार चौको सोलह ए के नीचे, फिर दोस्तों तीन चौको बारह, ठीक है। फिर दोस्तों तीन पच्चे ऐसे, एरो देखिए, चार चौको सोलह यहाँ पे, तीन चौको बारह यहाँ पे, तीन पच्चे दोस्तों पंद्रह यहाँ पे, यानी इसका आंसर क्या होगा, सोलह बारह पंद्रह, यानी A to B to C क्या होगा दोस्तों, सोलह बारह पंद्रह। एरो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, चार से चार चौको सोलह, फिर तीन चौको बारह, फिर तीन पच्चे पंद्रह, समझ रहे हैं ना, समझने का प्रयास करिए सभी स्टूडेंट। सोलह बारह पंद्रह किस ऑप्शन में है, ध्यान दीजिए, ऑप्शन नंबर सी में है, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अब एक और तरीका बताते हैं, ध्यान दीजिएगा, यह आपका दोस्तों एम वन रहा यानी मेथड वन, ठीक है, ध्यान दीजिए। एक और देखिए मेथड टू सीखिएगा, मेथड टू ध्यान दीजिए, मेथड टू सीखिए सभी स्टूडेंट, ये सिंपल है, ध्यान दीजिएगा। हमें बताना क्या है, A is to B is to C. A is to B दोस्तों क्या दिया है, ध्यान दीजिएगा, फोर is to three दिया है। बी इज टू सी क्या दिया है, फोर is to five दिया है, फोर is to five. ये देखिए सिंपल है, सीखने का, ये वाला सीखिए पहले, जैसे दिया लिख दिए। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहां पे देखिए एक जगह खाली है ना, इसके बगल में क्या है अंक, तीन है, तीन भर दीजिए, ठीक है। और यहां पे दोस्तों एक जगह खाली है ना, इसके बगल में क्या है, इधर देखिए इसके बगल में तीन था, तीन भर दिए। इसके इस लाइन में क्या खाली है, चार है, चार भर देंगे, ठीक है। अब ऊपर ऊपर गुना करिए, चार चौको सोलह, तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह, ऐसे भी करेंगे तो सोलह बारह पंद्रह आ रहा है। क्या किया है इसमें, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए इसमें क्या किए हैं, इधर खाली जगह था तीन भर दिए क्योंकि लाइन में तीन था, बगल में तीन था, यहां पे खाली जगह था, बगल में क्या था चार, तो चार, यानी भरने वाला ये प्रोसेस है। ये भी आसान है, तुरंत आंसर। अब उसके बाद से ऊपर ऊपर गुना कर लीजिए, जब पूरा भर गया है तो चार चौको सोलह, तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह, यानी कि सोलह बारह पंद्रह, इसका भी आंसर आ रहा है, ठीक है। अभी हम आपको एक और तरीका बता रहे हैं, ये M2 हो गया, ये M1, उम्मीद करते हैं समझ गए होंगे। ये मेथड टू है, ध्यान दीजिए, मेथड वन मेथड टू दोनों समझ गए, और दोनों से आंसर क्या रहा है, ऑप्शन नंबर सी। अब ध्यान दीजिएगा, तीसरा ऑप्शन है दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, गो थ्रू ऑप्शन, ध्यान दीजिएगा, गो थ्रू ऑप्शन है, ठीक है। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। ऐसे प्रश्नों को दोस्तों सॉल्व करने के लिए हम इतना ना करके डायरेक्ट ऑप्शन से सॉल्व कर सकते हैं। क्या डायरेक्ट ऑप्शन से सॉल्व कर सकते हैं? देखिए कैसे, यहां पे कह रहा है दोस्तों, ये जो ऑप्शन है दोस्तों, ये सारे ये जो दिख रहे हैं इस लाइन में ए है, ये बी है, ये सी है, समझ रहे हैं ना। गो थ्रू ऑप्शन तीसरा मेथड है क्या दोस्तों, ऑप्शन से सॉल्व करना। ध्यान दीजिए, ये आपका क्या है, ए है, ये बी है और ये सी, यानी कि ये लाइन वाले ए, बीच वाला बी, लास्ट वाला सी, समझ रहे हैं? तो ए इज टू बी बराबर क्या दिया है, फोर इज टू थ्री, तो ये ए इज टू बी होगा, फोर इज टू थ्री है नहीं है, ये फोर इज टू थ्री है नहीं है, ये फोर इज टू थ्री है, हाँ देखेंगे चार चौको सोलह, चार तिहाई बारह, समझ रहे हैं, यानी फोर इज टू थ्री है, समझ रहे हैं। अब देखिए आगे क्या कर रहे हैं, B is to C four is to five होना चाहिए। क्या होना चाहिए दोस्तों, बी इज टू सी की जगह पे, समझिए आसान है, बी इज टू सी की जगह फोर इज टू फाइव, तो ये बारह है दोस्तों, अगर बारह को फिर से कटाए देखिएगा तो तीन चौको बारह, तीन पच्चे पंद्रह, फोर इज टू फाइव भी हो रहा है, ध्यान दीजिएगा ये फोर इज टू फाइव भी हो रहा है, यानी पूरे कंडीशन को सेटिस्फाइड कर रहा है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑप्शन ये हो जाएगा, यानी सोलह बारह पंद्रह। हाँ एकदम अच्छे से देखिए सभी स्टूडेंट, समझिए, कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। आप लोग पढ़े होंगे कहीं पे भी आपको एक मेथड बताया जाएगा, दो मेथड ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। तो यहाँ तीसरा सीखिए, यूनिक है, तीसरा सीखेंगे तो कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, ये सब गुणा गणित कुछ नहीं, डायरेक्ट आंसर। ध्यान दीजिए यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन तो नहीं हुआ, ए इज टू बी की जगह फोर इज टू थ्री, तो इसे कटाए, चार चौको सोलह, चार तिहाई बारह, फोर इज टू थ्री हो रहा है, ठीक है, अच्छी बात है। बी इज टू सी की जगह फोर इज टू फाइव, तो ये देखिए फोर इज टू फाइव है, तो कटाना सीखिए। तो इसे देखिए चार से कटाएंगे तो नहीं कटेगा, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, चार से कटाएंगे नहीं, लेकिन तीन से दोनों कटेगा, तीन चौको बारह और तीन पच्चे पंद्रह, बी इज टू सी की जगह पे फोर इज टू फाइव भी हो रहा है, समझ रहे हैं ना, एकदम सही। उम्मीद करते हैं आप ये भी तरीका सीख गए होंगे। तो आंसर क्या होगा दोस्तों, सोलह बारह पंद्रह, ये पूरे रेशियो को यहां सेटिस्फाइड कर रहा है, तो इसलिए आप मेथड थ्री से भी इसको क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं तीनों तरीका आपको समझ में आया होगा। हाँ बहुत अच्छे, एकदम सही, हाँ एकदम सही, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ गया है सोलह बारह पंद्रह, अब सभी स्टूडेंट एकदम सही है। उम्मीद करते हैं ऑप्शन वाला मेथड भी समझ गए, ठीक है, बिल्कुल सही, हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, हाँ बहुत अच्छे, ध्यान दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ध्यान दीजिएगा, अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर, अच्छे से देखिए, सीखते हुए चलिए, हाँ सीखते हुए चलिए। अब ये देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है, क्वेश्चन नंबर फोर काफी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया प्रश्न है, ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखना है सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखेंगे। प्रश्न है, यदि ए इज टू बी बराबर फोर इज टू फाइव तथा सी इज टू बी बराबर एट इज टू सेवन हो तो A is to B is to C का मान ज्ञात कीजिए। ध्यान दीजिए प्रश्न में क्या कहा है दोस्तों, ए इज टू बी दिया है फोर इज टू फाइव और यहाँ पे सी इज टू बी दिया है, बी इज टू सी नहीं दिया है, सी इज टू बी दिया है एट इज टू सेवन और क्या पूछा है, A is to B is to C, यानी कि ए अनुपात बी अनुपात सी। हमसे पूछा क्या है दोस्तों, A is to B is to C पूछा है। और ध्यान दीजिए ए इज टू बी दिया है, ध्यान दीजिएगा ए इज टू बी क्या है, फोर इज टू फाइव, तो यहाँ पे फोर, यहाँ पे फाइव। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए सी इज टू बी है एट इज टू सेवन। अब यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाएंगे, यहाँ पे क्या होंगे, आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो आप देखिए सिंपल तरीका है, ये सी इज टू बी दिया है तो आप इसको बी इज टू सी कर सकते हैं, ये एट इज टू सेवन है तो इसको क्या कर सकते हैं, सेवन इज टू एट, ऐसे भी कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, हाँ ध्यान दीजिए सभी student, C is to B है ना, तो इसको बी इज टू सी कर दिए, उलट दिए, तो ये एट इज टू सेवन है तो ये सेवन इज टू एट हो जाएगा। सीखिए सभी स्टूडेंट, सीखिए, तरीका सीखिए, ये आसान है। करना क्या है, पलट देना, सिंपल करने के लिए, करने के लिए तो हम इससे भी कर देंगे, कोई नहीं, लेकिन ये तरीका सीखिए। अभी आप लोग सीख रहे हैं तो ये तरीका सीखिए सभी स्टूडेंट अच्छे से ध्यान दीजिए। यहाँ पे B C is to B है तो इसको हम बी इज टू सी किए, एट इज टू सेवन था तो सेवन इज टू एट। तो अब देखिए बी इज टू सी बराबर क्या है, सेवन इज टू एट, तो बी के नीचे रख देंगे सेवन और सी के नीचे क्या रखेंगे दोस्तों बताइएगा, सी के नीचे क्या रखेंगे, एट, ठीक है एट। अब देखिए यहां पे आप चाहें तो भरने वाला जो रूल बताए वो, या आप तिर्यक गुणा, यानी ऐसे ध्यान दीजिएगा, सात चौक अट्ठाईस, पांच सत्ते पैंतीस, पांच अठे, ध्यान दीजिए ऐसे ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, सीखिए तरीका सीखिए, एरो ध्यान दीजिएगा, फिर पांच अठे चालीस, ठीक है ध्यान दीजिएगा, अट्ठाईस पैंतीस चालीस, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया अट्ठाईस पैंतीस चालीस, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। यानी इसका आंसर क्या होगा, अट्ठाईस पैंतीस चालीस, ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, सी सही हो जाएगा। एक और ध्यान दीजिए, एक और इसके लिए तरीका क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, ये आपका क्या रहा, एम वन रहा, मेथड वन। अब देखिए मेथड टू, ध्यान दीजिएगा, मेथड टू सीखिए सभी स्टूडेंट, मेथड टू आप लोगों के लिए सिंपल होगा, ध्यान दीजिएगा। हमें बताना है A is to B is to C, A is to B की जगह पे क्या दिया है दोस्तों, फोर इज टू फाइव दिया है ना, और बी इज टू सी, यहाँ सी इज टू बी था तो इसको हम बी इज टू सी के, बी इज टू सी क्या है, सेवन इज टू एट, तो यहाँ पे बी के नीचे सेवन और सी के नीचे क्या होगा, एट। भरने वाला सीखिए, देखिए यहाँ पे ऐसे करेंगे, ठीक है, अनुपात का सिंबल, फिर यहाँ पांच है बगल में तो पांच लिख दीजिए। यहाँ पे ऐसे करेंगे, बताइए इसके बगल में क्या है, सात है, तो यहाँ पे क्या कर देंगे, सात कर देंगे। तो चार सत्ते दोस्तों क्या होगा, अट्ठाईस, पांच सत्ते क्या होगा दोस्तों, पैंतीस। अब देखिए पांच वटे क्या होगा दोस्तों, चालीस, क्या हो जाएगा, अट्ठाईस पैंतीस चालीस। इससे भी आंसर आ रहा है कौन सा, ऑप्शन नंबर सी। तो ये दूसरा वाला जो मेथड है, मेथड टू, ये भी क्या है, आसान है, सीखिए। दूसरा वाला सीखेंगे तो आगे चार रेशियो निकालना होगा, पांच रेशियो निकालना होगा, तो आपके लिए क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। इसमें भी हम आपको बता सकते हैं, इस वाले से भी चार पांच छह रेशियो, लेकिन इसमें आप क्या होंगे ध्यान दीजिएगा, बहुत लंबा प्रोसेस हो जाता है, कंफ्यूज होने लगेंगे, एरो ज्यादा घूमता है। तो ये वाला तरीका आप सीखिए, भरने वाला भी तरीका सीखिए, ठीक है। उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे।
मेथड टू समझ में आ गया, बहुत अच्छे। मेथड वन समझ में आ गया, बहुत अच्छे। अब देखिए मेथड थ्री, मेथड थ्री क्या है दोस्तों? Go through option, go through option, ध्यान दीजिए क्या है, ए इज टू बी की जगह पे क्या है, फोर इज टू फाइव। क्या ये फोर इज टू फाइव है? नहीं है। क्या ये फोर इज टू फाइव है? नहीं है। चार पंद्रह है? नहीं है। ये क्या फोर इज टू फाइव है? तो हाँ, सात चौक अट्ठाईस और सात पच्चे पैंतीस, फोर इज टू फाइव है, ठीक है, पहला। अब यहां पे कह रहा है B is to C seven is to eight, क्या ये सेवन इज टू एट है? अगर हम इसको देखेंगे, ध्यान दीजिएगा, सेवन इज टू एट करना है ना, तो इसको हम अगर पांच से कटाए, ध्यान दीजिएगा, तो पांच सत्ते पैंतीस, पांच अट्ठे चालीस, ये सेवन इज टू एट भी हो रहा है, ध्यान दीजिएगा, ये सेवन इज टू एट भी हो रहा है, ये फोर इज टू फाइव भी हो रहा है, यानी कौन सा ऑप्शन सही है? ये सही है। आप इसको घटा के देख सकते हैं, यहां तक तो है, लेकिन ये seven is to eight option number D नहीं होगा, ध्यान दीजिएगा। तो ये क्या कर रहा है, पूरे कंडीशन को सेटिस्फाइड कर रहा है, ऑप्शन नंबर सी। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, हाँ एकदम सही, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, समझिएगा, बहुत अच्छी बात है, सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, हाँ ध्यान दीजिए। तो आंसर क्या हो जाएगा, option number C. Method three भी सीखिए, मेथड थ्री सीखेंगे तो आपको भरने वाला ये जो क्वेश्चन है ना, ये नहीं करना पड़ेगा। अगर कहीं पे पांच रेशियो तक, छह रेशियो तक आ जाता है तो ये वाला सीखेंगे, तुरंत आंसर देंगे। ये भी सीखिए सब स्टूडेंट, हाँ एकदम सही, बहुत अच्छे, समझ में सभी स्टूडेंट को आ रहा है? सभी स्टूडेंट बताइए तो समझ में आ रहा है? हाँ मेथड थ्री अच्छा है, हाँ सभी तरीका सीखिए, जितना भी तरीका बता रहे हैं। मेथड वन सीखिए, ऐसे क्रॉस करेंगे, फिर ऐसे करेंगे, फिर ऐसे करेंगे, ठीक है। तो ये आंसर आ गया। फिर ये वाला भरने वाला किए, लास्ट में यहाँ पे पांच था पांच भर दिए, यहाँ पे सात था सात भर दिए, चार सत्ते अट्ठाईस, पांच सत्ते पैंतीस, पांच बटे अट्ठाईस, हाँ एकदम सही। सभी स्टूडेंट आंसर कर रहे हैं, यानी समझ में आ रहा है, बहुत अच्छे, हाँ समझ में आ रहा है, अच्छी बात है, समझिए। देखिए चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन आगे चलिए, अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर क्या है? क्वेश्चन नंबर फाइव है, काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से सभी स्टूडेंट देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव है, यदि ए इज टू बी बराबर सिक्स इज टू फाइव तथा ए इज टू सी बराबर क्या है दोस्तों, समझिएगा एट इज टू क्या है, एट इज टू फाइव, तो A is to B is to C का मान ज्ञात कीजिए। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ए अनुपाते बी दिया है छह अनुपाते पांच, ए अनुपाते सी दिया है आठ अनुपाते पांच, तो पूछा क्या है ए बी सी का मान। ध्यान दीजिए, तो यहां पे हम आप लोगों को बताते हैं, प्रश्न जैसे आप करते थे वैसे नहीं होगा, ध्यान दीजिएगा। दोनों में कॉमन क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए, दोनों में कॉमन क्या है ए, पहले वाले में कॉमन क्या रहता था, बी रहता था, लेकिन इसमें क्या है, ए है। तो ध्यान दीजिए जो कॉमन रहता था उसको हम बीच में रखते थे, लेकिन यहाँ पे अभी हम आपको दिखाते हैं, देखेंगे तब समझ में आएगा। ध्यान दीजिए, हमसे पूछा क्या है, A is to B is to C, यही पूछा है ना, A is to B is to C पूछा है ना। अगर हम ए इज टू बी की जगह पे दोस्तों सिक्स इज टू फाइव रख दे, ध्यान दीजिएगा, और क्या बोला है, ए इज टू सी दिया है, ठीक है, ए इज टू सी दिया है, तो ए की जगह पे आठ, और ध्यान दीजिएगा अब सी की जगह पे क्या पांच। तो यहां पे आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि सर कैसे रख दिए, यहां पे बीच में क्या होगा, कैसे करेंगे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा यहां पे क्या होंगे, कंफ्यूज होंगे। तो इसको लिखने का एक तरीका होता है, ध्यान दीजिएगा, इसको एक लिखने का तरीका होता है। ध्यान दीजिए यहां पे दिया क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए यहां पे दिया क्या, जैसे दिया है पहले वैसे लिखिए। A is to B is to C हमें निकालना है, निकालेंगे, कोई बात नहीं। ए इज टू बी दिया है और दोनों में कॉमन क्या है दोस्तों, ए कॉमन है, दोनों में कॉमन क्या है, ए। यानी ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, यानी बीच में कौन रहेगा, ए। ए इज टू क्या दिया है दोस्तों, ध्यान दीजिए, ए इज टू बी दिया है, ठीक है, और क्या कह रहा है, ए इज टू सी कह रहा है, तो ए इज टू सी कह रहा है, तो ए इज टू सी पीछे की तरफ आ जाइए, ए इज टू सी, समझ रहे हैं ना सभी स्टूडेंट, या सी इज टू ए कह लीजिए, सभी स्टूडेंट समझिए, सीखिए पहले, ए इज टू बी और ए इज टू सी, समझ रहे हैं। तो ये देखिए ए इज टू बी क्या है, six is to five, six is to five. अब देखिए ए इज टू सी क्या है, एट इज टू फाइव, तो ए के नीचे लिखेंगे एट, अब यहां पे क्या लिखेंगे दोस्तों, फाइव। ये तरीका सीखिए, थोड़ा सा सीखिए सभी स्टूडेंट, अच्छे से सीखिए, हाँ समझिए सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए। तो अब यहाँ पे ज्यादा कुछ नहीं करना, इसके बगल में क्या भरेंगे, एट भरेंगे, इसके बगल में क्या भरेंगे, सिक्स भरेंगे, ठीक है। अब देखिए छह पच्चे तीस, छह अट्ठे अड़तालीस, आठ पच्चे या पांच अट्ठे क्या होगा, चालीस, ठीक है। अब ये एबीसी नहीं आया है, ये सी ए बी आया है। हमें क्या बताना है, हमें बताना है दोस्तों A is to B is to C. सभी स्टूडेंट सीखिए, अभी आसान हो जाएगा आप लोगों के लिए, सीखिए, ध्यान दीजिए। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, ए इज टू बी क्या है, अड़तालीस चालीस, क्या है, अड़तालीस चालीस। और क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, और क्या है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट देखने का प्रयास करिए। फिर क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए, ए के नीचे क्या है अड़तालीस, बी के नीचे चालीस, सी के नीचे क्या है तीस, अड़तालीस चालीस तीस। अब देखिए कुछ नहीं करना है, इसको आप कटा सकते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिए। तो दो से चौबीस दूना के अड़तालीस, दो से बीस, दो से पंद्रह, ठीक है, चौबीस बीस पंद्रह क्या होगा, ध्यान दीजिए, चौबीस बीस पंद्रह किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर पहले में है, पहला सही हो जाएगा। तरीका सीखिए कैसे लिखे हैं, समझ में आ रहा है कि नहीं बताइए, समझ में नहीं आ रहा है तो बताइए, फिर बताएंगे, लेकिन समझने का प्रयास करिए, सिंपल है। ए इज टू बी, जब कॉमन दोनों में क्या है दोस्तों, ए है तो ए के बीच में रख लीजिए, इधर बी कर लीजिए, इधर सी कर लीजिए, आसान हो जाएगा, क्योंकि ऐसे पूछा जाता है क्वेश्चन एग्जाम में। हाँ, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है। चौबीस बीस पंद्रह, आंसर क्या होगा? चौबीस बीस पंद्रह। बहुत अच्छे, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट समझ गए हैं, क्योंकि सभी स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं चौबीस बीस पंद्रह, ऑप्शन नंबर ए। समझ में आ रहा है, बहुत अच्छी बात है, सभी स्टूडेंट समझ गए, ठीक है। तो ये जो हम लिखे हैं तरीका आप एक बार और बता देते हैं, ध्यान दीजिएगा। ये जो तरीका हम आपको बताए हैं ये एक बार और एक्सप्लेन कर देते हैं, ये चीज आप सीखिए। देखिए जो कॉमन रहता है दोस्तों उसको कहाँ रखेंगे, बीच में रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या है दोस्तों ध्यान दीजिएगा, ए इज टू बी है, ध्यान दीजिएगा, ए इज टू, सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, ए इज टू क्या है, बी है, ए इज टू बी है, फिर ए इज टू सी है, तो ए इज टू सी ऐसे नहीं लिखेंगे, यहाँ पे बगल में लिख दीजिए सी, समझ रहे हैं। ए इज टू बी क्या है दोस्तों, ए इज टू बी क्या है, six is to five, six is to five, और ए इज टू सी क्या है, eight is to five, eight is to five. भरने वाला तरीका बताएं तो बगल में क्या भराएगा, यहाँ पे सिक्स है तो यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे क्या होगा, एट है एट, छह पच्चे तीस, छह अठे अड़तालीस, पांच अठे चालीस। ये सी ए बी आया है, हमें ए बी सी बताना है, तो ए के नीचे अड़तालीस, बी के नीचे दोस्तों चालीस, ध्यान दीजिए बी के नीचे चालीस और दोस्तों क्या है, सी के नीचे तीस, ठीक है। इसको कटा के छोटा किए तो चौबीस बीस पंद्रह। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से अब समझ गए होंगे, ठीक है। तरीका ये वाला सीखिए सभी स्टूडेंट, हाँ बहुत अच्छे, एकदम सही, सभी स्टूडेंट समझ गए। अब देखिए इसको आप क्या करते दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, इसको आप एक और तरीका है, ध्यान दीजिए, एक और तरीका क्या बताएं, गो थ्रू ऑप्शन। आप इसको ऑप्शन से भी सॉल्व कर सकते थे, ध्यान दीजिए, हाँ ऑप्शन से बता रहे हैं, कुछ स्टूडेंट का पूछना है ऑप्शन से, ध्यान दीजिए ऑप्शन से देखिएगा, ऑप्शन से, ऑप्शन से क्या कह रहा है, ए इज टू बी क्या कह रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, ए इज टू बी क्या कह रहा है दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, A is to B six is to five, क्या ये सिक्स इज टू फाइव होगा, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए, चार से कटाएंगे, चार छह के चौबीस, चार पच्चे बीस, सिक्स इज टू फाइव हो रहा है, ध्यान दीजिए, हाँ सिक्स इज टू फाइव हो रहा है और कोई सिक्स इज टू फाइव नहीं होगा, नीचे वाला हो सकता है, ठीक है, कोई नहीं, पहले ऑप्शन पहला चेक करेंगे, सिक्स इज टू फाइव हो रहा है। फिर कह रहा है ए इज टू सी बराबर एट इज टू फाइव, तो ये आपका ए है, ध्यान दीजिएगा, ए की जगह पे क्या है दोस्तों चौबीस है और सी की जगह पे क्या है दोस्तों पंद्रह है, यही है ना। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, सीखिए अभी सीखिए। चौबीस पंद्रह है तो देखिए तीन अट्ठे चौबीस, तीन पच्चे पंद्रह हो रहा है, ऑप्शन नंबर ए सही। ऑप्शन से देखिए सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए, ऑप्शन से भी सीखिए। यहाँ पे कई सारे तरीके बता रहे हैं, सीखने का प्रयास करिए। यहाँ पे देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, पहला ऑप्शन को लेते हैं, ए इज टू बी क्या है चौबीस बीस है, ठीक है, क्या है चौबीस बीस है, तो इसको कटाइए, ध्यान दीजिएगा, चार छह के चौबीस, चार पच्चे बीस, six is to five. B is to C की जगह पे क्या है बीस पंद्रह, लेकिन बी इज टू सी नहीं है, ए इज टू सी है, ए इज टू सी की जगह पे चौबीस पंद्रह है, ठीक है, क्या है चौबीस पंद्रह है ए इज टू सी, तो ये हो गया चौबीस, ये हो गया आपका पंद्रह, ठीक है, तो इसे आप कटा लेंगे, तीन बटे चौबीस, तीन पच्चे पंद्रह, एट इज टू फाइव हो रहा है, किस ऑप्शन से हो रहा है ऑप्शन नंबर पहले से, तो आपका ऑप्शन नंबर पहला सही, ठीक है। हाँ तो ये क्या है गो थ्रू ऑप्शन सबसे आसान है, ठीक है, गो थ्रू ऑप्शन क्या है सबसे आसान है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से सीख गए होंगे, ठीक है। सीखने का प्रयास करिए, मन में यह होना चाहिए सीखना है, और ध्यान से अगर आप देखेंगे तो सीख जाएंगे, ठीक है। अगर ऐसे बोलेंगे नहीं आता है, नहीं आता है, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, तो आपके साथ ऐसे ही होगा, क्या होगा कैसे होगा। लेकिन अगर आप ये सोच रहे हैं कि कैसे हो रहा है वैसे हम करेंगे तो क्या होगा कि नहीं होगा, तो हाँ करेंगे, प्रयास करेंगे, होगा और सीख जाएंगे। तो ये आप लोगों के मन में होना चाहिए, सीखना, सीखने की ललक होनी चाहिए। चलिए आगे देखिए question number six, question number six देखिएगा, इंपॉर्टेंट है, उसी टाइप का है। यदि ए इज टू बी बराबर टू इज टू थ्री, ध्यान दीजिएगा, ए इज टू सी बराबर क्या है दोस्तों टेन इज टू ट्वेंटी वन, तो बी इज टू सी क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, क्या पूछा है बी इज टू सी, तो इसमें हम ऑप्शन नहीं दिए हैं, ध्यान दीजिएगा, इसमें ऑप्शन नहीं दिए हैं, ऑप्शन से आप सॉल्व कर सकते हैं, आसान है, लेकिन तरीका सीखिए। ए इज टू बी क्या है दोस्तों, क्या है, ध्यान दीजिए टू इज टू थ्री और ए इज टू सी है, तो दोनों में कॉमन क्या है, जब कभी भी ऐसे आए तो आप क्या करेंगे, ए इज टू, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ए इज टू क्या करेंगे, ध्यान दीजिए सभी student, A is to B, ध्यान दीजिए लिखेंगे ए इज टू बी, और ध्यान दीजिए ए इज टू बी क्या दिया है दोस्तों, और ये है ए इज टू सी, तो ए इज टू आपका सी। ध्यान दीजिए पहले सीखिए, यहाँ पे बीसी पूछा है तो पहले हम एबीसी निकालेंगे या बीसी भी निकाल सकते हैं, परेशान नहीं होना है। तो ए इज टू बी क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए टू इज टू थ्री है, तो टू इज टू थ्री. और दोस्तों ए इज टू सी क्या है टेन इज टू ट्वेंटी वन, तो ए के नीचे दोस्तों टेन और सी के नीचे दोस्तों ट्वेंटी वन।
अब देखिए भरने वाला प्रोसेस बताए हैं, इधर इस लाइन में क्या है दो, तो यहाँ पे भरेंगे दो, यहाँ पे दोस्तों क्या है दस, तो यहाँ पे भरेंगे दस, ठीक है, कुछ नहीं करना है। इक्कीस दूना के दोस्तों बयालीस, दस दूना के बीस, ध्यान दीजिए तीन दहा में तीस, ठीक है, ध्यान दीजिए दो गुने इक्कीस बयालीस, दो गुने दस बीस, तीन गुने दस तीस, ठीक है। अब देखिए ज्यादा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, तो इसको छोटा करेंगे, दो से इक्कीस हो जाएगा, दो दहा में बीस हो जाएगा, और देखिए ये दो से क्या हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। ये क्या आ रहा है दोस्तों, ये सी ए बी का रेशियो आ रहा है। हमें क्या करना है, पहले ए बी सी निकालिए, A is to B is to C निकालिए। तो A is to B is to C क्या होगा, ए के नीचे क्या है दस, बी के नीचे क्या है पंद्रह, सी के नीचे क्या है इक्कीस। अब ये A is to B is to C आ गया, अब इससे आप कुछ भी निकाल सकते हैं। पूछा क्या है B is to C, B is to C की जगह पे क्या होगा पंद्रह इक्कीस, तो इसे कटा लेंगे, तीन पच्चे पंद्रह, तीन सत्ते इक्कीस, यानी क्या हो जाएगा फाइव is to seven. क्या हो जाएगा फाइव is to seven. बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ पंद्रह इक्कीस आ रहे हैं, छोटा कर लीजिए, फाइव is to seven हो जाएगा, वेरी गुड। हाँ ऑप्शन से ये आसान हो जाता, क्या होता ऑप्शन से बहुत आसान हो जाता, ठीक है। हाँ पहले ये तरीका सीखिए, ऑप्शन से बताएंगे, ऑप्शन से आसान हो जाएगा, कोई भी प्रश्न ऑप्शन से बहुत आसान हो जाता है। तो फाइव is to seven जितने भी स्टूडेंट क्या आ रहा है या पंद्रह इक्कीस आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट सही है, लेकिन पंद्रह इक्कीस आ रहा है तो इसे थोड़ा सा कटा के छोटा कर लीजिए। रेशियो का जो सही फॉर्मेट होता है छोटा वाला फॉर्मेट होता है, तो छोटे वाले फॉर्मेट में करिए, किसमें फाइव is to seven में, ठीक है। फाइव is to seven जितने भी स्टूडेंट का आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम बहुत अच्छे हैं। हाँ सभी स्टूडेंट का आ रहा है, उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, ठीक है। देखिए दोनों में जो कॉमन होगा दोस्तों उसको बीच में रखेंगे, फिर ए बी हो गया और फिर ए सी हो गया, ऐसे करेंगे तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा प्रश्नों को सॉल्व करना, कंफ्यूजन नहीं रह जाएगा। फाइव is to seven बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। ये क्वेश्चन देखिए इंपॉर्टेंट टाइप का है और इसमें चार क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें चार क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान देने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, यदि ध्यान दीजिएगा, यदि a is to be बराबर two is to three, B is to C बराबर फोर is to five तथा c is to D बराबर पंद्रह is to seven यानी कि पंद्रह अनुपात सात हो तो ज्ञात कीजिए। क्या क्या बताना है इस प्रश्न में हमें दोस्तों, A is to B is to C is to D का मान ज्ञात करो, A is to D का मान ज्ञात करो, A is to सी का मान ज्ञात करो, B is to D का मान ज्ञात करो, इतना बताना है। तो इतना बताने के लिए आपको क्या करना है, बस एक ही तरीका है, ध्यान दीजिए। हाँ एक ही तरीका है, सभी स्टूडेंट सीखिए, इससे आसान नहीं होगा। ए बी सी डी का मान निकालेंगे तो उससे ए इज टू डी भी आ जाएगा, ए इज टू सी भी आ जाएगा और बी इज टू डी भी आ जाएगा, ठीक है। ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है, बहुत आसान तरीका बता रहे हैं। अभी देखिएगा बहुत जल्द आंसर आएगा और उसके बाद से हम आपको शॉर्ट ट्रिक भी एक बताएंगे। यहां हमें क्या निकालेंगे, पहले दोस्तों हम लोग निकालेंगे, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, पहले हम क्या निकालेंगे, A is to B is to C is to D, ये निकालेंगे, ठीक है। ध्यान दीजिए, तो ए इज टू बी की जगह पे क्या दिया है दोस्तों, टू इज टू थ्री दिया है, देखिएगा टू इज टू थ्री दिया है, ठीक है, अच्छी बात है। चलिए फिर बी इज टू सी की जगह क्या दिया है दोस्तों, फोर इज टू फाइव दिया है, तो बी के नीचे फोर और सी के नीचे दोस्तों फाइव, समझ रहे हैं ना। अब देखिए आगे क्या कह रहा है, सी इज टू डी पंद्रह सात दिया है, तो सी के नीचे दोस्तों पंद्रह और डी के नीचे दोस्तों सात, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, अब भरने वाला प्रोसेस है, भरने वाला प्रोसेस आप सबको पता होगा। बगल में क्या है तीन, बगल में क्या है इसके तीन, ठीक है। अब देखिए यहां पे इसके बगल में क्या है दोस्तों चार, इसके बगल में दोस्तों क्या है पांच, ऐसे भरेंगे। ये बगल में दोस्तों क्या है पंद्रह, बगल में क्या है पंद्रह। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, चार है सब जगह। अब कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट गुना करना है। हाँ, पंद्रह चौको साठ दुना के एक सौ बीस, क्या होगा वन ट्वेंटी इज टू, ध्यान दीजिएगा, हाँ ध्यान दीजिए, पंद्रह चौको साठ, साठ गुने तीन एक सौ अस्सी। सीखिए सभी स्टूडेंट। अब देखिए तीन पच्चे पंद्रह, पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस, टू ट्वेंटी फाइव। अब आगे देखिए, यहाँ पे देखिए तीन पच्चे पंद्रह, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, वन जीरो फाइव, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, इसको क्या करेंगे, आप छोटा करेंगे, इसको छोटा करेंगे तो ये सभी संख्याएं जो दिख रही हैं, हाँ पंद्रह से कट सकता है, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, पंद्रह ढहा में डेढ़ सौ, पंद्रह दुना के तीस, यानी बारह बार में चला जाएगा, और पंद्रह पंद्रह दो सौ पच्चीस हो जाएगा, और पंद्रह सत्ते एक सौ पांच हो जाएगा। यानी ए बी सी डी का जो रेशियो का अनुपात है, ध्यान दीजिएगा, वो क्या होगा, eight is to twelve is to, ध्यान दीजिएगा, फिफ्टीन इज टू सेवन. हाँ आठ बारह पंद्रह सात, क्या होगा, आठ बारह पंद्रह सात। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है eight is to twelve is to fifteen is to seven, आप सभी स्टूडेंट सही है। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। हमें क्या मान पूछा था दोस्तों पहले का, तो पहले का आंसर आपका यही होगा, ठीक है। दूसरे का क्या मान पूछा है, ए इज टू डी, तो ए आठ है, डी क्या है सात है, तो ये जो दूसरा क्वेश्चन है इसका आंसर क्या होगा, एट इज टू सेवन, ये दूसरे का आंसर होगा। ध्यान दीजिएगा, ए आठ है, डी सात है, तो दूसरे का आंसर क्या होगा, A is to D eight is to seven. तीसरा क्या पूछा है, ए इज टू सी, तो ए क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए आठ है, सी पंद्रह है, तो इसका क्या होगा, Eight is to fifteen, तीसरे का हो गया। और यहां पे पूछा है चौथा, बी इज टू, ध्यान दीजिएगा, ए इज टू सी आठ पंद्रह, ठीक है, B is to D, B कौन है दोस्तों, बी बारह है और डी क्या है, सात है, तो ट्वेल्व इज टू सेवन, ये चौथे का आंसर हो जाएगा। हाँ एकदम सही, eight is to seven, eight is to fifteen, twelve is to seven, very good, एकदम सही है सभी student. Eight is to seven, eight is to fifteen और twelve is to seven, very good, एकदम सही। Eight is to seven, eight is to fifteen, eight, हाँ twelve is to seven, very good very good, एकदम सही, सभी स्टूडेंट आंसर सही दे रहे। तो चारों प्रश्न का आंसर आ गया, किससे आया, इससे आया। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। ध्यान दीजिएगा, हाँ भरने वाला प्रोसेस किए, उसके बाद से क्या किए, कटा लिए, पंद्रह से सारा कटा, ये सभी पंद्रह से कटे हैं, ठीक है, आठ बारह पंद्रह सात आया है। हाँ आसान है, समझ में आया कि नहीं एक बार सभी स्टूडेंट बताइए, समझ में आया कि नहीं? समझ में आया तो यस सर कमेंट करिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। हाँ बहुत अच्छे, ध्यान दीजिए, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे। हाँ ठीक है, ये भरने वाला जो प्रोसेस है ये सीख लीजिए, बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, इसमें ज्यादा कुछ नहीं करना था, ये भी सीडी ना, ऑप्शन रहता चार, तुरंत ऑप्शन से ही आप टिक कर लेते, यहां से कंपैरिजन करके, यहां से कंपैरिजन करते, तुलना करते और ऑप्शन से दे देते आंसर, ठीक है, बहुत अच्छे। आगे चलते हैं, आगे देखिएगा सभी स्टूडेंट, हाँ आगे ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर एट देखिए, क्वेश्चन नंबर एट देखिए तो आसान तरीका बता रहे हैं। क्वेश्चन है यदि x is to Y बराबर थ्री is to to हो तो five x plus four y is to five x minus four y का मान बताओ, इसका मान क्या होगा। तो देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहां क्या दिया है x is to Y, तो यानी कि x by Y बराबर क्या है तीन बटे दो, यानी कि x तीन है y दो है, तो x तीन है y क्या है दो है, तो हम इसे कह सकते हैं x बराबर तीन, ध्यान दीजिएगा, और y बराबर क्या दोस्तों दो। सीखिए, बताना मान किसका है, five x plus four y, ये फाइव एक्स है, ध्यान दीजिएगा। तो x की जगह पे हम क्या माने हैं दोस्तों, तीन माने हैं, ठीक है। तो पांच गुने क्या होगा, तीन, ध्यान दीजिए, प्लस, ध्यान दीजिए सब स्टूडेंट। और उसके बाद से दोस्तों क्या है, सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिएगा, y की जगह दो है तो फोर वाई की जगह पे क्या हो जाएगा, चार गुने दो, यही होगा ना। अब इसको इस टू में है, बटा में लिख लेते हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। फाइव एक्स है, ध्यान दीजिए, तो पांच गुने क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, पांच गुने तीन, ठीक है, तो यहां पे लिखते हैं पांच गुने तीन, फिर माइनस है, ध्यान दीजिएगा, फोर वाई है तो चार गुने दो, y की जगह पे क्या है दोस्तों, दो है, दो, बस इतना किए। आगे देखिए, पांच तिहाई पंद्रह प्लस, आगे देखिए पंद्रह प्लस आठ, यहां पे क्या होगा, पंद्रह माइनस आठ, ध्यान दीजिए, पंद्रह माइनस आठ, ये पंद्रह माइनस आठ कैसे हुआ, पांच तिहाई पंद्रह, माइनस है माइनस, चार दूना के आठ हो रहा है। बहुत अच्छे, very good, maximum student answer दे रहे हैं, बहुत अच्छे। हाँ, पंद्रह आठ जोड़ेंगे दोस्तों क्या होगा, तेईस, और पंद्रह में से आठ जाए दोस्तों तो क्या हो जाएगा, सात। तो रेशियो दोस्तों इसका क्या होगा, तेईस बटा सात, या कह सकते हैं दोस्तों twenty three to seven, twenty three to seven. आप इसको यहां पे भी लिख सकते थे, ट्वेंटी थ्री टू क्या आता, सेवन ही आता। बहुत अच्छे, जितने भी स्टूडेंट का ट्वेंटी थ्री टू सेवन आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, कुछ स्टूडेंट पंद्रह और आठ जोड़ नहीं पा रहे, ध्यान दीजिएगा, ट्वेंटी थ्री होगा, तेईस होगा, अट्ठाईस नहीं होगा, छब्बीस नहीं होगा, ध्यान दीजिए। हाँ, जोड़िए, जोड़ना सीखिए, गुना करना सीखिए आप सभी स्टूडेंट। बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। तो ऐसे क्वेश्चन कभी भी आएगा तो आप डायरेक्ट कंपेयर कर लेंगे। x क्या है दोस्तों, x आपका तीन हो जाएगा, y क्या हो जाएगा दो, यानी कि x तीन y दो, x बराबर तीन y बराबर दो, आप ऐसे भी लिख सकते हैं। बहुत अच्छे, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, अच्छी बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन ये अलग टाइप का क्वेश्चन है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखिए, समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए। क्वेश्चन है, यदि 4m plus two n is to four m minus two n बराबर सेवन is to three हो तो m is to n का मान बताओ। किसका किसका दोस्तों, m is to n। ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, सिंपल है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। ये क्या है दोस्तों, फोर एम प्लस क्या है टू एन, ब्रैकेट में है और इस टू है, मतलब इसका क्या होता है बटा, क्या बटा होता है, ब्रैकेट में क्या है दोस्तों four m minus two n, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, सीखने का प्रयास करिएगा, अभी हम आपको सिखा रहे हैं। बराबर क्या है seven by three, seven is to three है ना, तो इसका मतलब सेवन बाई थ्री है। अब इसका मतलब देखिए, इसको क्या करेंगे क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, यानी तिर्यक गुणा करेंगे। ध्यान दीजिएगा, तीन से दोस्तों क्या करेंगे इसमें करेंगे, ठीक है, और सात से दोस्तों क्या करेंगे इसमें करेंगे, ठीक है। तो तीन से अगर गुना हम इसमें कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, तो तीन चौको बारह एम प्लस तीन दूना के छह एन, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, छह एन हो गया। अब बराबर में लिखेंगे, ये वाला उधर चला जाएगा, तो सात चौको दोस्तों ध्यान दीजिएगा, सात चौको अट्ठाईस एम माइनस दोस्तों सात दूना के, ध्यान दीजिएगा चौदह एन। ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है, अच्छे से आप सभी स्टूडेंट सीखिए। तो यहाँ पे क्या होगा, माइनस चौदह एन है, बराबर किधर आएगा तो प्लस चौदह एन हो जाएगा, यानी सिक्स एन, ध्यान दीजिएगा, प्लस क्या हो जाएगा चौदह एन, ठीक है, बराबर दोस्तों क्या होगा, ये अट्ठाईस एम है, अट्ठाईस एम है और इधर बारह एम है, प्लस में बराबर को उधर जाएगा तो क्या होगा माइनस में। ये लिख देते हैं, ये लिखने की जरूरत नहीं है, उम्मीद कर रहे हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। हाँ, इसमें लिखने की कोई जरूरत नहीं है, आप सभी स्टूडेंट हैं सीख सकते हैं। चौदह एन और छह एन, यानी छह और चौदह दोस्तों क्या होगा, छह एन चौदह एन क्या होगा बीस एन बराबर अट्ठाईस में से दोस्तों क्या करेंगे बारह घटाएंगे तो क्या होगा सोलह एम होगा, ठीक है। हमसे पूछा क्या है, एम इज टू एन पूछा है, और यहाँ पे ध्यान दीजिए एम इधर है, ध्यान दीजिए सोलह इधर है, सोलह इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा, एन गुने में उधर भाग में हो जाएगा, समझने का प्रयास करिए। तो ये एम हो जाएगा, ये एन गुने में है तो इधर आ जाएगा एन, इधर क्या है बीस है और बटा में ये आ जाएगा सोलह, ठीक है। एम बाई एन बराबर बीस बटा सोलह, समझ रहे हैं आप। इसको इधर भी कर सकते हैं, यानी इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं, एम बाई एन बराबर क्या है दोस्तों बीस बटा सोलह, ध्यान दीजिए बीस बटा सोलह। अब ये देखिए चार से कट जाएगा, चार पच्चे बीस, चार चौको सोलह, एम बाई एन बराबर क्या होगा, क्या होगा फाइव बाई फोर। तो एम बाई एन को हम लिख सकते हैं एम इज टू एन, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, एम बाई एन को एम इज टू एन लिख सकते हैं फाइव is to four. हमसे पूछा क्या है, यही तो पूछा है, फाइव इज टू फोर क्या होगा आंसर होगा। हाँ, जितने भी स्टूडेंट का five is to four answer आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, इतना नहीं करना था, डायरेक्ट आंसर दे देते, लेकिन आपको समझाने के लिए क्या कर रहे हैं हम, एक एक स्टेप लिख रहे हैं ताकि आप कमजोर छात्र भी होंगे तो समझ सकेंगे। हाँ, ये सब पक्षांतर करना, तिर्यक गुणनखंड करना, ये सब आप सीख जाइए, क्योंकि बार बार आप ये कराएंगे तो इसमें टाइम लगेगा, या आप सीख जाएंगे तो हम डायरेक्ट करेंगे, ठीक है। प्रश्नों को डायरेक्ट करेंगे, डायरेक्ट हम आंसर देंगे, डायरेक्ट हम इस स्टेज पे आते, उसके बाद से डायरेक्ट हम एम और एन का वैल्यू यहीं से कैलकुलेट करके बताते, ठीक है। हाँ, ध्यान दीजिए, बेसिक नहीं आता है तो आप सभी स्टूडेंट से हम आप लोगों को बताए हैं, जितने भी नए स्टूडेंट हैं, अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो अभी फिलहाल क्या करिए आप लोग, आप लोगों के लिए एक और चैनल है एग्जाम फिनिशर, अपना ही चैनल है, उस चैनल पे जाइए, चैनल से पहले जुड़ जाइए, वहां पे बेसिक कॉन्सेप्ट की क्लास चलिए पार्ट वन से लेके पार्ट फाइव तक, जिसमें सारे बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर किए हैं, ठीक है। हाँ, जिसमें जोड़ घटाना गुणा भाग, भिन्न के जोड़ घटाना गुणा भाग, दशमलव के जोड़ घटाना गुणा भाग, एलसीएम एचसीएफ निकालना, तिर्यक गुणनखंड करना, पक्षांतर करना, ये सारी चीजें हम आपको सिखाए हैं, काटना भी सिखाए हैं। तो आप वहां से जुड़ जाइए और वहां से उस पांच पार्ट कंप्लीट कर लीजिए, उसके बाद इसे भी कंटिन्यू करिए, ठीक है। ध्यान दीजिए। हाँ, अब एक स्टूडेंट पूछ रहा है सर पांच से क्यों नहीं काटे? पांच से इसलिए नहीं काटे, पांच का अगर आपको पहाड़ा याद होता तो पता चलता पांच से सोलह नहीं कटेगा, पांच से क्या होगा सोलह नहीं कटेगा, बीस तो कट जाएगा लेकिन सोलह नहीं कटेगा। आपको ऐसा संख्या मानना है जिससे दोनों कटे, तो हम चार से कटाए तो चार से सोलह भी कट रहा है, चार से बीस भी कट रहा है, ठीक है। देखिए पांच से नहीं कटे हैं, हाँ ध्यान दीजिए, पांच से देखिए इसलिए नहीं काटे, अब यहाँ पे इतना भी बताना पड़ेगा, पांच के पहाड़ा में दोस्तों पांच से पांच चौको बीस तो कट जाता, लेकिन सोलह नहीं कटता, इसलिए चार पच्चे बीस और चार चौको सोलह, चार से कटाए। उम्मीद करते हैं सीखिए, समझने का प्रयास करिए, सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे, बहुत अच्छी बात है। जिनका बेसिक कमजोर है उनके लिए बता दिए, एग्जाम फिनिशर से आप सभी स्टूडेंट क्या करिए, पार्ट वन से लेके पार्ट फाइव तक कंप्लीट कर लीजिए, फिर यहाँ पे आएंगे तो आपका बेस मजबूत हो जाएगा, ठीक है। हाँ एकदम सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर दस, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से देखना है। यदि ए इज टू बी बराबर सी इज टू डी बराबर ई is to F बराबर क्या है दोस्तों थ्री इज टू फोर हो तो बताना है आपको nine A plus three C plus seven E is to nine B plus three D plus seven F का मान क्या होगा, ये बताना है। इसका मान क्या होगा, बराबर क्या होगा, ये पूछ रहा है, ठीक है। ज्यादा कुछ नहीं करना है, सभी स्टूडेंट यहां पे देखेंगे, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। ये ए इज टू बी की मतलब क्या होता है, ए बाई बी बराबर किसके है दोस्तों, सी बाई डी के बराबर किसके है दोस्तों, ई बाई एफ के। ध्यान दीजिए ये ई बाई एफ है, ठीक है, ई बाई एफ के बराबर है, बराबर क्या है दोस्तों, तीन बटे चार। ध्यान देने का प्रयास करिए सभी स्टूडेंट।
यहाँ पे देखिए, यानी कि ए बाई बी बराबर भी क्या होगा, three by four, C by D बराबर भी क्या होगा बताइए, three by four, E by F भी बराबर क्या होगा, थ्री बाई फोर। ये सीखिए, इंपॉर्टेंट तरीका है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट तरीका भी है, सभी स्टूडेंट सीखिएगा, देखिएगा। तो यहाँ पे हम क्या बोल सकते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ए सी ई बराबर हम क्या लिख सकते हैं, ए सी और ई बराबर होगा तीन, होगा कि नहीं, ऊपर ऊपर, नीचे नीचे देखिए बी डी और एफ बराबर क्या लिख सकते हैं, चार, होगा कि नहीं होगा, होगा, क्योंकि ए बाई बी बराबर क्या होगा, थ्री बाई फोर, तो ए बराबर तीन, बी बराबर चार। इसी प्रकार से आगे देखेंगे, ठीक है, ध्यान दीजिए, अच्छे से सीखिए, समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए। हाँ एकदम अच्छे से देखिए। हाँ अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहाँ पे ए की जगह पे दोस्तों तीन, ध्यान दीजिए ए सी ई की जगह पे तीन, बी डी एफ की जगह पे चार रखेंगे। अभी हम आपको आसान तरीका बताएंगे। ए की जगह पे क्या रखना है तीन, सी के जगह पे भी तीन और ई के जगह पे भी क्या रखना है दोस्तों, तीन ही रखना है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो आप इसको गुना करिए या यहाँ पे सब में तीन है, कॉमन हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे सब में क्या होगा, तीन कॉमन हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। नौ गुने क्या हो जाएगा तीन प्लस तीन गुने क्या होगा तीन प्लस सेवन गुने क्या होगा तीन, ठीक है। आप गुना करके जोड़ लीजिए और बटा में क्या होगा दोस्तों बी डी एफ, यहाँ पे बी डी एफ है, सबकी जगह पे चार रखेंगे तो ये क्या होगा दोस्तों, इस टू यहाँ पे लिख रहे हैं, सीखिए सभी स्टूडेंट, सीखने का प्रयास करिए, समझ में आएगा। तो यहाँ पे नाइन इंटू क्या है फोर, नौ गुने चार, फिर प्लस तीन गुने क्या होगा चार, प्लस सात गुने क्या होगा चार। सीखिए, यहाँ पे सीखिए, इंपॉर्टेंट है, ये इस टू है, ठीक है। इन सब में कॉमन क्या है दोस्तों, तीन कॉमन है, डायरेक्ट आंसर आएगा, डायरेक्ट आंसर आएगा, ध्यान दीजिएगा। सब में कॉमन क्या है दोस्तों तीन, तो तीन कॉमन कर लिए। इस वाले को देखिएगा, ये एक है, ठीक है, दो पार्ट में लिख दिए हैं जगह की कमी की वजह से। ये हो जाएगा दोस्तों तीन कॉमन होगा तो नाइन प्लस, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, थ्री प्लस इसमें से तीन निकलेगा तो सेवन, ठीक है। अब ये आपका क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, बटा में, ये बटा में लिख देते हैं ताकि आप लोगों के लिए आसान हो जाए, इस टू हटा देते हैं, बटा में लिख देते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसमें कॉमन क्या होगा दोस्तों, सब में चार कॉमन ले लीजिए, तो ये क्या होगा नाइन प्लस थ्री प्लस चार कॉमन हो जाएगा तो ये सेवन, ठीक है। नौ तीन बारह, बारह सात उन्नीस, नौ तीन बारह, बारह सात उन्नीस, उन्नीस से उन्नीस क्या होगा कैंसिल हो जाएगा, तो बचा गया क्या दोस्तों थ्री बाई फोर, मतलब आंसर इसका क्या होगा three is to four. Answer इसका क्या हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों बताइएगा, इसका आंसर बराबर क्या हो जाएगा थ्री इज टू फोर ही हो जाएगा। आंसर इसका क्या होगा थ्री इज टू फोर. जितने भी स्टूडेंट का थ्री इज टू फोर आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, हाँ अभी आसान तरीका बता रहे हैं, पहले ये मान रख के देखिए, हाँ गुना करके जोड़ के काट के भी सकते हैं, लेकिन लंबा प्रोसेस होगा। अभी हम आपको बताते हैं सिंपल तरीका। इसका मान क्या होगा, डायरेक्ट बोलेंगे तो थ्री टू फोर होगा। बहुत अच्छे। अब देखिए इतना आपको नहीं करना है, परीक्षा में अगर आए तो ध्यान दीजिए, परीक्षा में आए तो आपको इतना नहीं करना है। आपको पता है दोस्तों ए सी और ई क्या है दोस्तों, तीन है, बी डी एफ क्या है दोस्तों, चार है। समझने का प्रयास करिए। तो यहां पे देखिए ए सी ई दिया है, तीन ही दिया है, तीन कॉमन कर लेंगे तो नौ प्लस तीन प्लस सात यही तो बचेगा बटा में। यहाँ पे दोस्तों बी डी एफ क्या है, चार है, तो यहाँ पे देखिए बी डी एफ है ना, तो इसमें चार जब कॉमन कर लेंगे तो क्या बचेगा, नौ प्लस तीन प्लस सात ही तो बचेगा। नौ प्लस तीन प्लस सात कैंसिल, तीन बटा चार, यानी आंसर क्या हो जाएगा, थ्री टू फोर हो जाएगा। बस आप ये देखते कि दोनों में संख्या है नौ तीन सात नौ तीन सात है, और ये दोस्तों क्या है, सबका पहला है और इसमें सबका दूसरा है, तो ज्यादा कुछ टेंशन नहीं लेना है, डायरेक्ट क्या आंसर दे देना है, थ्री टू फोर आंसर दे देना है। डायरेक्ट क्या दे देना है, थ्री टू फोर दे देना है। पेन उठाने की जरूरत नहीं है, कटाने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट आप समझ गए होंगे। हाँ एक बार आप सभी स्टूडेंट ये बताइए समझ में आया कि नहीं? एकदम सही, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट बताइए समझ में आया कि नहीं, समझ में आया कि नहीं बताइए, समझ में आया कि नहीं? हाँ समझ में आ गया है, बहुत अच्छे। ध्यान दीजिए, समझने का प्रयास करिए, समझ में आ जाएगा, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह इंपॉर्टेंट है, देखना है, पूछा गया क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है। यदि ए इज टू बी बराबर थ्री इज टू फोर है और बी इज टू सिक्स बराबर क्या है दोस्तों, बी इज टू सी बराबर क्या है, सिक्स इज टू फाइव, तो आपको बताना है A is to A plus C का मान क्या होगा, यानी ए अनुपात ए प्लस सी का मान क्या होगा। तो इसे आप डायरेक्ट नहीं निकालेंगे, आप क्या करेंगे, A is to B is to C पहले निकालेंगे। ध्यान दीजिए कैसे निकालेंगे हम आप लोगों को बताते हैं। क्या करना है, A is to B is to C पहले निकालेंगे। ए इज टू बी क्या है दोस्तों, थ्री इज टू फोर, ठीक है। बी इज टू सी क्या है दोस्तों, सिक्स इज टू फाइव, ध्यान दीजिए सिक्स इज टू फाइव। तो आप तिर्यक गुणा करिए या भरने वाला करिए, कोई भी यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। ध्यान दीजिए आप कोई भी यहाँ पे कर सकते हैं। भरने वाला आसान है तो भर दीजिए, बराबर में छह, बराबर में इधर क्या हो जाएगा चार, समझ रहे हैं ना। ये तीन छके अठारह, छह चौको चौबीस, चार पच्चे बीस, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, अब कुछ नहीं करना है, अब इसको थोड़ा सा छोटा कर लेंगे, दो से कटाइए, दो नौ अठारह, दो से बारह, दो दहा में बीस।
Nine is to twelve is to ten, ध्यान दीजिए यहां पे क्या रहा है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, नाइन इज टू, ध्यान दीजिएगा, nine is to twelve is to ten आ रहा है। हमसे पूछा क्या है दोस्तों, A is to A plus C, तो ए की जगह पे क्या रखेंगे दोस्तों, नाइन, ठीक है, इज टू। अब ध्यान दीजिए ए प्लस क्या है, सी, यानी कि नौ प्लस दस, ध्यान दीजिए नौ प्लस दस यानी कि नौ अनुपात उन्नीस। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का नाइन इज टू नाइनटीन आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। समझ में आया कि नहीं, एक बार कमेंट करके आप सभी स्टूडेंट बताइए। समझ में आ गया है तो बहुत अच्छी बात है, और उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ भी रहे होंगे। तो यहां से कुछ भी पूछेगा तो आप डायरेक्ट करेंगे, मान रखिए, आंसर दीजिए नौ और नौ और दस उन्नीस, ठीक है, nine is to nineteen, very good, एकदम सही। जितने भी स्टूडेंट का नाइन इज टू नाइनटीन आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही है, क्योंकि सभी स्टूडेंट का आंसर आया है नाइन इज टू नाइनटीन, ठीक है। तो भरने वाला भी कर लेते या ऐसे कर लेते, छह त्रि अठारह, चार छह के चौबीस, चार पचे बीस, ऐसे भी कर लेते तो भी आपका अठारह चौबीस बीस आता, एकदम सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ध्यान दीजिए, यदि ए इज टू बी बराबर three by two is to seven by three, ध्यान दीजिएगा, और कह रहा है बी इज टू सी बराबर one by five is to one by seven है, तो A is to B is to C का मान ज्ञात कीजिए। हाँ, A is to B is to C ज्ञात कीजिए, क्या होगा इसका आंसर दीजिए, तो देखते हैं कैसे लिखते हैं। हाँ, ए की जगह पे क्या है थ्री बाई टू, बी की जगह सेवन बाई थ्री, नहीं समझ में आएगा, पहली बार है तो नहीं आएगा, कोई नहीं। यहाँ पे देखिए समझाते हैं, ए इज टू बी बराबर क्या है दोस्तों, three by two is to क्या है सेवन बाई थ्री। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, समझने का प्रयास करिए, समझने का प्रयास करिए। यहाँ पे हम आप लोगों को समझाते हैं, अच्छे से सीखेंगे तभी समझ में आएगा। ये थ्री बाई टू है, ये सेवन बाई थ्री है। ये अभी क्या है दोस्तों, बटे के रूप में, तो इसको हम स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लिखेंगे। स्टैंडर्ड फॉर्मेट क्या होता है रेशियो का, हाँ, जो एक रेशियो में होता है। जैसे हम लिखते हैं ए इज टू बी बराबर थ्री इज टू फाइव, ऐसे लिख रहे हैं, ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट है, ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट नहीं है। तो आप इसको कैसे करेंगे, ध्यान दीजिएगा, आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है। यहां पे देखिए दो और तीन का एलसीएम क्या होगा दोस्तों, छह होगा। ध्यान दीजिए, अभी सिंपल तरीका बता रहे हैं, छह होगा तो दो तिहाई छह, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, और तीन तिरी के नौ, समझ रहे हैं, पहले भाग करते हैं फिर जो आता है गुना करते हैं। अब देखिए तीन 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 दुना के छह, दो सत्ते चौदह, दोनों में कॉमन क्या है दोस्तों, छह, यानी आप इसको समझ सकते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, यहाँ पे दोनों में कॉमन क्या है, छह, तो आप इसको ऐसे नहीं करेंगे, ध्यान दीजिएगा, दोनों में कॉमन है छह, तो आप इस कॉमन वाले को नीचे वाले को हटा लेंगे, ठीक है, यानी nine is to nine is to क्या हो जाएगा, नाइन इज टू फोर्टीन, नौ अनुपाते चौदह, क्या हो जाएगा दोस्तों, ए इज टू बी क्या हो जाएगा, नाइन इज टू फोर्टीन। आप चाहे तो ऐसे भी कर सकते थे, दो है तिर्यक गुणनखंड, तीन तिरी के नौ और दो सत्ते चौदह, तब भी आपका क्या आता, नाइन इज टू फोर्टीन आता, ठीक है। चाहे आप दोनों का एलसीएम लेके कर सकते हैं, ध्यान दीजिए, बी इज टू सी की जगह क्या दिया है, ध्यान दीजिएगा, बी इज टू सी की जगह पे क्या दिया है, one by five is to one by seven दिया है ना, कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। पांच और सात का दोस्तों एलसीएम क्या होगा, पैंतीस होगा, पैंतीस होगा, पांच सत्ते पैंतीस, सात एकम सात, सात पच्चे पैंतीस, सात पच्चे पैंतीस, पांच एकम पांच, दोनों में ये पैंतीस है, दोनों को हटा दीजिए, स्टैंडर्ड फॉर्मेट में ये आ गया, क्या आ गया दोस्तों, ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट में सेवन इज टू फाइव आ गया। या दो है तो आप डायरेक्ट तिर्यक गुणनखंड कर लेते, यहाँ पे सात एकम सात, पांच एकम पांच, सेवन इज टू फाइव हो जाता। तिर्यक गुणा भी कर सकते हैं, एलसीएम निकाल के भी कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, अब आप लोगों को बताना क्या है, ध्यान दीजिएगा, बताना क्या है दोस्तों, A is to B is to C, यही तो बताना है। अब तो आंसर आ ही जाएगा, ध्यान दीजिएगा, क्या करना है, A is to B is to C बताना है। तो ए इज टू बी की जगह पे क्या है दोस्तों, नाइन इज टू फोर्टीन है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे देखिए बी इज टू क्या है, सेवन इज टू फाइव है। अब यहाँ पे तो आप सभी स्टूडेंट कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, कुछ नहीं करना है, यहाँ पे चौदह भर दीजिए, यहाँ पे क्या करिए सेवन भर दीजिए, ठीक है। हाँ, ज्यादा कुछ नहीं करना है। चलिए अब यहां तक करिए, उसके बाद हम देखते हैं। हाँ, यहां तक करिए आप लोग, उसके बाद हम देखते हैं आंसर आ रहा है कि नहीं आप लोगों का। हाँ, यहां तक करिए, ध्यान दीजिए, यहां से करिए। बहुत अच्छे, कुछ स्टूडेंट का आंसर आ रहा है, कुछ स्टूडेंट का आ ही नहीं रहा है। हाँ, कुछ स्टूडेंट का आ नहीं रहा है। एक बार करिए, गुना करिए, गुना ही तो करना है।
आ रहा है आंसर, बहुत अच्छे, very good, maximum student answer दे रहे हैं। देखिए नाइन इज टू सेवन, नौ सत्ते क्या होगा, तिरसठ हो जाएगा, चौदह सत्ते क्या हो जाएगा, अंठानवे हो जाएगा, चौदह पच्चे क्या होगा, सत्तर हो जाएगा। यानी कि क्या आया दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, हमें बताना क्या था, A is to B is to C बताना था, तो ये क्या आया, तिरसठ। ध्यान दीजिएगा तिरसठ और क्या है दोस्तों, अंठानवे और क्या है दोस्तों, सत्तर। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। हाँ, कुछ स्टूडेंट इसी फॉर्मेट में लिख दिए हैं और छोटा नहीं कर पाए हैं, और कुछ स्टूडेंट छोटा किए हैं, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। तो आप इसको देखिए, सात से कटा लेंगे, सात नवा तिरसठ, चौदह सत्ते अंठानवे, सात दहा में सत्तर। ध्यान दीजिए, हाँ आंसर आ रहा है आप लोगों का, ध्यान दीजिए नौ चौदह, ध्यान दीजिए नौ चौदह दस। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, एकदम सही, बहुत अच्छे, वेरी गुड। अब आप लोगों का आंसर आ गया है, क्या आ गया है, ध्यान दीजिएगा, सात नवा तिरसठ, सात से अंठानवे, सात दहा में सत्तर, कटा नौ चौदह दस, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का इस फॉर्मेट में आंसर आया है, ABC nine is to fourteen is to, ध्यान दीजिए, हाँ nine is to fourteen is to ten, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे, बहुत अच्छे। क्या होगा, nine is to fourteen is to ten, very good, एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ज्यादा कुछ नहीं है, जब इस फॉर्मेट में हो तो आप स्टैंडर्ड फॉर्मेट में करिए, तीर गुणा करिए या क्या करिए दोस्तों, ध्यान दीजिए एलसीएम निकाल कर सकते हैं। तो अगर ये ऐसे दो दो के फॉर्मेट में है तो आसान क्या होता है, तीर गुणा करना, तीन तिरी के नौ, दो सत्ते चौदह, फिर एक पच्चे पांच, ध्यान दीजिएगा, हाँ सात एकम सात और पांच एकम पांच, समझ रहे हैं ना, वेरी गुड, एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही है। Nine is to fourteen is to ten answer आया, बहुत अच्छे, यही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, क्वेश्चन नंबर क्या है, तेरह, इसका आंसर देने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिएगा, हाँ आंसर दीजिएगा क्वेश्चन नंबर तेरह। यदि P का चार बटा सात भाग Q के, ध्यान दीजिएगा, बारह बटा चौदह भाग के बराबर है, तो P is to Q क्या है? सिंपल है, आसान है। P का मतलब क्या होता है, गुना, P गुने चार बटा सात भाग किसके बराबर है दोस्तों, Q के किसके बराबर है, बारह बटा, ध्यान दीजिएगा, बारह बटा चौदह के। तो P is to Q पूछ रहा है, यहां से हम डायरेक्ट काट रहे हैं, ठीक है, डायरेक्ट काट रहे हैं, परेशानी किसी को नहीं होनी चाहिए। ध्यान दीजिए, नीचे नीचे सात दुना के चौदह, ठीक है, यहां से दो छह के बारह, अब चार छह है तो दो दुना के चार, दो तिहाई छह। किसी को भी कि, किसी प्रकार की समस्या नहीं होना चाहिए, ध्यान दीजिएगा। तो ये टू पी बराबर क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए, हाँ टू पी बराबर थ्री क्यू है, पी इज टू क्यू बताना है, पी क्यू गुने में है, आ जाएगा इधर भाग में, उधर क्या है दोस्तों थ्री, ये टू गुने में है, चला जाएगा क्या भाग में, थ्री बाई टू। तो पी बाई क्यू बराबर थ्री बाई टू, तो हम इसको लिख सकते हैं दोस्तों पी इज टू क्यू बराबर क्या लिख सकते हैं, थ्री इज टू टू. नीचे नीचे कट जाएगा, ऊपर ऊपर कट जाएगा, ये आप सबको पता है। और थ्री इज टू टू जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट सही है। अगर यहाँ पे नहीं कटा पाए हैं तो ये भी बताइए, एक्सप्लेन करेंगे, क्योंकि बेसिक से पढ़ा रहे हैं। हाँ, अगर आप मेहनत ही नहीं कर रहे हैं और सिर्फ हमसे ही गुणागणित करवा रहे हैं, ध्यान दीजिएगा, अगर आप मेहनत नहीं कर रहे हैं, सिर्फ हमसे ही कटा रहे हैं, गुणागणित करा रहे हैं, तो ये गलत बात है। ये सब आपको सीखना पड़ेगा, क्योंकि एग्जाम में आपके हम नहीं जाएंगे, वहां पे क्या होंगे, आप जाएंगे, ठीक है। जब आप जाएंगे तो आपको ये प्रोसेस करना पड़ेगा। यहाँ पे हम सिखा देंगे, लेकिन करना आपको होगा। एक बार आप लोग सभी बताइए कि समझ में आ रहा है कि नहीं, ये कटा पा रहे हैं कि नहीं। एकदम सही, बहुत अच्छे। चलिए समझ गए हैं सभी स्टूडेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नहीं समझ में आ रहा है तो गुना कर लीजिएगा, पक्षांतर करिएगा, समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा, समझ में आएगा, क्योंकि इतना बेसिक से समझा रहे हैं तो अब समझ में नहीं आएगा तो कैसे आएगा। ये क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर क्या है, क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह है, काफी इंपॉर्टेंट है। कह रहा है दोस्तों, यदि x का तीन बटा पांच भाग y के चार बटा नौ भाग के बराबर है तो x तथा y का अनुपात क्या होगा, यानी कि x is to y क्या होगा, ये पूछ रहा है। कुछ नहीं करना है, सेम क्वेश्चन है, आंसर दीजिएगा, देखते हैं क्या कह रहा था दोस्तों। x का तीन बटा पांच भाग किसके बराबर है, y के दोस्तों चार बटा नौ भाग के, ठीक है। क्या ये अभी यहाँ पे कटेगा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे ये कटेगा, ध्यान दीजिए, नहीं कट रहा है, कोई बात नहीं, ध्यान दीजिएगा, कोई बात नहीं, समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए। तो आप इसको ध्यान दीजिए, इसको हम डायरेक्ट चाहें तो गुने वाला पलट के भी लिख सकते हैं, लेकिन बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाएंगे, बहुत से स्टूडेंट क्या होंगे, कंफ्यूज हो जाएंगे। थ्री बाई फाइव है, उधर फाइव बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान दीजिए, तो यहाँ पे स्टूडेंट कंफ्यूज होंगे, इसलिए हम नहीं करेंगे। ये तीन से गुना करेंगे तो थ्री एक्स बाई क्या हो जाएगा, फाइव, ऐसे समझिए। फोर से वाई में करेंगे तो फोर वाई बाई क्या होगा, नाइन। तिर्यक गुणनखंड कीजिए तो यहां से देखिए ऐसे, यहां से ऐसे, ठीक है। तो न थ्री, ध्यान दीजिएगा, सत्ताईस एक्स बराबर पांच को बीस वाई, हमें बताना क्या है, एक्स बाई वाई। तो ध्यान दीजिए x है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट समझिएगा, ये x है बराबर को उधर y है, आ गया भाग में, 20 है बटा में नीचे क्या होगा 27, तो x बाई वाई क्या होगा 20 is to twenty seven, very good. 20 is to क्या होगा 27, यानी कि x is to Y क्या हो जाएगा 20 is to twenty seven. बहुत अच्छे, अब स्टूडेंट समझ गए हैं क्योंकि आंसर आ रहा है। हाँ हाँ 20 is to twenty seven. कुछ स्टूडेंट इसको भी 20 और 27 को भी पता ना किसी संख्या से कटा लिए हैं, किस संख्या से कटाए हैं हमें भी बताइए, किस संख्या से कटा लिए हैं। 20 और 27 कौन ऐसा संख्या आ गया जो दोनों को भाग कर दिया, बताइए। आंसर होगा 20 is to twenty seven, very good. जितने भी स्टूडेंट का 20 is to twenty seven आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिए। आप चाहते तो दोस्तों यहीं पे कर लेते, ध्यान दीजिए यहां पे कैसे करते, ध्यान दीजिएगा। ये x है y है, ध्यान दीजिए यहाँ पे हम आपको समझा रहे हैं, तो ये नीचे लिखना चाहिए, हम यहाँ पे देखिए ऊपर लिख देते हैं, कोई नहीं, यहाँ पे इसको मिटाते हैं, ठीक है, इसको मिटाते हैं, ध्यान दीजिएगा। 20 is to twenty seven आ रहा था तो इसको यहाँ पे करते, x है गुने में y है, y फोर बाई क्या है दोस्तों नाइन है, ये भाग गुने में है तो भाग में करने के लिए पलट जाता है, फाइव बाई क्या हो जाता है थ्री हो जाता है, गुने में है बराबर कुधर जाएगा ये पलट जाएगा, भाग में होगा तो भाग के लिए ज्यादा नहीं कुछ पलट देना है, तो ये क्या हो जाएगा चार पच्चे बीस, नौ त्रि सत्ताईस, यानी कि x बाई वाई बराबर क्या हो जाता twenty is to twenty seven, यही होता ना, ट्वेंटी सेवन है तो ये बीस और सत्ताईस का रेशियो होता, ठीक है। ऐसे भी आप कर लेते, तुरंत कर लेते, ठीक है। Four Y four X Y X कुछ भी नहीं करना पड़ता, ये भी सीखिए। ये गुने में है बराबर उधर जाएगा, भाग में होगा तो भाग के लिए क्या होगा थ्री बाई फाइव है तो फाइव बाई थ्री हो जाएगा, ये भी सीख लीजिए। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, सीखने का प्रयास करिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देख लीजिए, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, यदि सिक्स ए बराबर फोर बी बराबर नाइन सी हो तो A is to B is to C ज्ञात करें, यानी कि ए बी सी क्या होगा। हाँ ध्यान देने का प्रयास करिए, ए बी सी क्या होगा। ज्यादा कुछ नहीं करना है, प्रश्न आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा, कोई बात नहीं। देखिए ये क्या है दोस्तों, सिक्स ए बराबर है किसके, फोर बी बराबर है नाइन सी के। ध्यान दीजिए ये सब बराबर है तो ये भी किसी के बराबर होगा, यानी किसी कांस्टेंट के के बराबर होगा। ध्यान दीजिएगा, हाँ ये बराबर है के के। ध्यान दीजिए तो के क्या है, दोस्तों तो के क्या है, किसके बराबर होगा, ये देखिए six A four B nine C बराबर है, ठीक है, सब ये बराबर है तो ये भी किसी के बराबर होगा, ध्यान दीजिएगा। तो ये किसके बराबर होगा, के के। के क्या है, के का मान निकालने के लिए देखिए सिंपल तरीका सीखिए, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। छह चार नौ का एलसीएम क्या करेंगे, छह चार नौ का एलसीएम, ठीक है, तो क्या होगा छत्तीस। तो यानी कि ध्यान दीजिए आप सभी स्टूडेंट देख सकते हैं, अभी हम एक्सप्लेन भी करेंगे। सिक्स ए बराबर फोर बी, ध्यान दीजिएगा के का मान ले आए हैं, ध्यान दीजिएगा फोर बी बराबर नाइन सी बराबर क्या है छत्तीस। आप ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट देखिए, यानी कि सिक्स ए बराबर छत्तीस, फोर बी बराबर छत्तीस, नाइन सी बराबर छत्तीस। तो ध्यान दीजिए सिक्स ए बराबर, अभी समझिएगा, सिक्स ए बराबर छत्तीस तो ए बराबर क्या होगा छत्तीस बटा छह, छह छह के छत्तीस। फोर बी बराबर भी क्या होगा दोस्तों छत्तीस के, तो बी बराबर क्या होगा छत्तीस बटा चार, यानी कि चार नवा छत्तीस। और क्या है नाइन सी, नाइन सी बराबर क्या होगा दोस्तों, इसके बराबर भी होगा ये छत्तीस, यानी सभी किसके बराबर है छत्तीस के बराबर है। तो सी बराबर क्या होगा छत्तीस बटा नौ, नौ चौको छत्तीस। ए बी सी का मान आ गया। हमसे पूछा क्या था दोस्तों, A is to B is to C, ध्यान दीजिए। तो ए की जगह पे क्या है दोस्तों सिक्स, बी की जगह दोस्तों नाइन और सी की जगह फोर, ये आंसर होगा। अब यहाँ पे आप चाहें तो दोस्तों ए की जगह छह रखेंगे, ए की तो छह गुने छह क्या हो जाएगा छत्तीस, बी की जगह नौ रखेंगे, नौ चौको छत्तीस, सी की जगह चार रखेंगे, ध्यान यहाँ पे ध्यान दीजिए चार चार, यहाँ पे क्या रखेंगे बी की जगह नौ, तो चार नौ छत्तीस, ठीक है। यहाँ सी की जगह चार रखेंगे तो नौ चौको क्या हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिए छत्तीस बराबर क्या है दोस्तों छत्तीस। समझ रहे हैं कि नहीं? तो इसका आंसर क्या होगा, A is to B is to C, six is to nine is to four, क्या होगा six is to nine is to four, very good. कभी भी ऐसे क्वेश्चन आए तो इसे एक कांस्टेंट के बराबर मान लीजिए, और कांस्टेंट क्या मानेंगे, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, क्या मानेंगे, ध्यान दीजिएगा, क्या मानेंगे एलसीएम। कांस्टेंट जो मानेंगे उसका ले लेंगे एलसीएम, जो आएगा आंसर होगा। एक और तरीका बताते हैं, आप चाहते तो दोस्तों ध्यान दीजिएगा, आप चाहते तो डायरेक्ट क्या करते, ध्यान दीजिए, इतना कुछ नहीं करिए, छह चार नौ का एलसीएम, क्या छह चार नौ का एलसीएम क्या होगा छत्तीस होगा, छत्तीस होगा, छत्तीस होगा, बटा क्या करिए छत्तीस, बटा क्या करिए छत्तीस, बटा क्या करिए छत्तीस। ध्यान दीजिए छह छह छत्तीस, चार नौ छत्तीस, नौ चौको छत्तीस। ए की जगह पे दोस्तों क्या है सिक्स, बी की जगह नाइन, सी की जगह फोर।
हाँ six is to nine is to four, क्या हो गया आपका आंसर हो गया। ऐसे भी कर लीजिए, ऐसे भी करेंगे तो आंसर आ जाएगा। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, बहुत अच्छे तरीके से आप लोग समझ रहे होंगे। हाँ एकदम सही, बहुत अच्छे, ध्यान दीजिए, उम्मीद करते हैं सीख गए। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा सभी स्टूडेंट, एक और क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन सेम है। यदि सिक्स ए बराबर फाइव बी बराबर फोर सी तो A to B to C ज्ञात कीजिए। तो इसमें भी क्या करना है, कुछ नहीं करना है, सेम आंसर दीजिए, आंसर आप लोग दीजिए, हम देखना चाहते हैं कितने स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं। देखिए कुछ नहीं करना है, बराबर के मानते एलसीएम लेते, कुछ नहीं। छह पांच चार का एलसीएम किसका दोस्तों, छह पांच चार का एलसीएम क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा साठ। एलसीएम क्या होगा साठ, एलसीएम निकालना आप लोगों को आता होगा। तो क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए, बटा साठ बटा साठ बटा साठ, तो छह दहा में साठ, पांच बारह से जाएगा साठ, चार से पंद्रह चौको साठ, ठीक है। तो एक ही जगह के नीचे दस, बी की जगह पे दोस्तों बारह, सी की जगह पे पंद्रह, ठीक है। दस बारह पंद्रह, कुछ स्टूडेंट इसे भी कटा रहे हैं, ये कटेगा नहीं। दस बारह पंद्रह, वेरी गुड, बहुत अच्छे। हाँ एलसीएम निकालना नहीं आता है, कोई बात नहीं, सिखा देंगे, परेशान नहीं होना है, एलसीएम निकालना सिखाएंगे आपको, आज की क्लास में नहीं सिखाएंगे, बाद में सिखा देंगे। हाँ पहले वहां बेसिक से पढ़िए, बेसिक वाले में बताए हैं एलसीएम कैसे निकालते, ठीक है। तो ये देख लीजिए, दस बारह क्या होगा पंद्रह, बहुत अच्छे, वेरी गुड, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे, ठीक है। तो इसका आंसर ये आ गया, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे, ठीक है। हाँ
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।
ध्यान दीजिएगा, ये ratio and proportion यानी अनुपात और समानुपात का क्लास टू है। क्लास वन आप लोग कर चुके हैं, अब क्लास टू में चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन देखते हैं। ध्यान दीजिएगा, छोटे छोटे क्वेश्चन से आगे बढ़ेंगे। क्लास टू का ये पहला क्वेश्चन देखिएगा, क्लास टू का पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अच्छे से पढ़ेंगे। क्वेश्चन है, दो संख्याओं का अनुपात फाइव is to four है, यानी पांच अनुपात चार है। यदि दोनों संख्याओं का योग 180 है तो दोनों संख्याओं में से छोटी संख्या क्या है?
क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, दो संख्याओं का अनुपात फाइव is to four है, यदि दोनों संख्याओं का योग 180 है तो दोनों संख्याओं में से छोटी संख्या क्या है, ये पूछ रहा है। आंसर भी देने का साथ में सभी स्टूडेंट प्रयास करेंगे, ध्यान दीजिएगा, प्रश्न ज्यादा टफ नहीं है, बहुत इजी है। ध्यान दीजिए, दो संख्याएं हैं तो आप दोस्तों मान सकते हैं, ध्यान दीजिएगा ये 5x है, ये 4x है। ध्यान दीजिएगा क्या है दोस्तों, ये 5x है और ये क्या है दोस्तों 4x है। दोनों संख्याएं ऐसे मानेंगे, जरूरी नहीं है कि पांच और चार, ध्यान दीजिएगा पांच चार अगर देखेंगे तो जोड़ने पे ना होगा, यहाँ पे ऐसे नहीं, 5x और 4x। और कह रहा है दोस्तों दोनों संख्याओं का योग, मतलब कि 5x plus दोस्तों 4x बराबर क्या है दोस्तों 180। ध्यान दीजिएगा, अभी सिंपल तरीका भी बताएंगे। ये हो गया पांच चार नाइन एक्स, नाइन एक्स बराबर दोस्तों क्या होगा 180। तो x बराबर क्या होगा दोस्तों 180 बटा नौ, ये 9 गुने x है, गुने में है, बराबर किधर आएगा भाग में चला जाएगा। 9 से 180 कटेगा, 9 दूना के अठारह और ये जीरो, ठीक है 20। X बराबर दोस्तों क्या आ गया 20 आ गया, ठीक है। X बराबर 20 आया तो संख्या 5x माने थे, पहला संख्या क्या था दोस्तों ध्यान दीजिएगा 5x, दूसरा 4x। क्या पूछा था दोनों संख्याओं में छोटी संख्या, तो बताइए 5 बड़ा है कि 4 बड़ा है, तो आप बोलेंगे 4 बड़ा है, ठीक है। संख्याएं 5x और 4x माने थे, ध्यान दीजिए 5x और 4x, ध्यान दीजिए, तो हम दोनों का मान निकाल लेंगे। 4x का मतलब दोस्तों 4 गुने क्या आया है x का मान 20, तो क्या हो जाएगा 80, छोटी संख्या 80 हो जाएगी। अगर बड़ी संख्या पूछता तो दोस्तों क्या करते, 5 गुने x का मान क्या आया है 20, तो 5 गुने 20 करेंगे तो 5 और गुने 20 यानी 20 पच्चे 100, छोट बड़ी संख्या क्या हो जाती 100। ले हमसे लेकिन पूछा क्या गया है दोस्तों छोटी संख्या, 80 आंसर हो जाएगा, एकदम सही। जितने भी स्टूडेंट का 80 आंसर आ रहा है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, जितने भी स्टूडेंट का 80 आंसर आ रहा है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं और सभी स्टूडेंट का 80 आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट सही है, बहुत अच्छे। ध्यान दीजिए दोनों संख्याओं में क्या पूछा था दोस्तों छोटी संख्या, बड़ी संख्या पूछता तो हम 5x की वैल्यू बताते हैं 100। अब चाहें तो दोस्तों आप देख सकते हैं 100 और 80 जोड़ेंगे तो क्या होगा 180 होगा। ध्यान दीजिएगा 100 और 80 जोड़ेंगे तो क्या होगा 180 होगा। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, इसे आप सभी स्टूडेंट समझिए कैसे सॉल्व हो रहा है। ध्यान दीजिएगा, एकदम सही, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, अच्छे से समझिए, प्रश्नों को समझने का प्रयास करिए सभी स्टूडेंट, समझ में आएगा, ठीक है। हाँ, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। ध्यान दीजिए, एक और तरीका हम आपको बताते हैं दोस्तों। रेशियो क्या है दोस्तों, फाइव और फोर का है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, फाइव is to four का है और इनका ध्यान दीजिएगा फाइव इस टू फोर है और इन दोनों संख्याओं का क्या योग दिया है। अगर हम दोनों रेशियो को जोड़ दे तो क्या हो जाएगा, नौ रेशियो हो जाएगा। अगर जोड़ रहे हैं तो समझने का प्रयास करिएगा, जोड़ने का मतलब है फाइव प्लस फोर, ये हम रेशियो जोड़ रहे हैं तो इज इक्वल टू क्या होगा दोस्तों, नाइन होगा। और नौ रेशियो यानी योग ही दिया है दोस्तों, क्या 180। ध्यान दीजिएगा, 9 रेशियो बराबर 180, तो एक रेशियो बराबर क्या होगा दोस्तों, 180 बटा नौ, यानी कि 9 दूना अठारह बीस। एक रेशियो बराबर क्या आया दोस्तों, 20 आया। ध्यान दीजिएगा, एक रेशियो बराबर 20, पूछा क्या है, छोटी संख्या, तो छोटा रेशियो कौन है, 4, तो 20 चौक को क्या हो जाएगा, 80। बड़ा अगर पूछता तो 20 पच्चे क्या हो जाता, एक रेशियो बराबर दोस्तों 20, तो 4 रेशियो बराबर 80, एक रेशियो बराबर 20, तो 5 रेशियो बराबर क्या होता, 100। छोटा हो जाता आपका 80, 80 आंसर आ जाता, बड़ा पूछता तो 100 देते। हाँ, ऐसे भी प्रश्नों को समझिए, ऐसे भी सॉल्व करते हैं, हर बार हम एक्स नहीं मानेंगे। आप डायरेक्ट आंसर दीजिएगा, पांच चार नौ, नौ रेशियो बराबर एक सौ अस्सी, तो एक रेशियो बराबर क्या होगा, बीस। छोटा पूछा है तो बीस चौक अस्सी, डायरेक्ट आंसर दीजिए। हाँ, सीखिए सीखिए, तरीका सीखिए सभी स्टूडेंट, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। चलिए आगे चलते हैं, आगे ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू। हाँ ध्यान दीजिए, क्वेश्चन नंबर टू है, काफी इंपॉर्टेंट है। सभी स्टूडेंट प्रश्नों को अच्छे से देखेंगे और नोट जरूर करेंगे। प्रश्न नंबर देखिएगा, हाँ question number two, question number two क्या कह रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर टू कह रहे हैं तीन संख्याओं का अनुपात two is to three is to five है। यदि तीनों संख्याओं का योग 275 है तो तीनों संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या क्या है। सबसे बड़ी संख्या मतलब क्या, फाइव रेशियो की वैल्यू पूछ रहा है। ये तो आप सभी स्टूडेंट लगा लेंगे क्योंकि अभी इसके पहले हम आप लोगों को एक क्वेश्चन कराए हैं, तो ये आपके प्रैक्टिस के तौर पे है, ठीक है। चलिए करा देते हैं, बहुत से स्टूडेंट नहीं समझ रहे होंगे, समझिएगा। संख्याएं क्या है दोस्तों, ये टू एक्स इस टू, ये क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिएगा। ये आपका थ्री है तो ये इसके थ्री एक्स और ये क्या है दोस्तों, फाइव एक्स। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। हाँ, तो योग कह रहा है दोस्तों 275 है, यानी कि two x plus three x plus five x, ध्यान दीजिएगा, बराबर क्या है दोस्तों बताइएगा, 275 है। तो ध्यान दीजिए, जोड़ना है दो तीन पांच पांच दस, यानी कि दस एक्स बराबर क्या है, 275 है। तो x बराबर दोस्तों क्या होगा बताइएगा, 275 बटा दस। 275 को दोस्तों आप 10 से जब भाग करेंगे, एक दशमलव दाहिने से लगा लेंगे, 27.5 होगा। x बराबर क्या होगा, 27.5। ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छे, कुछ स्टूडेंट का आंसर आ रहा है एकदम सही। हाँ, तो यहाँ पे क्या करना है आपको बताना क्या है दोस्तों, तीनों संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या क्या होगी दोस्तों, 5x है, तो 5x बराबर क्या होगा दोस्तों, पांच गुने क्या आया है दोस्तों, 27.5। तो पांच से गुना करेंगे, पांच पच्चे पच्चीस का पांच, हासिल क्या होगा दोस्तों बताइए, दो, पांच सत्ते पैंतीस, पैंतीस दो सैंतीस का सात, हासिल क्या होगा दोस्तों तीन, पांच गुना के दस, तीन तेरह और एक अंक के बाद दशमलव, यानी एक सौ सैंतीस दशमलव पांच। सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, एक सौ सैंतीस दशमलव पांच। वेरी गुड, एकदम सही। जितने भी स्टूडेंट का एक सौ सैंतीस दशमलव पांच आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे, शानदार।
एकदम सही, वेरी गुड। हाँ क्या होगा, एक सौ सैंतीस दशमलव पांच होगा। जितने भी स्टूडेंट का आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ अच्छे से देखिए, सॉल्व करने का तरीका सीखिए, सॉल्व करने का तरीका आप सभी स्टूडेंट सीखिए, ठीक है। तो आप x मान के भी कर सकते हैं और आप चाहें तो दोस्तों इसको बिना x माने भी कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या है दोस्तों, रेशियो जोड़िए, दो तीन पांच पांच दस, दस रेशियो है दोस्तों, दस रेशियो बराबर क्या है दोस्तों, 275, 275। तो एक रेशियो बराबर क्या होगा दोस्तों, सत्ताईस दशमलव पांच। हमें बताना है क्या है दोस्तों, पांच रेशियो की वैल्यू, तो सत्ताईस दशमलव पांच गुने पांच, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, एक सौ सैंतीस दशमलव पांच। ये आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। हाँ देखिए, वेरी गुड, एक सौ सैंतीस दशमलव पांच, समझ रहे हैं ना, दस रेशियो बराबर इतना तो एक रेशियो बराबर इतना, तो पांच रेशियो बराबर सत्ताईस दशमलव पांच गुने इतना, ठीक है। डायरेक्ट भी आप चाहे तो कर सकते हैं। क्या पूछा था, सबसे बड़ी संख्या, तो सबसे बड़ा रेशियो क्या है, पांच है। अगर सबसे छोटा रेशियो पूछता तो क्या बताते, दो की वैल्यू बताते। एक रेशियो बराबर इतना सत्ताईस दशमलव पांच, तो दो रेशियो बराबर कितना। अगर बीच वाला पूछता तो तीन रेशियो की वैल्यू बताते, ठीक है। आप सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, आप सभी स्टूडेंट प्रश्न अपने जो ध्यान दीजिएगा, प्रश्न लिख रहे हैं जहां पे सबसे बड़ी संख्या के बाद लिखिएगा सबसे छोटी संख्या और बीच वाली संख्या क्या है, और दोनों निकाल लीजिएगा, ठीक है, दोनों निकाल लीजिएगा। एक रेशियो इसमें बस आपको गुना करना है, तो क्या आ जाएगा दोस्तों, सबसे छोटी आ जाएगी, फिर इससे बीच वाले में गुना करेंगे तो यानी कि तीन रेशियो बराबर वो ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट कॉपी में आप सभी स्टूडेंट नोट कर लीजिएगा, ठीक है। हाँ कॉपी में नोट करिएगा, कॉपी एक दिन चेक कर लेंगे, मिलेंगे किसी दिन तो चेक भी करेंगे, ठीक है। तो पहले यहाँ पे ध्यान दीजिए, क्या करना है आप लोगों को, लिखना है अच्छे से, सभी स्टूडेंट लिखेंगे। हाँ क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए सबसे बड़ी संख्या पूछा था, फिर अब लिखिएगा दोस्तों सेकंड क्वेश्चन, इसमें सेकंड नंबर डाल के लिखिएगा सबसे छोटी संख्या, क्या, सबसे छोटी संख्या, ये अपने आप से निकालिएगा, सबसे छोटी संख्या क्या होगी, और क्या दोस्तों बीच वाली संख्या, ध्यान दीजिएगा बीच वाली संख्या क्या होगी, ठीक है, बीच वाली या मध्य वाली संख्या, ठीक है, मध्य वाली संख्या, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, ये थर्ड क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे ये पहला है सबसे बड़ी संख्या, सबसे छोटी संख्या, बीच वाली संख्या, ठीक है। हाँ इतना आप लोगों को करना है, ठीक है, जरूर करिए। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए, तो सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। क्वेश्चन नंबर तीसरा काफी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन नंबर तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखना है सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिए। क्वेश्चन है दोस्तों, अनुपात टू is to five के प्रत्येक पद में क्या जोड़ा जाना चाहिए जिससे वह फाइव इस टू सिक्स के बराबर हो जाए। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करेंगे। यहाँ पे हम इसको टू एक्स और फाइव एक्स मान के चाहे तो ए जोड़ सकते हैं या बी जोड़ सकते हैं या जेड जोड़ सकते हैं तो भी आंसर आएगा। लेकिन यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे देखिए संख्या मान के बोल रहा है क्या जोड़ा जाना चाहिए, तो यहाँ पे आपको आपको करा देते हैं, ध्यान दीजिएगा, आप लोगों के लिए करा देते हैं, ध्यान दीजिए। मान लेंगे संख्या ये क्या है दोस्तों, टू एक्स है, ये फाइव एक्स है। समझिएगा अभी स्टूडेंट, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, अभी आप लोगों को समझ में आएगा। तो ये क्या होगा, टू एक्स बटा आपका फाइव एक्स। इसका मतलब ये होता है, कह रहे प्रत्येक पद में क्या जोड़ा जाना चाहिए। आप प्रत्येक पद में दोस्तों कुछ भी जोड़ लीजिए, ध्यान दीजिएगा, कुछ भी जोड़ सकते हैं। मतलब इसमें आप दोस्तों ए जोड़ लीजिए, बी सी डी कुछ भी जोड़िए, एक्स ना जोड़िएगा क्योंकि कंफ्यूज हो जाएंगे, दोनों संख्याएं एक्स और एक्स कंफ्यूज होंगे, ठीक है। तो इसमें मान लीजिए ए जोड़ रहे हैं, दोनों में क्या जोड़ रहे हैं ए, क्योंकि बोल रहा है दोस्तों प्रत्येक पद में क्या जोड़ा जाना चाहिए जिससे रेशियो क्या हो जाए फाइव बाई सिक्स, यानी फाइव इस टू सिक्स बोल रहे हैं ना, तो फाइव बाई सिक्स, छह दुना के बारह एक्स प्लस दोस्तों क्या होगा, ध्यान दीजिएगा सिक्स ए बराबर दोस्तों क्या होगा, पांच पच्चे पच्चीस एक्स प्लस क्या होगा दोस्तों फाइव ए। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, समझ में आएगा। x एक तरफ कर लीजिए और a एक तरफ करिए, ध्यान दीजिएगा ये फाइव ए है इधर आएगा, प्लस में माइनस में हो जाएगा, सिक्स ए में से फाइव ए जाएगा तो दोस्तों क्या हो जाएगा ए। ध्यान दीजिएगा सिक्स ए में से फाइव ए माइनस होगा तो ए, ए बराबर क्या होगा बारह एक्स है दोस्तों, उधर पच्चीस एक्स है, माइनस में चला जाएगा बारह एक्स तो क्या हो जाएगा तेरह एक्स। ध्यान दीजिएगा तेरह एक्स, तो ए बराबर क्या आया दोस्तों तेरह एक्स। यानी ध्यान दीजिएगा अगर हम दोस्तों इसमें टू एक्स, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, सभी स्टूडेंट यहाँ पे आप सभी कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज भी होंगे, कंफ्यूज नहीं होना है। टू एक्स है और क्या है दोस्तों फाइव एक्स है, अगर हम इसमें तेरह एक्स जोड़ दे तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा ये पंद्रह एक्स हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा अठारह एक्स हो जाएगा, होगा। अब देखिए ये अब आपका फाइव इस टू सिक्स के बराबर हो, यानी कि ये दोस्तों ध्यान दीजिएगा फाइव एक्स और सिक्स एक्स के बराबर बोल रहा है, होना चाहिए। तो ध्यान दीजिएगा अगर हम इसको कटाएं तो तीन पच्चे पंद्रह एक्स, ध्यान दीजिएगा तीन पच्चे पंद्रह यानी फाइव एक्स, तीन छक्के अठारह सिक्स एक्स हो रहा है। क्या जोड़ने पे दोस्तों ध्यान दीजिएगा प्रत्येक पद में तेरह एक्स जोड़े हैं या कह लीजिए तेरह जोड़े हैं, आंसर इसका क्या होगा तेरह। ध्यान दीजिएगा, हाँ क्या होगा दोस्तों आंसर तेरह। ये x मानेंगे तो ऐसे सॉल्व करना पड़ेगा, लेकिन ऐसे प्रश्नों को दोस्तों x और a नहीं मानते, ध्यान दीजिएगा ऐसे प्रश्नों में आपको ऐसे नहीं मानना है, ध्यान दीजिएगा आपको क्या करना है, ध्यान दीजिएगा आपको क्या करना है हम आपको बता रहे हैं, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट।
किस अनुपात में है दोस्तों, टू और फाइव के, ध्यान दीजिएगा। और प्रत्येक पद में क्या जोड़ा जाना चाहिए, तो आप करेंगे, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, टू प्लस एक्स मान रहे हैं दोस्तों, हम एक्स जोड़ रहे हैं, क्या जोड़ा जाना चाहिए, तो हम मान रहे हैं एक्स जोड़ रहे हैं, तो एक्स की वैल्यू आएगी टू प्लस एक्स बटा में दोस्तों फाइव प्लस एक्स, दोनों में बोल रहे हैं जोड़ने के लिए, तो रेशियो क्या हो रहा है दोस्तों, फाइव इज टू सिक्स। ध्यान दीजिए फाइव इज टू सिक्स मतलब फाइव बाई सिक्स। अब ये आसान हो गया, ध्यान दीजिएगा, छह दूना के बारह प्लस दोस्तों सिक्स एक्स, अब बराबर में क्या होगा, पांच पच्चे पच्चीस, ध्यान दीजिएगा, प्लस दोस्तों फाइव एक्स। ध्यान दीजिए ये फाइव एक्स है बराबर किधर आएगा, माइनस में हो जाएगा, सिक्स एक्स में से फाइव एक्स जाएगा तो क्या होगा दोस्तों, ये एक्स हो जाएगा, और एक्स बराबर ये बारह प्लस में उधर जाएगा तो क्या होगा, तेरह। यानी प्रत्येक पद में दोस्तों अगर हम तेरह जोड़ दे तो ये जो रेशियो है दोस्तों फाइव इज टू सिक्स के अनुपात में हो जाएगा। आप चाहें तो दोस्तों देख भी सकते हैं टू इज टू फाइव है, ठीक है, अगर तेरह जोड़ेंगे तो ये पंद्रह हो जाएगा, ये अट्ठारह हो जाएगा, यानी कि तीन पच्चे पंद्रह और तीन छके अठारह, रेशियो क्या हो रहा है, फाइव इज टू सिक्स हो रहा है। यानी जोड़ी जाने वाली जो संख्या है, ध्यान दीजिएगा, तेरह तेरह है। जितने भी स्टूडेंट का आंसर तेरह आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। समझिए, अच्छे से सीखिए, समझने का प्रयास करिए। तो कभी भी ऐसे क्वेश्चन आए और इसमें बोले दोस्तों क्या जोड़ा जाना चाहिए, रेशियो दिया और ये हो जाए, तो आप तुरंत बोलेंगे एक्स जोड़ देंगे, आप जोड़ के देख सकते हैं, ठीक है। हाँ, अगर ऑप्शन रहता तो आप ऑप्शन से भी कर सकते थे। नेक्स्ट मेथड क्या हो सकता है, ऑप्शन रहता तो आप ऑप्शन से भी कर सकते हैं। ऑप्शन में देखते कि कौन सा ऑप्शन यानी कौन सी संख्या जोड़ने पे फाइव इज टू सिक्स की रेशियो में बदल रही है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। वेरी गुड, एकदम सही, सभी स्टूडेंट का आंसर सही आ रहा है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिएगा, question number four. Question number four काफी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर फोर है, दो संख्याएं थ्री टू फाइव के अनुपात में है, यदि दोनों में से नौ घटा दिया जाए तो उनका अनुपात ट्वेल्व इज टू ट्वेंटी थ्री यानी कि बारह अनुपात तेईस हो जाता है। तदनुसार वे संख्याएं ज्ञात कीजिए। तदनुसार क्या दोस्तों, वे संख्याएं ज्ञात करिए। तो ज्यादा कुछ इसमें नहीं करना है दोस्तों, ध्यान दीजिए। हाँ, यहाँ पे क्या बोल रहे हैं दोस्तों, किस रेशियो में संख्याएं हैं, थ्री इज टू फाइव यानी कि three x is to five x के रेशियो में है, और प्रत्येक में क्या घटाने की बात कर रहे हैं, नौ। तो इस थ्री एक्स बटा क्या करते हैं दोस्तों, फाइव एक्स, इसको ऐसे लिख सकते हैं सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। घटाने की क्या बात कर रहे हैं दोस्तों, नौ, दोनों में, यदि कह रहे हैं ना यदि दोनों में नौ घटा दिया जाए, माइनस नौ माइनस नौ, तो रेशियो दोस्तों क्या हो जा रहा है, उनका अनुपात Twelve is to twenty three. ध्यान दीजिएगा, ट्वेल्व is to क्या हो रहा है, बारह और तेईस का, यानी कि बारह बटा तेईस, बारह बटा क्या हो रहा है दोस्तों, बारह बटा तेईस हो रहा है। ज्यादा कुछ नहीं करना है, तिरिया गुणा करिए, अभी x की वैल्यू आएगी और संख्याएं भी आ जाएंगी, ठीक है। तो तेईस तिया दोस्तों क्या होगा, ध्यान दीजिएगा, तेईस तिया उनहत्तर एक्स माइनस तेईस तेईस नवा दोस्तों, बीस नवा एक सौ अस्सी, तीन नवा सत्ताईस, दो सौ सात, ध्यान दीजिएगा, बराबर दोस्तों क्या होगा, बारह पच्चे साठ एक्स और दोस्तों क्या होगा, बारह नवा एक सौ आठ। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, साठ एक्स है प्लस में इधर आएगा माइनस में होगा, उनहत्तर एक्स में से साठ एक्स जाएगा तो क्या होगा दोस्तों, नाइन एक्स हो जाएगा, नाइन एक्स हो जाएगा, उधर माइनस एक सौ आठ है, ये दो सौ सात जाएगा प्लस में, तो दो सौ सात में से क्या होगा, एक सौ आठ घटेगा तो क्या होगा, निन्यानवे होगा। तो एक्स बराबर दोस्तों क्या होगा, निन्यानवे बटा नौ यानी ग्यारह। ध्यान दीजिए x बराबर क्या आया, ग्यारह। अब ध्यान दीजिए आपको ग्यारह नहीं बताना है, कह रहे तदनुसार वे संख्याएं ज्ञात कीजिए। संख्याएं क्या थी दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, थ्री एक्स और फाइव एक्स। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, संख्याएं क्या थी, three x is to five x. तो यहाँ पे x की अगर वैल्यू हम ग्यारह रख दे तो ग्यारह तिया क्या हो जाएगा, तैंतीस, और ये क्या हो जाएगा, ग्यारह पचे पचपन। तो वे संख्याएं दोस्तों तैंतीस और पचपन है। क्या है संख्याएं दोस्तों, तैंतीस और पचपन है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अच्छे से समझने का प्रयास करिए। हाँ, संख्याएं क्या है, तैंतीस और पचपन है। आप चाहे तो दोस्तों यहाँ पे देख भी सकते हैं, आप चाहें तो देख भी सकते हैं। अगर 33 और 55 में से दोस्तों हम क्या करें, 9 घटा दे, 33 में से 9 दोस्तों घटाएंगे तो क्या होगा, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, 33 में से हम क्या करेंगे, 9 घटाएंगे तो ये 24 हो जाएगा, और इसमें से 55 में से घटाएंगे तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, 46 हो जाएगा। ध्यान दीजिए 46 हो रहा है, 24 46 हो रहा है। सभी स्टूडेंट अच्छे से पहले देखिए क्या हो रहा है, 24 46। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, संख्याएं क्या हो रही है, 12 और 23 हो रही है। ध्यान दीजिएगा, तो ये देखिए 2 से 12 और 2 से 23, 12 23 हो रही है कि नहीं, 9 घटाने पे हो रहा है, यानी क्वेश्चन आपका एकदम सही लगा है। तो संख्याएं सिर्फ आपसे पूछा है, हाँ, तो 33 55 आंसर देंगे। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का 33 55 आंसर आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। संख्याएं बताना है, ये तो हम चेक किए हैं, ये आपको नहीं लिखना है, ये हम चेक करके दिखाए हैं कि क्या 9 घटाने पे 12 23 हो रहा है कि नहीं हो रहा है, तो प्रश्न एकदम सही है। संख्याएं क्या है दोस्तों, 33 55, हाँ एकदम सही, हाँ बहुत अच्छे बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। हाँ इधर क्या हो रहा था, नौ घटाए तो चौबीस छियालीस, चौबीस छियालीस का मतलब आधा कर दीजिए बारह तेईस, बारह तेईस भी हो रहा है। हाँ इतना करना है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। हाँ अच्छे से समझिए, बहुत अच्छा लगेगा। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ते रहे दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन आगे की तरफ बढ़ता रहेगा तो कुछ दिन के अंदर ही आपका कोर्स भी कंप्लीट हो जाएगा और आप एग्जाम में हाँ एग्जाम देने के काबिल हो जाएंगे, एग्जाम को क्वालिफाई करने के काबिल हो जाएंगे, सिलेक्शन लेने के काबिल हो जाएंगे। आप सभी स्टूडेंट प्रैक्टिस जरूर करिए, जितना प्रश्न करा रहे हैं इतने जितना ही करा रहे हैं कम से कम इसका दोस्तों प्रैक्टिस आप जरूर करिए, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन कह रहा है एक स्कूल में लड़के, ध्यान दीजिए, एक स्कूल में लड़कों और लड़कियों का अनुपात थ्री टू टू है, यदि छह लड़कियां और आ जाए तो अनुपात सिक्स टू फाइव हो जाता है। स्कूल में लड़कों की संख्या है, बॉयज की संख्या, ध्यान दीजिए यहाँ पे दोस्तों क्या दिया हुआ है स्कूल में, बॉयज और गर्ल का रेशियो दिया है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा किसका दोस्तों, बॉयज और गर्ल का रेशियो है, क्या है दोस्तों, थ्री टू टू है, ध्यान दीजिएगा क्या है दोस्तों, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे तभी समझ में आएगा, थ्री टू टू है, ध्यान दीजिएगा। तो यानी कि क्या है दोस्तों, थ्री एक्स बटा टू एक्स है, यही है ना। क्या बोल रहे हैं दोस्तों, छह लड़कियां और आ जाए, गर्ल का रेशियो दो है ना, तो प्लस सिक्स आ गई छह लड़कियां, ध्यान दीजिएगा ये प्लस सिक्स यहाँ पे करेंगे क्योंकि सिर्फ लड़कियां आ रही है, तो अनुपात क्या हो जाता है दोस्तों, सिक्स is to five यानी छह बाई फाइव हो जाता है, ठीक है। हाँ छह बटा पांच, समझिए सभी स्टूडेंट, इसका आंसर दीजिएगा। आप तिरिया गुणा करिए, पांच तिहाई दोस्तों क्या होगा, पंद्रह एक्स बराबर छह दूना के बारह एक्स प्लस छह गुने छह क्या हो जाएगा, छत्तीस। ध्यान दीजिए बारह एक्स इधर आएगा, पंद्रह एक्स में से माइनस होगा, थ्री एक्स बराबर क्या होगा दोस्तों, छत्तीस। ध्यान दीजिएगा थ्री एक्स बराबर क्या हो रहा है दोस्तों, छत्तीस। ध्यान दीजिए तो एक्स बराबर दोस्तों क्या होगा, बारह, एक्स बराबर बारह आया। क्या पूछा था दोस्तों, स्कूल में लड़कों की संख्या, ध्यान दीजिए स्कूल में लड़कों की संख्या, ये देखिए थ्री एक्स, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा। हाँ ये क्या है दोस्तों, ये थ्री एक्स माने थे और ये दोस्तों टू एक्स, सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे। हाँ समझिएगा, स्कूल में क्या पूछता है दोस्तों, लड़कों की संख्या किस रेशियो में है दोस्तों, थ्री एक्स में है, तो तीन गुने बारह तो क्या हो जाएगा दोस्तों, छत्तीस। क्या हो जाएगा, छत्तीस। हाँ देखिए एक बार प्रश्न को आप सभी स्टूडेंट देखिए, सभी स्टूडेंट, हाँ क्या होगा, स्कूल में लड़कों की संख्या, आंसर क्या होगा, छत्तीस। वेरी गुड, हाँ वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का ऑप्शन नंबर बी यानी छत्तीस आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ ध्यान दीजिए, अगर लड़कियों की संख्या पूछता तो दोस्तों क्या बताते, टू एक्स, यानी कि ध्यान दीजिएगा टू एक्स का मतलब क्या होता है दोस्तों, टू एक्स का मतलब दो गुने एक्स बराबर क्या आया है दोस्तों, बारह, तो यानी कि लड़कियों की संख्या क्या होती, चौबीस, ये गर्ल की संख्या हो जाती। अगर यहाँ पे दोस्तों बोल रहा है छह लड़कियां आ जाए तो क्या हो रहा है, ध्यान दीजिए अभी यहाँ पे और आगे समझा रहे हैं, छत्तीस और क्या हो रहा है दोस्तों, चौबीस हो रहा है ना, कह रहा है छह लड़कियां और आ जाए, अगर इसमें हम प्लस छह कर दे तो क्या हो जाता, छत्तीस और क्या होता, ध्यान दीजिएगा छत्तीस और तीस हो जाता, तो छह छह के छत्तीस, ध्यान दीजिएगा छह पच्चीस तीस, यानी सिक्स टू फाइव होता। हो रहा है कि नहीं, ध्यान दीजिए यहाँ पे हो रहा है ना, ये चेक कर रहे हैं, इसको नहीं लिखना है, बस आपको इतना लिखना है, यहां तक समझना है। यहाँ पे बॉयज की संख्या छत्तीस पूछा है तो गर्ल की अगर पूछता तो चौबीस बताते।
बहुत अच्छे, वेरी गुड, एकदम सही। जितने भी स्टूडेंट का 36 आंसर आया ऑप्शन नंबर बी, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, ठीक है। गर्ल का पूछता तो 24 बताते, इसका पूछा है तो 3x, very good. लड़कों और लड़कियों का रेशियो दिया है, एकदम सही। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। ये 3x है, ये 2x है, तो 3x में हम 6 क्यों जोड़े हैं? क्योंकि सिर्फ लड़कियां आ रही हैं और लड़कियों का रेशियो 2x में है, तो इसलिए इसमें 6 जोड़े हैं और रेशियो क्या हो रहा है, 6/5 हो रहा है। समझिए सभी स्टूडेंट अच्छे से, उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे तरीके से आप लोग समझ रहे होंगे। ध्यान दीजिएगा, आगे देखते हैं, आगे देखिए अगला क्वेश्चन। हाँ, अगला क्वेश्चन देखिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा। अगला क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन नंबर ध्यान दीजिएगा, question number six. Question number six क्या है दोस्तों? इंपॉर्टेंट टाइप का है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से देखेंगे सभी स्टूडेंट। पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है, एक मिठाई का डिब्बा ए और बी के बीच थ्री टू फोर के अनुपात में बांटा गया। ध्यान दीजिए, एक मिठाई का डिब्बा ए और बी के बीच थ्री टू फोर के अनुपात में बांटा गया। यदि ए को मिठाई के 36 टुकड़े मिले तो मिठाई की कुल संख्या क्या थी? ध्यान दीजिएगा, मिठाई की कुल संख्या क्या थी। ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, यहाँ पे समझने का प्रयास करिएगा। ए और बी क्या है दोस्तों? ए और बी दो लोग हैं और इनके बीच में दोस्तों थ्री is to four के रेशियो में क्या हुआ है, ध्यान दीजिएगा, मिठाई बांटा गया है। ए को दोस्तों 36 टुकड़ा, ध्यान दीजिएगा, ए का रेशियो क्या है दोस्तों तीन, तीन रेशियो बराबर दोस्तों समझिएगा, ये तीन रेशियो बराबर क्या हो रहा है दोस्तों, सभी स्टूडेंट प्रयास करिएगा, तीन रेशियो बराबर 36, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं तीन रेशियो बराबर दोस्तों क्या है 36, तो एक रेशियो बराबर क्या होगा 12, तो चार रेशियो बराबर दोस्तों क्या होगा बारह चौक अड़तालीस। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, तो बी को कितना मिला 48, लेकिन हम लोगों से पूछ क्या रहे प्रश्न में, पूछ रहे मिठाई की कुल संख्या क्या थी। मिठाई की कुल संख्या क्या होगी दोस्तों, आप चाहे तो यहाँ पे रेशियो जोड़ लीजिए या संख्या जोड़ लीजिए। रेशियो जोड़ेंगे तो तीन और चार रेशियो क्या हो जाएगा सात, एक रेशियो बराबर बारह, तो सात रेशियो बराबर बारह गुने सात, यही तो होगा, बारह सत्ते चौरासी। कुल मिठाई की संख्या क्या होगी चौरासी। या आप चाहे तो दोस्तों इन दोनों को जोड़ेंगे तो कुल क्या आ जाएगा दोस्तों चौरासी आ जाएगा। क्या आ जाएगा चौरासी आ जाएगा। आठ छह चौदह का चार और चार तीन सात एक आठ। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है चौरासी, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, यानी ऑप्शन नंबर क्या होगा बी सही हो जाएगा। हाँ, रेशियो से भी कर सकते हैं आप चाहें तो दोस्तों, क्या कर सकते हैं डायरेक्ट ऐसे, यहां समझिएगा, डायरेक्ट रेशियो से या इन दोनों को जोड़ेंगे, छत्तीस अड़तालीस जोड़ेंगे चौरासी हो जाएगा। समझिए सभी स्टूडेंट, यहां प्रश्न में ज्यादा कुछ नहीं है, ए और बी के बीच में थ्री टू फोर के अनुपात में बांटा गया है, ए को छत्तीस टुकड़ा, तो तीन रेशियो बराबर छत्तीस, तो एक रेशियो बराबर बारह, तो चार रेशियो बराबर बारह चौक अड़तालीस, ठीक है। या एक रेशियो बराबर बारह, तो तीन चार सात रेशियो बराबर दोस्तों चौरासी।
कुल में संख्या यही पूछा है, तो आप ऐसे भी आंसर दे सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे और आप लोगों को अच्छा भी लग रहा होगा। हाँ देखिए, समझिए, अच्छे से समझिए। अभी इसमें हम रेशियो में दोस्तों आप लोगों को आगे और क्लास लेंगे रेशियो के लिए, ठीक है। एक और आपकी क्लास होगी जिसमें हम आप लोगों को जो सिक्के से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं वो भी कराएंगे। तो अभी जो हम करा रहे हैं ये सारे प्रश्न आप सीखते हुए चलिए, आपका एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा कि छूटेगा, ठीक है। हाँ, हर टाइप के क्वेश्चन कराएंगे। अगर कोई विशेष टाइप का रह भी जाता है तो हम बाद में कराएंगे, ऐसा नहीं है कि जो चैप्टर समाप्त हो जाएगा उसके बाद हम उसमें नहीं कराएंगे। ऐसा होगा आप लोगों को क्या दोस्तों, जो आपका कोई भी क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में कोई अपडेट हो रहा है, कोई अच्छे लेवल का आ रहा है, फिर से हम उस चैप्टर में उस क्लास को इंक्लूड करेंगे, ठीक है। तो परेशान आप लोग बिल्कुल भी ना होइएगा। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। आपका एक भी टाइप का प्रश्न हम छूटने नहीं देंगे, ठीक है। तो परेशान नहीं होना है, एकदम अच्छे तरीके से पढ़ते हुए चलना है और समझते हुए चलिए। ध्यान दीजिए, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। क्या है question number seven? Question number seven दोस्तों इंपॉर्टेंट टाइप का है, अच्छे से देखना है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, कोई धनराशि ए, बी और सी के बीच क्रमशः five is to six is to nine के अनुपात में विभाजित की गई। क्या बोल रहा है दोस्तों, कोई धनराशि मतलब कोई रुपए, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, कुछ रुपए था, ध्यान दीजिए। ए, बी और सी के बीच क्रमशः five is to six is to nine के अनुपात में विभाजित की गई। ए को चार सौ पचास रुपए मिले हो तो कुल धनराशि कितनी थी? ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, बहुत सिंपल है, जैसे पिछला क्वेश्चन कराया हूं। कौन कौन लोग हैं दोस्तों, ए है, बी है और सी है। किस रेशियो में बटा है, five is to six is to nine. क्या बोल रहा है दोस्तों, ए को 450 रुपए मिल रहा है तो पांच रेशियो बराबर दोस्तों क्या हो रहा है, 450। यहाँ पे कर सकते हैं पांच रेशियो बराबर दोस्तों 450, तो एक रेशियो बराबर पांच नौ पैंतालीस, चार सौ पचास बटा पांच यानी कि नब्बे। क्या होगा दोस्तों, ए को दोस्तों कितना रुपए, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, यहाँ पे समझिए, ए को दोस्तों क्या मिल रहा है 450, तो पांच रेशियो बराबर 450, तो एक रेशियो बराबर दोस्तों क्या होगा 450 बटा पांच, पांच नौ पैंतालीस यानी नब्बे रुपए। एक रेशियो का मान आ रहा है नब्बे, तो पूछ क्या रहा है दोस्तों कुल धनराशि। कुल धनराशि के लिए आप रेशियो को जोड़ के गुना कर दीजिए या ऐसे निकाल सकते हैं, एक रेशियो बराबर नब्बे तो छह रेशियो बराबर नौ छह के चौवन, पांच सौ चालीस। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, नौ रेशियो बराबर क्या होगा नौ नौ इक्यासी, क्या हो जाएगा आठ सौ दस। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, हाँ क्या हो जाएगा सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, आप इसको जोड़ लीजिए या क्या कर लीजिए दोस्तों, रेशियो जोड़ सकते हैं। पांच छह ग्यारह, ग्यारह नौ दोस्तों क्या होगा बीस, तो बीस रेशियो बराबर दोस्तों क्या होगा बताइएगा, नब्बे गुने बीस यही होगा ना, ध्यान दीजिए, यानी कि नौ दुना के अठारह सौ। आप चाहे तो दोस्तों ये कुल धन भी जोड़ सकते हैं। देखिए 450 540 क्या होगा, पांच चार, ध्यान दीजिएगा 990, 990 810, 9 8 17 एक अठारह सौ। आप चाहे तो दोस्तों इन तीनों को दोस्तों जोड़ लेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 1800 हो जाएगा। तीनों को जोड़ लीजिए या चाहे तो दोस्तों 20 रेशियो का वैल्यू बताइए। वेरी गुड, बहुत अच्छे, शानदार। सभी स्टूडेंट का ऑप्शन नंबर डी आ रहा है 1800, एकदम सही है, एकदम सही है, बहुत अच्छे। और इसके लिए पेन उठाने की जरूरत नहीं है, अभी हम आपको बताते हैं कैसे सॉल्व करना है। पहले ये बेसिक कॉन्सेप्ट सीखिए। हाँ ये दिया हुआ है दोस्तों पांच रेशियो बराबर 450, तो एक रेशियो बराबर 90, तो छह रेशियो बराबर नौ छह के चौवन, पांच सौ चालीस, और नौ रेशियो बराबर नौ नौ इक्यासी, यानी 810। समझ रहे हैं ना, गुना किए हैं, ज्यादा कुछ नहीं करना है। ध्यान दीजिए। हाँ प्रश्न परीक्षा में आए तो आपको सभी ऐसे निकालना नहीं है, जोड़ना नहीं है। ध्यान दीजिए, डायरेक्ट आप कैसे करेंगे, ध्यान दीजिएगा, डायरेक्ट कैसे करना है। यहाँ पे ए को बोला है दोस्तों 450 और ए का रेशियो क्या है 5, तो 5 रेशियो बराबर दोस्तों क्या है, ध्यान दीजिएगा 450 है। ध्यान दीजिएगा, तो एक रेशियो बराबर क्या होगा पांच नौ पैंतालीस, एक रेशियो बराबर क्या होगा 90। और हम लोगों से पूछ क्या रहे हैं कुल धनराशि, यानी सभी रेशियो पांच छह ग्यारह नौ बीस, यानी क्या पूछ रहा है 20 रेशियो बराबर पूछ रहा है। एक रेशियो बराबर 90 तो 20 रेशियो बराबर 20 गुने नब्बे यानी नौ दूना अठारह, दो जीरो अठारह सौ। परीक्षा में दोस्तों आप बस इतना करेंगे, ये नहीं सबका निकालेंगे, कुछ नहीं। एक रेशियो का आ गया है, बीच वाले का बी का पूछता तो आप नब्बे गुने छह कर देते 540, सी का पूछता नब्बे गुने क्या कर देते नौ, आठ सौ दस, ऐसे करते। समझिए, बस परीक्षा में आपको क्या करना है, इतना देखना है और आंसर देना है। इसके लिए पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है, बस आपको समझाने के लिए लिख रहे हैं ताकि आप सभी स्टूडेंट अच्छे से समझ सके, नोट कर सके, ताकि बाद में कभी रिवीजन करेंगे तो भूलेंगे नहीं, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, अगला क्वेश्चन देखिएगा। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे, एकदम अच्छे से समझने की जरूरत है। हाँ क्वेश्चन नंबर एट देखिए, क्वेश्चन नंबर एट काफी इंपॉर्टेंट है, आठवां, आठवां देखिए, हाँ ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर आठवां है, ये रेशियो में दिया हुआ है, पहले पढ़िए। सात सौ बयासी रुपए की धनराशि को तीन भागों में one by two is to two by three is to three by four के अनुपात में विभाजित किया जाता है। पहला भाग क्या होगा, जो वन बाई टू के रेशियो में है वो क्या होगा। तो दोस्तों ये रेशियो क्या है, बटे में है। तो हम आप लोगों को पिछली क्लास में यानी कल की क्लास में हम क्या बताए थे, जब रेशियो बटे में हो तो उसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा जाता है। स्टैंडर्ड फॉर्म में कैसे लिखा जाता है, सभी स्टूडेंट पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखिए। रेशियो क्या है ध्यान दीजिएगा, तीन भागों में one by two is to क्या है दोस्तों, two by three is to क्या है, थ्री बाई फोर, ये है ना। इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने के लिए हम क्या करते हैं, दो तीन चार नीचे वाले का एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, बारह हो जाएगा। तो दो छह के बारह, छह कम छह, समझिएगा, तीन चौको बारह, चार, चार दूना के आठ, समझिए सभी स्टूडेंट। फिर देखिए चार तीन बारह, तीन, तीन तिरी के नौ। रेशियो जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट होगा वो six is to eight is to nine, क्योंकि सबका नीचे क्या है दोस्तों बारह है, तो इसको छोड़ेंगे। अब देखिए six is to eight is to nine, ये क्या हो गया दोस्तों, स्टैंडर्ड फॉर्म हो गया। ध्यान दीजिए रेशियो का स्टैंडर्ड फॉर्म ये हो गया six is to eight is to nine. सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। अब आपसे पूछ क्या रहा है दोस्तों, पूछ रहा है पहला भाग क्या होगा, पहला रेशियो क्या है दोस्तों, छह है। ध्यान दीजिएगा अनुपात बटा अनुपातिक योग होता है, यानी छह प्लस आठ प्लस नौ। ध्यान दीजिएगा छह प्लस आठ प्लस नौ, बहुत से स्टूडेंट नहीं समझ रहे हैं, समझिएगा। और गुने क्या करेंगे दोस्तों, टोटल रुपए क्या है सात सौ बयासी है, तो यानी कि छह बटा दोस्तों आठ छह चौदह और चौदह में दोस्तों नौ जोड़ेंगे। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट तेईस होगा, अच्छे से देखिए। हाँ छह बटा दोस्तों क्या होगा तेईस गुने सात सौ बयासी, सात सौ क्या है दोस्तों, सात सौ क्या है बयासी है। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट सात सौ बयासी। देखिए ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, अनुपात बटा अनुपातिक योग होता है, क्या होता है अनुपात बटा अनुपातिक योग, छह प्लस आठ प्लस नौ इसलिए लिखे हैं ताकि आप सभी स्टूडेंट समझ सके। अगर यहाँ पे बीच वाले का पूछता, दूसरा भाग पूछता तो आठ बटा छह प्लस आठ प्लस नौ यही होता। अगर दोस्तों यहाँ पे पूछता, ध्यान दीजिएगा, हाँ ध्यान दीजिए, ये तीसरा पूछता तो नौ बटा छह प्लस आठ प्लस नौ, ये सबके साथ होता। अभी समझा रहे हैं, ध्यान दीजिए। तेईस से कटेगा दोस्तों, तेईस तिया क्या हो जाएगा, तेईस तिया उनहत्तर, एक सत्तर। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, तो नौ बानवे, तेईस चौको बानवे, चौंतीस गुने छह आ रहा है, तो यानी कि छह चौको चौबीस का चार हासिल क्या होगा दोस्तों, दो छह त्रि अठारह, दो बीस, क्या हो जाएगा दो सौ चार। पहला भाग क्या होगा दो सौ चार रुपए, ऑप्शन नंबर क्या होगा बी सही होगा। कहां नहीं समझ में आया आप बताइए, एलसीएम निकालना नहीं आया। एलसीएम क्या किए, दो तीन चार का एलसीएम निकाले हैं, बारह आया है। दो तीन चार का एलसीएम कैसे निकालते हैं, दो तीन चार एलसीएम ऐसे निकालते हैं। देखिए दो से पहले इसको कटाएंगे, दो से कितने बार में, दो एकम दो, एक हो गया, ये तीन नहीं जाएगा लिख देंगे, दो दूना के चार लिखेंगे, ठीक है। अभी भी इसमें दो से कटने वाला है, ठीक है, एक हो गया कोई दिक्कत नहीं, एक तीन नहीं जाएगा लिख देंगे, ये हो जाएगा एक, एक हो गया, ठीक है। अब दो से नहीं कटेगा, अब तीन से कटेगा, ये एक है एक रहेगा, एक हो गया कोई बात नहीं, तीन एकम दोस्तों तीन, एक फिर एक, नीचे एक एक आ गया कोई नहीं। एलसीएम क्या होगा दोस्तों इसका, दो गुने दो गुने तीन, दो तीन छह, ध्यान दीजिए, दो दूना के चार या दो तीन दूना के छह दूना के बारह, दो दूना के चार तिहाई बारह, एलसीएम क्या हो गया बारह।
ये एलसीएम निकाले हैं किसका दोस्तों, दो, तीन और चार का। क्या निकाले हैं, एलसीएम। उम्मीद करते हैं आप लोग सीख गए होंगे। बारह एलसीएम आया। हाँ अच्छा, आठ कहां से आया, ध्यान दीजिएगा। तीन से पहले क्या करते हैं, भाग करते, ध्यान दीजिएगा। दो से पहले बारह में भाग करेंगे तो दो छह के बारह, छह जो आता है फिर ऊपर वाले में गुना। उसी प्रकार से तीन से भाग किए, ध्यान दीजिएगा बारह को, तीन चौक को बारह, चार और चार दूना के आठ, ऊपर वाले में गुना। हाँ समझिए समझिए, ये चीज समझिए, ये ही आपको नहीं समझ में आता है, पता है मुझे कहाँ पे दिक्कत हो रही है, कोई नहीं। ये नौ, ध्यान दीजिएगा, चार से भाग किए पहले, पहले क्या करते हैं भाग, तो चार तीन बारह, तीन बारह में और तीन से ऊपर वाले में गुना, तीन तिरी के नौ, ये आया। ध्यान दीजिए, हाँ सिक्स एट नाइन, ध्यान दीजिए, कुछ स्टूडेंट को प्रॉब्लम है बेसिक, यानी कि आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं आता है। ध्यान दीजिए, जिनको बेसिक नहीं आता है उनको हम समझा बताना चाहेंगे, आप सभी स्टूडेंट पहले देखिए क्या करिए, एग्जाम फिनिशर, ध्यान दीजिएगा, यूट्यूब पे सर्च करिए, एग्जाम फिनिशर चैनल है, उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, और उस चैनल पे दोस्तों जाके बेसिक मैथ की दोस्तों पांच पार्ट क्लास चली है, ठीक है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, वो आप दोस्तों पहले क्या करिए आगे देख लीजिए। पहले आप दोस्तों basic math one two three four five पांचों पार्ट देख लीजिएगा, तब आप लोग यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है, अच्छे से समझिएगा। वहां पे आप लोग देख लीजिए, फिर भी नहीं समझ में आता है तो बताइए, समझ में वहां पे क्लियर हो जाएगा, समझ में आ जाएगा, एकदम सही। हाँ बहुत अच्छे, चलिए उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। पहले भाग के लिए हो गया, दूसरा भाग पूछेगा तो भी निकाल लेंगे, तीसरा भी निकाल लेंगे। चलिए आगे चलते हैं, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। अच्छे से देखिए, एलसीएम निकालना सीखिए आप लोग, हाँ बेसिक कॉन्सेप्ट सीखिए। हाँ क्वेश्चन नंबर ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन नंबर क्या है, नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, इसका आंसर दीजिएगा। यदि छह सौ छियासी रुपए को चार भागों में विभाजित किया जाता है जिनके अनुपात one by two is to two by three is to three is to four है, तो पहला भाग क्या होगा, पहला भाग क्या होगा, ध्यान दीजिए किस रेशियो में है दोस्तों, one by two is to two by three is to three is to four, इस तरह से है। तो ये थ्री है तो इसका मतलब क्या होता है, थ्री है तो थ्री बाई वन, फोर है तो फोर बाई वन, कोई असर नहीं पड़ेगा। नीचे वाले का एलसीएम लेंगे, किसका एलसीएम, दो तीन एक एक का, तो दो तीन का एलसीएम दोस्तों क्या होगा, दो तीन एक का एलसीएम क्या होगा बताइएगा सभी स्टूडेंट, क्या होगा एलसीएम, छह होगा, क्या होगा, छह होगा। तो दो से भाग करेंगे, दो तीन छह, तीन एकम तीन, ऊपर वाले में गुना। फिर ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए। फिर इस टू तीन से भाग करेंगे, तीन दूना के छह, दो आएगा, दो दूना के चार, सभी स्टूडेंट समझिए। फिर एक से छह, छह थ्री अठारह, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए, एक से छह, छह चौको चौबीस। तो इसको स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लिख दिए, तो स्टैंडर्ड फॉर्मेट में ये क्या हो गया, सबका दोस्तों बेस छह है तो छह हटाइए, ये ऊपर वाला रेशियो हो जाएगा three is to four is to eighteen is to, ध्यान दीजिएगा ट्वेंटी फोर। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, पूछ क्या रहा है हमसे पहला भाग, पहला भाग पूछ रहा है तो पहला दोस्तों क्या है, तीन के रेशियो में, तीन अनुपात बटा अनुपातिक योग होता है, तो तीन बटा में इन सभी का योग, तो देखिए तीन चार सात अठारह पच्चीस और पच्चीस चौबीस उनचास, क्या हो जाएगा तीन बटा उनचास गुने टोटल रुपए क्या है छह सौ छियासी, ध्यान दीजिएगा छह आठ छह, ध्यान दीजिएगा। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, आप इसको कटा सकते हैं, सात सत्ते उनचास, ध्यान दीजिएगा सात अठे छप्पन, सात नवा तिरसठ, ध्यान दीजिए तिरसठ हो जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों क्या होगा छप्पन, सात अठे छप्पन, हाँ सात से चौदह सत्ते अंठानवे, चौदह चौदह तिया बयालीस, बयालीस रुपए होगा। किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में। बहुत अच्छे, जितने भी स्टूडेंट का बयालीस रुपए आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट सही है, कुछ ही स्टूडेंट का आ रहा है, कुछ स्टूडेंट का नहीं आ रहा है। रेशियो यहाँ पे कुछ स्टूडेंट गड़बड़ कर दिए होंगे। देखिए स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लिखने के लिए क्या करेंगे, नीचे वाले का एलसीएम लेंगे तो आएगा। हाँ कुछ स्टूडेंट का क्या आ रहा है यहाँ पे, ऐसे क्या आ रहा है आप लोगों का आंसर, किसी का 147, किसी का 294, किसी का 42। 42 वाले सही हैं, 42 वाले सही हैं, हाँ बयालीस होगा। समझिए सभी स्टूडेंट, जब रेशियो दोस्तों बटे में हो तो क्या करेंगे, स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लिखेंगे। स्टैंडर्ड फॉर्मेट में लिखने के लिए नीचे वाले का एलसीएम लेंगे, फिर एलसीएम निकाल के ऊपर ये किए, दो तिहाई छह, तीन एकम तीन, तीन दुना के छह, दो दुना के चार, एक छह के छह, छह तिरी अठारह, एक छह के छह और उसके बाद छह चौको चौबीस, यानी three is to four is to eighteen is to twenty four. ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट हो गया। अब हमसे पूछा क्या है, पहला भाग यानी थ्री का वैल्यू, थ्री का मान कितना आ गया दोस्तों, इतना बयालीस। तो चार का पूछेगा तो ऐसे निकाल सकते हैं, अठारह का पूछेगा तो निकाल सकते हैं, चौबीस का पूछेगा तो निकाल सकते हैं, बयालीस। बहुत अच्छे, जितने भी स्टूडेंट का बयालीस यानी फोर्टी टू आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे हैं, वेरी गुड। हाँ एकदम सही, ध्यान दीजिए जब कभी भी बटे में रेशियो होगा तो उसको स्टैंडर्ड फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लीजिए, ठीक है, बहुत अच्छे, एकदम सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिए सभी स्टूडेंट, अगला क्वेश्चन, हाँ अगला क्वेश्चन देखने का प्रयास करेंगे सभी student. Question number ten, question number ten काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। इस टाइप के क्वेश्चन हम पिछले क्लास में कराए थे, लेकिन यहाँ पे हम आप लोगों को बता रहे हैं एक तरीका, ध्यान दीजिएगा कैसे करना है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिएगा, ये इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं एग्जाम में, ये भी पूछा गया है। प्रश्न है सात सौ रुपए को ए बी सी के बीच इस प्रकार विभाजित किया जाता है कि ए और बी के राशि का अनुपात टू is to three है और बी तथा सी के राशि का अनुपात फोर is to five है। ए बी सी के क्रम में ध्यान दीजिएगा, ए बी सी के क्रम देखिएगा, क्रम में प्रत्येक को प्राप्त राशि रुपए में ज्ञात कीजिए। ए बी सी किस क्रम में रुपए पाए हैं, यानी कि ए को, बी को, सी को कितना कितना रुपए मिला है ये पूछ रहा है। ध्यान दीजिए, तो यहाँ पे ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। सात सौ रुपए है, ए बी सी के रेशियो में बढ़ रहा है। ध्यान दीजिए, पहले तो आप निकालेंगे A is to B is to C. ध्यान दीजिए, अब देखिए ज्यादा नहीं, ए और बी के राशि का अनुपात क्या है two is to three, B और सी के राशि का अनुपात क्या है फोर is to five, B के नीचे चार, सी के नीचे पांच। याद है ना कि भूल गए हैं? याद तो आप सभी को होगा ना, कल जैसे हम निकाल रहे थे। अब यहां से दोस्तों आप ऐसे कर सकते हैं, चार दुना के आठ, तीन चौक को बारह, या तीन पच्चे पंद्रह, ठीक है, आठ बारह पंद्रह, या आप चाहे तो दोस्तों बगल में क्या है दोस्तों चार है तो यहाँ पे चार कर लीजिए, यहाँ बगल में तीन है तो यहाँ पे तीन करिए। चार दुना के दोस्तों क्या हो जाएगा आठ, ध्यान दीजिए, तीन चौक को दोस्तों क्या हो जाएगा बताइएगा, या चार तिहाई बारह, फिर पांच तिहाई पंद्रह। किस रेशियो में दोस्तों पैसा बटा है, ध्यान दीजिएगा, एबीसी आठ बारह पंद्रह। ध्यान दीजिए, पूछ क्या रहा है दोस्तों, हम लोगों से पूछ क्या रहा है, ध्यान दीजिएगा, ए बी सी के क्रम में प्रत्येक को प्राप्त राशि, यानी सबका पूछ रहा है, तो आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, सब आपको कुछ नहीं करना है। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आठ बारह जोड़ेंगे, पहले देखिए आठ बारह जोड़ेंगे, ध्यान दीजिए, आठ बारह बीस, बीस और पंद्रह पैंतीस, जोड़ने पे क्या हो रहा है पैंतीस रेशियो हो रहा है। और टोटल रुपए क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, टोटल रुपए क्या है। आप चाहे तो आठ बटा पैंतीस गुने इतना कर सकते हैं, लेकिन ऐसे नहीं करना है। टोटल देखिए पैंतीस है, कितना रुपए है सात सौ है, पैंतीस रेशियो बराबर सात सौ, तो एक रेशियो बराबर पैंतीस गुना के सत्तर बीस, तो आठ रेशियो बराबर दोस्तों बीस बटे एक सौ साठ। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, और बारह दुना के चौबीस, दो सौ चालीस, पंद्रह दुना के तीस, ध्यान दीजिएगा तीन सौ, पंद्रह गुने बीस करेंगे तीन सौ। तो किस रुपए है कि किस अनुपात में है दोस्तों एक सौ साठ, दो सौ चालीस, तीन सौ, एक सौ साठ, दो सौ चालीस, तीन सौ रुपए, ऑप्शन नंबर बी। हाँ ध्यान दीजिए, प्राप्त राशि क्या है, ए को एक सौ साठ रुपए मिला, बी को दो सौ चालीस और सी को तीन सौ। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं आप सभी स्टूडेंट सही है। यहां से आप डायरेक्ट कर सकते हैं या एक एक का निकालते दो दोस्तों कैसे करते हैं, आठ बटा, ध्यान दीजिएगा, आठ बटा टोटल क्या है रेशियो पैंतीस गुने दोस्तों क्या है टोटल रुपए सात सौ, तो पैंतीस दुना के सत्तर, ये हो जाएगा बीस, बीस बटे एक सौ साठ।
ऐसे निकालते। फिर दोस्तों क्या करते, बारह बटा दूसरे का निकालते तो बारह बटा पैंतीस गुने क्या करते दोस्तों सात सौ, तो पैंतीस दुना के सत्तर बीस, बारह दुना के चौबीस, दो सौ चालीस, ये आपका दूसरे का आ गया। तीसरे का निकालते तो दोस्तों क्या करते, पंद्रह बटा पैंतीस, ध्यान दीजिए गुने क्या है सात सौ टोटल रुपए है, तो पैंतीस दुना के सत्तर, पंद्रह दुना के तीस, तीन सौ, ऐसे करते। तो इतना नहीं करना है, डायरेक्ट दोस्तों पैंतीस रेशियो सबको जोड़ेंगे तो एक रेशियो बराबर बीस, बीस से सब में गुना कर दीजिए, ये रुपए आ जाता है, ठीक है। तो आपको बस इतना करना है उधर का, ये तो हम आपको समझाने के लिए लिख रहे हैं। तो 160, 240 और 300, ऑप्शन नंबर बी। जितने भी स्टूडेंट का आया है ऑप्शन नंबर बी, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे। समझने का प्रयास करिए, प्रश्न सिंपल है। अगर जिन स्टूडेंट को नहीं समझ में आ रहा है तो पक्का वो पहला वाला क्लास नहीं किए, पहला वाला क्लास करेंगे तो ये सब तरीका सीख जाएंगे, S to B to C निकालने का तरीका जब जानेंगे तभी सॉल्व करेंगे। अच्छे से समझिए, सॉल्व करना के सीखिए। हाँ एकदम सही, ठीक है, तो आंसर ये आ गया, वेरी गुड, एकदम सही, सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। अच्छा चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, ध्यान दीजिएगा, अच्छे से देखेंगे तो सारे क्वेश्चन आपके समझ में आएंगे, ठीक है। हाँ एक और क्वेश्चन देखिए, चलिए ध्यान दीजिएगा, अगला क्वेश्चन आप लोग देखिए तो क्वेश्चन नंबर, ध्यान दीजिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह। हाँ क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, अच्छे से देखेंगे, पहले पढ़िए प्रश्न को, अच्छे से पढ़िए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, एक विद्यालय में लड़कों तथा लड़कियों का अनुपात फाइव is to three है, उसमें से यदि 50 लड़के विद्यालय छोड़ दे और 50 लड़कियां विद्यालय में आ जाए तो उनका अनुपात नाइन is to seven हो जाता है। तदनुसार उस विद्यालय में लड़कों की संख्या कितनी है? ध्यान दीजिए, इसमें दोस्तों कॉलेज में क्या दिया है, बॉयज और गर्ल का रेशियो दिया है। किसका दोस्तों? बॉयज और गर्ल का रेशियो दिया है। क्या रेशियो है दोस्तों? फाइव is to three. ध्यान दीजिएगा, यानी ये बॉयज फाइव एक्स की संख्या में है और लड़कियां दोस्तों थ्री एक्स की संख्या में है। ध्यान दीजिएगा, तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, फाइव एक्स बटा क्या लिख सकते हैं, थ्री एक्स। अब क्या बोल रहे हैं दोस्तों, यदि कह रहे उसमें से यदि 50 लड़के विद्यालय छोड़ दे तो यानी कि फाइव एक्स माइनस फिफ्टी, ध्यान दीजिएगा, और 50 लड़कियां विद्यालय में आ जाए, ये क्या हो रही है, 50 लड़कियां प्लस हो रही है, तो प्लस क्या होगा, 50। तो रेशियो क्या हो जा रहा है दोस्तों, नाइन इस टू सेवन, यानी नौ बटा सात हो रहा है। क्या हो रहा है, नौ बटा सात। बस सॉल्व करिए, आंसर आएगा। अब क्या करना है, सॉल्व करिए, आंसर आएगा। ध्यान दीजिए, अब देखिए सात पच्चे दोस्तों क्या होगा, पैंतीस एक्स माइनस सात पच्चे पैंतीस तीन सौ पचास, ध्यान दीजिए बराबर क्या होगा, नौ त्रि दोस्तों क्या होगा, सत्ताईस एक्स। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, हाँ नौ दोस्तों क्या होगा, नौ गुने तीन, नौ त्रि सत्ताईस एक्स प्लस दोस्तों क्या होगा, नौ पच्चे पैंतालीस, चार सौ पचास हो गया। ये सत्ताईस एक्स है, पैंतीस एक्स है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, जब ये घटेगा तो दोस्तों क्या होगा, एट एक्स, एट एक्स बराबर ये तीन सौ पचास माइनस में है, बराबर को उधर जाएगा प्लस में हो जाएगा, तीन सौ पचास चार सौ पचास क्या हो जाएगा, आठ सौ हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स बराबर दोस्तों क्या होगा, एक्स बराबर क्या होगा, सौ। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट समझिए, एक्स बराबर क्या आ गया, सौ। प्रश्न में हम लोगों से पूछ क्या रहा है, उस विद्यालय में लड़कों की संख्या कितनी है, बॉयज की संख्या किस रेशियो में है, फाइव एक्स है, तो पांच गुने एक्स का वैल्यू क्या है, सौ, पांच गुने सौ करेंगे तो क्या होगा, पांच सौ, पांच सौ आंसर होगा। किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगर इस विद्यालय में दोस्तों लड़कियों की संख्या पूछता तो क्या है, थ्री एक्स के है, तो थ्री गुने क्या करते सौ, यानी क्या हो जाता दोस्तों बताइएगा, तीन गुने सौ करेंगे तो तीन सौ। लड़कियों की संख्या पूछता तो तीन सौ, लेकिन हमें बताना है लड़कों की संख्या, तो इसलिए आंसर होगा क्या इसका दोस्तों, ये होगा, क्या होगा आंसर बताइए सभी स्टूडेंट, पांच सौ। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का ऑप्शन नंबर डी पांच सौ आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। हाँ, और गर्ल का पूछता तो क्या आंसर देते, तीन सौ देते। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट एकदम अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे, ठीक है। समझने का प्रयास करेंगे सभी समझ आएंगे। ध्यान दीजिए, आप सभी स्टूडेंट क्या करिए, समझने का प्रयास करिए, कोशिश करिए कि आप अपने आप से सॉल्व करें। ध्यान दीजिएगा, अब इतने जो क्वेश्चन हम आप लोगों को करा दिए हैं, ध्यान दीजिए जो क्वेश्चन करा दिए हैं, इन सभी प्रश्नों को क्या करना है, आप लोगों को प्रैक्टिस करना है अपने आप से, ठीक है, अपने आप से, ठीक है। बहुत अच्छे, वेरी गुड।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।
तो ये दोस्तों आपकी क्लास थ्री है। क्या है दोस्तों आपकी ये क्लास थ्री है, अच्छे से देखना है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। हाँ बहुत अच्छे। चलिए क्वेश्चन की ओर अब हम चलते हैं, ध्यान दीजिएगा, डायरेक्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, ध्यान दीजिएगा। हाँ क्वेश्चन दोस्तों इस टाइप के भी हमेशा एग्जाम में आते हैं, ज्यादा कुछ नहीं करना है, आसान तरीका हम आपको बताएंगे सॉल्व करने के लिए। प्रश्नों को बहुत ही अच्छे से देखने की जरूरत है। देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न पहले पढ़िए। देखिए पहला क्वेश्चन है, क्या कह रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। पहला क्वेश्चन थोड़ा सा हम बड़ा कर देते हैं ताकि आप लोगों को अच्छे से दिखे, ध्यान दीजिए। हाँ पहला क्वेश्चन देखिए कह रहा है, पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कह रहे हैं दस और तीस का तीसरा अनुपातिक ज्ञात करें। ध्यान दीजिएगा, अनुपात समानुपात में पहले हम आपको बेसिक कॉन्सेप्ट कराए थे, ठीक है। तो यहां पे समझिएगा आप सभी स्टूडेंट क्या बोल रहे हैं, दस और तीस का तीसरा अनुपातिक ज्ञात करें, तीसरा अनुपातिक क्या होगा। कहने का मतलब है दोस्तों ध्यान दीजिए, करना कैसे है, ऐसे प्रश्नों को कैसे सॉल्व करना है। ये दस हो गया, ठीक है, ये तीस हो गया अब तीसरा बोल रहा है इसका रेशियो क्या होगा, तो तीसरा मान लेंगे x, ठीक है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। तो आप इसको ओरल भी कर सकते हैं और इसको दोस्तों फॉर्मूले से भी कर सकते हैं। ध्यान दीजिए 10 से 30 हो रहा है मतलब तीन गुना, ठीक है, 10 तिहाई तीस, 30 से x मतलब यहाँ पे भी तीन गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा। लेकिन इसको अगर दोस्तों फॉर्मूले से करें, सही इसका जो तरीका होगा सॉल्व करने के लिए, ये तो तरीका है ही, ये तो तरीका है, लेकिन आप इसको ऐसे करेंगे टेन is to thirteen, ठीक है। फिर उसके बाद से दोस्तों समानुपाते, अब देखिए ये 30 बीच में कॉमन है ना, थर्टी is to x, ठीक है, समझने का प्रयास करिए। अब यहाँ पे ज्यादा कुछ नहीं करना है, ये टेन is to thirty है तो टेन बाई क्या होता है दोस्तों बताइएगा, टेन बाई थर्टी बराबर ये क्या है दोस्तों तीस बटा एक्स। ध्यान दीजिएगा तीस बटा क्या है दोस्तों एक्स। तो यहाँ पे गुना करेंगे, तिर्यक गुना करेंगे, ध्यान दीजिएगा, हाँ समझने का प्रयास करिए। तो तिर्यक गुना अगर ऐसे करते हैं तो ये क्या हो जाएगा टेन एक्स, टेन एक्स बराबर तीस गुने तीस क्या हो जाएगा, तीस गुने तीस ही लिख देते हैं, ठीक है, कुछ नहीं। अब देखिए x बराबर दोस्तों क्या होगा, तीस गुने तीस बटा का दस, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, तीस तिहाई नब्बे। तो x बराबर क्या आया दोस्तों बताइएगा, नब्बे आया। वैसे भी हम क्या कर रहे थे, दस तिहाई तीस, रेशियो क्या वन is to three, तो इधर भी वन is to three, यानी तीस तिहाई नब्बे। x बराबर क्या होगा दोस्तों, नब्बे होगा। अगर आप बेसिक फॉर्मूला लगाते हैं ये वाला तो ऐसे होगा। सीखिए पहले, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन दोस्तों हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। सभी स्टूडेंट अच्छे से समझने का प्रयास करिए। यहाँ पे दोस्तों क्या दिया है, यहाँ पे प्रश्न एक बार समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए, समझने का प्रयास करिए, अभी आपको सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे। दस और तीस का तीसरा अनुपातिक, तो तीसरा अनुपातिक हम मान लिए x, ठीक है। तो अब इसको लिखेंगे कैसे, टेन is to thirty, फिर थर्टी is to x, ठीक है। समझिए लिखने का जो सही तरीका है, आप चाहे तो इसको ओरल भी कर सकते थे। ओरल करने का क्या मतलब है, 10 से 30 हो रहा है यानी कि तीन गुना, वन is to three का है, फिर दोस्तों क्या करेंगे तीन गुना, तो तीस तिहाई क्या हो जाएगा नब्बे। तो आप यहीं पे बोल देते एक्स बराबर नब्बे, ठीक है। समझने का प्रयास करिए, आया ना? उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। समझने का प्रयास करिए। तृतीयानुपाती, मध्यानुपाती, प्रथम अनुपाती, चतुर्थ अनुपाती, इससे रिलेटेड दोस्तों क्वेश्चन आते हैं, तो सभी क्वेश्चन हम देखेंगे। पहले आप अच्छे से समझते हुए चलिए, ठीक है। हाँ आगे देखिएगा क्वेश्चन दूसरा देखिए, क्वेश्चन दूसरा देखिए, अभी पूरा क्लियर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर दूसरा है दोस्तों मध्यानुपाती। मध्यानुपाती क्या होता है दोस्तों, मध्य में जो होता है, बीच वाला, ठीक है। क्वेश्चन देखिए दूसरा है, 20 तथा 80 का मध्यानुपाती ज्ञात कीजिए। मध्यानुपाती मतलब दोस्तों ये 20 हो गया, मध्य में, मध्य में आप x मानेंगे, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद क्या है दोस्तों 80 है। अब चाहे तो आप यहां से भी आंसर दे सकते हैं, ठीक है, थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे आंसर दे सकते हैं। लेकिन ध्यान दीजिए करना क्या है आपको, आप बेसिक फॉर्मूला भी लगा सकते हैं। आप ऐसे देखिए 20 से x, x से अस्सी। अगर हम x की जगह पे 20 दुना के 40, 40 दुना के 80, 40 रखे तो क्या हो जाएगा, मध्यानुपाती आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको ऐसे नहीं करना, आप इसको ऐसे देखिए, 20 है अनुपात x, ठीक है, बीच में x है ना, कोई बात नहीं, ध्यान दीजिए। तो ये होगा x अनुपात अस्सी, तो इसको बटा में लिखिए, 20 बटा क्या है दोस्तों x बराबर x बटा क्या है दोस्तों 80, ठीक है। कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, x का गुना एक जगह और 20 और 80 का गुना एक जगह, तिर्यक गुणा करेंगे, समझने का प्रयास करिएगा। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ध्यान दीजिए, x गुने x क्या हो जाएगा, x स्क्वायर हो जाएगा, और 20 गुने 80 करेंगे तो 8 दूना के 16, ये 1600 हो जाएगा, और इधर क्या होगा, x स्क्वायर होगा, x गुने x x स्क्वायर होगा। समझिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है, तो इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, x स्क्वायर बराबर 1600। बात सही है, कुछ स्टूडेंट इधर x लिखने पे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो x बराबर दोस्तों क्या होगा, x बराबर क्या होगा, अंडर रूट सोलह सौ। अंडर रूट सोलह सौ का मतलब x बराबर किसका स्क्वायर है, 40 का स्क्वायर है, तो x बराबर क्या होगा, 40 होगा। x बराबर क्या होगा, 40, समझिएगा, यानी इसका मध्यानुपाती क्या होगा, 40 होगा। और यहां पे दोस्तों अभी ध्यान दीजिए, अभी हम आप लोगों को क्या बता रहे थे, अभी हम आप लोगों को बता रहे थे ये क्या है दोस्तों, 20 है और x है और 80 है। तो देखिए 20 दूना के 40 यानी कि 40 होगा, तो फिर 40 दूना के 80, यानी समझ रहे हैं वन इज टू टू, तो फिर वन इज टू टू, समझ रहे हैं। तो मध्यानुपाती क्या होगा, 40 होगा, ये आंसर हो जाएगा 40, ठीक है। आप चाहते तो दोस्तों यहीं से कर देते, थोड़ा सा दिमाग लगाते तो 20 दूना के 40, 40 दूना के 80। हाँ वेरी गुड, बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट सही है। हाँ सभी स्टूडेंट एकदम सही है, जितने भी स्टूडेंट का आंसर 40 आ रहा है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। हाँ मध्यानुपाती समझ में आ गया, बीच में एक्स मानना है, ठीक है। अगर दोस्तों कोई संख्या अलग टाइप का दे दे जो आपको लगे कटेगा नहीं, तो उसको आप इस फॉर्मेट में लिखेंगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस फॉर्मेट में भी लिखने का प्रयास करिए। बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ हाँ ध्यान दीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर तीसरा। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए तो क्वेश्चन नंबर तीसरा प्रथमानुपाती। क्वेश्चन क्या है दोस्तों, इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखना है। 20 तथा 40 का प्रथमानुपाती ज्ञात करें। प्रथमानुपाती मतलब प्रथम संख्या, तो प्रथम क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, अभी आंसर आप डायरेक्ट दे सकते हैं। प्रथम मानते हैं x और ये क्या है 20 और ये क्या है दोस्तों 40। प्रथमानुपाती पूछ रहा है ना, तो ये x, ठीक है। अब देखिए x की जगह आप क्या रख सकते हैं, देखिए 20 दुना के 40 दो हो रहा है, तो यानी कि 10 दुना के 20, 10 हो जाएगा। आप चाहें तो डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं, हाँ आप चाहें तो डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं।
हाँ एक बार सभी स्टूडेंट प्रश्न को समझिए, आंसर दीजिए, क्या हो जाएगा? दस दूना के बीस दूना के चालीस, दस होगा। लेकिन आप थोड़ा सा अपने आप से सॉल्व करने का प्रयास करिए, अभी समझ में आप लोगों को आएगा। हाँ ध्यान दीजिए, फॉर्मेट में कैसे लिखना है, एच इज टू ट्वेंटी, फिर दोस्तों ट्वेंटी इज टू फोर्टी, समझ रहे हैं? तो ये x बटा क्या हो जाएगा दोस्तों बीस, इधर क्या हो जाएगा बताइएगा, बीस बटा का चालीस। तो आप चाहे तो नीचे नीचे कटा सकते हैं, कटाना तो आप सभी स्टूडेंट जानते होंगे, तिर्यक गुणा इसमें नहीं करना है। बीस दूना के चालीस, दो दहा में बीस, तो x बराबर क्या आ गया दोस्तों, दस आ गया। x बराबर क्या आया, दस आया। तो प्रथमानुपाती बीस चालीस का क्या होगा, दस। वेरी गुड, एकदम सही। जितने भी स्टूडेंट का दस आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। आप यहाँ पे कर सकते थे दोस्तों, यहाँ पे से देखिए, यहाँ से क्या है दोस्तों, गुने क्या है, दो है, तो इधर भी क्या होगा, गुने दो, दो से भाग करेंगे तो ये आ जाएगा, दो से भाग करेंगे तो ये आ जाएगा, यानी x की जगह पे दस हो जाएगा। समझ रहे हैं ना? डायरेक्ट भी आंसर आप दे सकते हैं, या चाहे तो आप इस फॉर्मेट में लिख के आंसर दीजिए। हाँ उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। हाँ सभी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, एकदम सही। जितने भी स्टूडेंट का दस आंसर आ रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। हाँ चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, समझते हुए चलिए, समझते हुए चलिए, इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है। प्रथमानुपाती, मध्य अनुपाती, तृतीय अनुपाती, चतुर्थ अनुपाती, ध्यान दीजिए। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, चौथा समानुपातिक पूछ रहा है, ध्यान दीजिएगा, आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है। चौथा समानुपाती पूछा है। क्वेश्चन क्या है, संख्याओं बारह, सोलह, अठारह का चौथा समानुपातिक क्या है। तो इसको लिखने का फॉर्मेट दोस्तों क्या होगा, ध्यान दीजिए, बारह, सोलह, अठारह, उसके बाद से क्या होगा दोस्तों, एक्स। तो इसको लिखेंगे कैसे, यहां पे दो है, इस दो को एक साथ लिखेंगे, हाँ इस दो को एक साथ लिखेंगे यानी ट्वेल्व is to sixteen, ठीक है। फिर उसके बाद से दोस्तों एटीन इज टू एक्स, तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं बारह बटा सोलह बराबर अठारह बटा एक्स, ठीक है। यहां ऐसे कर सकते हैं, आप चाहें तो यहीं पे कटा सकते हैं, यहां पे नहीं कटाना है तो आप ऐसे कर सकते हैं, बारह एक्स बराबर क्या होगा, अठारह गुने सोलह, तो x बराबर क्या होगा दोस्तों, अठारह गुने सोलह बटा बारह। तो ज्यादा कुछ नहीं है, चार तीन बारह, चार चौको सोलह, तीन छह के अठारह, x बराबर क्या होगा, ट्वेंटी फोर, x बराबर क्या होगा, क्या आ रहा है आप लोगों का आंसर, ट्वेंटी टू, नहीं गलती हो रहा है कहीं पे, हाँ कहां पे गलती हो रहा है, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। एक बार प्रश्न को आप सभी स्टूडेंट पहले देखिए, 22 कैसे आ रहा है, एक बार सभी स्टूडेंट देखिए तो प्रश्न को 22 कैसे आएगा, एक बार ध्यान से देखिए सभी स्टूडेंट। मैक्सिमम स्टूडेंट 22 आंसर दे रहे हैं, किस आधार पे दे रहे हैं? 12 16 18, 12 16 18, 12 16 18 ही लिखे हैं, बारह बटा सोलह, अठारह बटे एक्स, ठीक है, तो ट्वेल्व एक्स बराबर एटीन टू सिक्सटीन, ठीक है, एक्स बराबर ये हो जाएगा, तो चार से कटाए, चार तीन बारह, चार चौको सोलह, तीन छह अठारह, छह चौको चौबीस, एक्स बराबर चौबीस आ रहा है। हाँ एक बार देखने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए, समझने का प्रयास करिए, क्या होगा आंसर बताइए। 24, हाँ 24 होगा। यही तो रूल ही जो है, रूल को ही अप्लाई कर रहे हैं। देखिए वन बाई थ्री, चार तीन बारह, वन बाई थ्री, तीन छह अठारह, तो अठारह में छह जोड़ेंगे चौबीस, चौबीस ही होगा। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए, हाँ चौबीस होगा। आप ऐसे फॉर्मूले पे लगा सकते हैं, नहीं पता है तो देखिए बारह का दोस्तों क्या हो रहा था, आगे कितना बढ़ा, वन बाई थ्री इसका प्लस में बढ़ रहा है, यानी कि बारह गुने एक बटा तीन, तो तीन चौको बारह, चार बढ़ के सोलह हो गया, ठीक है। अब देखिए अठारह का भी क्या होगा दोस्तों, एक बटा तीन, तो तीन छह के अठारह, ये छह बढ़ के क्या हो जाएगा, अठारह में छह जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, चौबीस होगा, चौबीस ही होगा, ठीक है। हाँ चौबीस सही है, जितने भी स्टूडेंट का आंसर चौबीस आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट सही है। 22 किस आधार पे दे रहे हैं, 22 नहीं होगा, 24 होगा। 24 जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट सही हैं, समझने का प्रयास करिए, तरीका सीखिए। हाँ चौथा समानुपातिक पूछा है, ये पहला दूसरा हो गया, तीसरा हो गया, ये चौथा, ठीक है। हाँ 24 जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ समझने का प्रयास करिए, हो सकता है आप लोगों में थोड़ी बहुत कंफ्यूजन हो जिस वजह से नहीं समझ पा रहे, लेकिन समझने का प्रयास करेंगे समझ जाएंगे। हाँ हाँ एकदम सही, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, कंफ्यूजन नहीं होगा, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। हाँ यहां पे कुछ स्टूडेंट ऐसे भी करते हैं, जोड़ते हैं बारह चार सोलह अठारह चार बीस, ऐसे नहीं होता है, ध्यान दीजिएगा, ऐसे नहीं होता है, जोड़ने का नहीं है, इसमें रेशियो देखना है, किस रेशियो में आगे बढ़ रहा है। यह अनुपात समानुपात का क्वेश्चन है, जोड़ना नहीं है इसमें, ठीक है। हाँ जोड़ना नहीं है। हम कहा किस क्वेश्चन में बता दिए कि जोड़ दीजिए, गुना के सेंस में बोल रहे हैं ना, रेशियो गुना के सेंस में, जोड़ना नहीं है, जोड़ के नहीं आंसर देना है। जो स्टूडेंट जोड़ के आंसर दे रहे हैं वो गलत है। हाँ समझिए, ट्वेंटी फोर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिए तो क्वेश्चन नंबर फाइव, ये देखिए क्वेश्चन ये है, इसका आंसर दीजिए तो देखते हैं कितने स्टूडेंट आंसर देते हैं। तीन चार, ध्यान दीजिए, और नौ का चौथा अनुपातिक ज्ञात करें। हाँ तीन चार और नौ का चौथा अनुपातिक, तो क्या होगा दोस्तों, तीन चार नौ और एक्स, ठीक है। तो अब इसका आंसर कैसे देंगे, इसको लिख सकते हैं थ्री इज टू फोर, उसके बाद से दोस्तों नाइन इज टू एक्स, तो ये थ्री बाई फोर बराबर नाइन बाई एक्स, यही होगा। तो इधर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, थ्री एक्स बराबर नौ चौको छत्तीस कर सकते हैं या चार गुने नौ कर लीजिए। तो x बराबर क्या होगा दोस्तों, चार गुने नौ और बटा का तीन, तीन तिरी के नौ, चार तीन बारह। इसका आंसर दीजिए बारह। वेरी गुड, समझिए। हाँ समझने का प्रयास करिए आप सभी स्टूडेंट, समझने का प्रयास करिए, समझ में आ जाएगा। हाँ बारह आ रहा है इसका आंसर, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, वेरी गुड, एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही हैं, जितने भी स्टूडेंट का बारह आंसर आ रहा है। हाँ बहुत अच्छे, एकदम सही, समझने का प्रयास करिए, सारे क्वेश्चन समझ जाएंगे। बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट का बारह आंसर आया, ठीक है। हाँ ये वाला रूल लगाइए, कंफ्यूजन हो रहा है, जोड़ रहे हैं घटा रहे हैं जो स्टूडेंट, ये वाला रूल लगाइए जो ये हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। हाँ ये वाला लगाइए, कंफ्यूजन नहीं रहेगा, डायरेक्ट आंसर आएगा, सही आंसर आएगा। वेरी गुड, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स। हाँ ये देखिए, इसमें क्या है, तृतीय अनुपाती है और एक्स दे दिया है। क्या कर दिया है, तृतीय अनुपाती है और एक्स दे दिया है। कहने का मतलब प्रश्न वही है, यदि फाइव इज टू नाइन, उसके बाद से लिखा है x is to twenty seven, यानी पांच अनुपाते नौ समानुपाते एक्स अनुपाते सत्ताईस है, तो एक्स बराबर होगा। कुछ नहीं करना है, सेम फॉर्मेट में लिखा है, तो इसे आप लिखेंगे फाइव बाई क्या दोस्तों नाइन बराबर क्या लिखेंगे x by x by twenty seven.
तो आप चाहें तो यहीं पे डायरेक्ट कटा सकते हैं, नीचे नीचे कट जाता है ना, क्योंकि ये गुने में चला जाता है। तो नौ तिरी सत्ताईस, तीन पचे पंद्रह, तो x बराबर क्या होगा, ये पंद्रह बराबर x होगा, या आप कह लीजिए x बराबर क्या, पंद्रह। हाँ समझिएगा। हाँ आप चाहते तो ऐसे भी देखते सकते थे, पांच तिहाई पंद्रह, नौ तिरी सत्ताईस, ठीक है। हाँ बात वही है, बात वही है, समझिए आप सभी स्टूडेंट, बात वही है, पांच तिहाई पंद्रह, नौ तिरी सत्ताईस, समझिए। जितने भी स्टूडेंट का पंद्रह आंसर आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट सही हैं, सभी स्टूडेंट सही हैं, एकदम सही। हाँ एकदम सही, बहुत अच्छे, पंद्रह सभी स्टूडेंट। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। हाँ उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे, प्रश्न समझ में आ रहा है आप सभी स्टूडेंट को, सबका आंसर आ रहा है, ठीक है। कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट आंसर देना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अच्छे से देखिए सभी स्टूडेंट, समझने का प्रयास करिए, समझ में सारे क्वेश्चन आएंगे, बस आप लोगों की तरफ से प्रयास होना चाहिए कि हाँ सीखना है, समझना है। क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर सेवन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन कह रहा है सूरज अपनी आय का कुछ भाग खर्च करता है तथा शेष भाग बचाता है, उसके व्यय तथा बचत का अनुपात सिक्स is to one है। यदि सूरज की आय बयालीस हजार रुपए है तो उसका व्यय रुपए में क्या होगा? ध्यान दीजिएगा, यहां पे क्या दिया हुआ है दोस्तों, व्यय, व्यय मतलब खर्च, और बचत का रेशियो दिया हुआ है, यानी खर्च किया छह के रेशियो में, बचाया एक के रेशियो में, तो उसका दोस्तों इनकम, ध्यान दीजिएगा, इनकम क्या, आय क्या होगा दोस्तों, आय बराबर क्या होता है दोस्तों, आय बराबर व्यय प्लस खर्च, यही तो होता है। तो इसको हम आप ऐसे लिख सकते हैं दोस्तों, ज्यादा कुछ नहीं करना है, यहां पे लिखिए आय, और ये आपका हो गया दोस्तों व्यय, और उसके बाद से क्या होगा दोस्तों, बचत, क्या होगा, बचत। ध्यान दीजिए, कुछ नहीं करना है। किसका रेशियो दिया है दोस्तों, व्यय तथा बचत का सिक्स is to one, व्यय तथा बचत का क्या है, सिक्स is to one है, यानी छह रुपए खर्च किया, एक रुपए बचाया, तो इनकम क्या होगा, छह एक सात होगा। इतना तो समझ में आप सभी को आ रहा होगा। हाँ इनकम सात है तो छह रुपए खर्च कर दिया तो बचेगा क्या, एक रुपए। हाँ हाँ सेवन सिक्स वन, ठीक है, इतना समझ में आ गया। अब ज्यादा कुछ नहीं करना है। यहां पे क्या कह रहा है, सूरज की आय बयालीस हजार है, तो आय दोस्तों किस रेशियो में है, सात रेशियो में है ना, तो हम बोल सकते हैं दोस्तों सात रेशियो बराबर क्या, बयालीस हजार। ध्यान दीजिएगा, तो एक रेशियो बराबर दोस्तों क्या होगा, बयालीस हजार बटा का सात, तो सात छक्के बयालीस, एक रेशियो बराबर क्या हो जाएगा, छह हजार होगा। हाँ, तो पूछ क्या रहा है, उसका व्यय रुपए में क्या है, छह रेशियो में है ना, एक रेशियो बराबर छह हजार, तो छह रेशियो बराबर छह गुने छह हजार मतलब छत्तीस हजार ये हो जाएगा। अगर उसका इनकम पूछे तो दोस्तों क्या बताएंगे, ध्यान दीजिएगा, एक रेशियो बराबर छह हजार तो सात रेशियो बराबर सात गुने छह हजार। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, बयालीस हजार, ध्यान दीजिए क्या हो जाएगा, बयालीस हजार। अगर बचत पूछे तो क्या बताएंगे, एक गुने छह हजार, एक रेशियो का वैल्यू ही छह हजार दिया, आप डायरेक्ट लिख सकते थे छह हजार। देखिए बयालीस हजार इनकम है, छत्तीस हजार खर्च कर दिया, बचा कितना, छह हजार। वेरी गुड। तो इसमें पूछ क्या रहा था दोस्तों, इसमें पूछा क्या है, ध्यान दीजिएगा। हाँ, सूरज की आय बयालीस हजार है तो सात रेशियो बराबर बयालीस हजार तो आया ही है, तो इसमें कुछ करना ही नहीं था, ये तो डायरेक्ट था, इसमें एक रेशियो नहीं लाना था, ये आपका डायरेक्ट था, ये डायरेक्ट था, ये दिया हुआ है। हाँ, इसी के इसी से हम क्या किए, सब लाए। ठीक है, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। जितने भी स्टूडेंट का ऑप्शन नंबर बी यानी छत्तीस हजार आया है व्यय, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, क्या आंसर होगा, छत्तीस हजार। हाँ वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का छत्तीस हजार आया है आप सभी स्टूडेंट सही है। अगर बचत पूछता तो क्या बोलते, छह हजार। ठीक है, बचत पूछता तो क्या बोलते, छह हजार। हाँ, सात कहां से आया, हाँ सात कहां से आया पूछने वाली बात है। देखिए व्यय और बचत यानी खर्च और बचत का रेशियो छह और सात। मान लीजिए दोस्तों आपके पास, ध्यान दीजिए, आपके पास सात रुपए है, ठीक है, आप छह रुपए खर्च कर दिए, बचा कितना, एक रुपए। यानी आप दोस्तों ध्यान दीजिए, आपके पास ये क्लियर नहीं है, आप छह रुपए खर्च कर रहे हैं और एक रुपए बच गया, तो आपके पास कितने रुपए थे, सात रुपए। कैसे पता, खर्च और बचत को जोड़ के आप टोटल रुपए निकाल सकते हैं। आप मार्केट में गए, ठीक है, अस्सी रुपए का सामान लिए, बीस रुपए बच गया, तो आपके पास कितना रुपए था, सौ रुपए। कैसे पता, यानी कि खर्च और बचत को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, इनकम ही तो आएगा। आपके पास कितना रुपए हो, मान लीजिए आपके पास कुछ भी रुपए है, ठीक है, वो कितना रुपए है, अभी देखिए कैसे आएगा। आपने 600 खर्च कर दिया और 400 बचा लिया, तो आपके पास कितने रुपए थे, एक हजार रुपए। कैसे पता, इन दोनों को जोड़ेंगे तो आय आ जाएगा। समझिए, समझ में आएगा।
ध्यान दीजिए, छह और सात यानी कि खर्च और बचत जोड़ेंगे तो इनकम होगा। बस यही समझ गए होंगे सभी स्टूडेंट। हाँ, यही सात है, इसमें से सात नहीं आया है। व्यय और बचत का रेशियो दिया है तो आय का रेशियो क्या होगा, सात होगा। बहुत अच्छे, समझने का सभी स्टूडेंट प्रयास करिए, सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे, थोड़ा सा दिमाग लगाना है। हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। चलिए उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Question number eight. Question number eight भी काफी इंपॉर्टेंट है, पढ़िए एक बार आप सभी स्टूडेंट। क्वेश्चन नंबर एट है, अमन तथा वीर की वार्षिक आय थ्री टू टू के अनुपात में है, जबकि उनका खर्च फाइव टू थ्री के अनुपात में है। तदनुसार यदि उनमें प्रत्येक की वर्ष के अंत में बचत एक हजार रुपए हो तो अमन की वार्षिक आय कितनी होगी। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे अमन और वीर की वार्षिक आय का अनुपात थ्री टू टू दिया है और उनके खर्च का अनुपात क्या दिया है दोस्तों, फाइव टू थ्री दिया है, समझिएगा। और उनमें से बोल रहा है प्रत्येक की वर्ष के अंत में एक हजार रुपए की बचत हो तो अमन की वार्षिक आय। ध्यान दीजिए, जब ऐसे प्रश्न आए तो आप बिना एक्स माने भी सॉल्व कर सकते हैं, बिना वाई माने भी सॉल्व कर सकते हैं। कैसे करना है हम आपको बता रहे हैं, और किस क्वेश्चन में आपको एक्स वाई मानना है ये भी हम आपको बताएंगे। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्या दिया है दोस्तों, उनकी अमन तथा वीर की वार्षिक आय, इनकम का रेशियो है, कौन कौन है, एक अमन है एक वीर है। इनकम का रेशियो दोस्तों दिया हुआ है, क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, इनकम का रेशियो क्या है समझने का प्रयास करिए, थ्री is to to है, थ्री is to to है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ खर्च का है, यहाँ पे हम आय व्यय लिख देते हैं ताकि आप सभी स्टूडेंट समझे। आय का रेशियो है, समझिएगा। उसके बाद से दोस्तों क्या है, खर्च का रेशियो है। खर्च का रेशियो क्या है दोस्तों, फाइव is to three है। यहां पे देखिए थोड़ा सा रेशियो बढ़ाना आप सीखिए। देखिए इनकम अमन की क्या है, आय क्या है तीन के रेशियो में, खर्च क्या है पांच के रेशियो में। क्या संभव है? नहीं है। तो आप क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, आप क्या करेंगे, इनकम को थोड़ा सा बड़ा करेंगे। अगर हम गुने दो कर दे और इधर भी गुने दो कर दे तो ये तीन दुना के छह और दो दुना के चार के रेशियो में हो जाएगा। सीखिए सभी स्टूडेंट, ये तरीका सीखिए, ये बहुत अच्छा तरीका है, ठीक है। अगर छह के रेशियो में कमा रहा है और पांच के रेशियो में खर्च कर रहा है तो समझ में आ रहा है, तो बचेगा एक हजार, समझ रहे हैं। चार के रेशियो में कमा रहा है, तीन के रेशियो में खर्च कर रहा है। ये सिक्स is to four को अगर आप कटा देंगे, दो तीन छह, दो दुना के चार, three is to three is to two के रेशियो में ही है, थ्री is to to के रेशियो में है, समझ रहे हैं। तो ज्यादा कुछ नहीं करना है दोस्तों। अगर इसकी इनकम छह के रेशियो में है और पांच के रेशियो में खर्च कर रहा है तो बचाया कितना, एक।
बचत का दोस्तों रेशियो क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा। हाँ, बचत का रेशियो यहां पे सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। जो बचत का रेशियो है, यहां से छह में से पांच जा एक, और इधर से दोस्तों चार में से तीन जा एक, एक एक के रेशियो में ये क्या कर रहे हैं, बचा रहे हैं। देखिए दोनों तरफ क्या हो रहा है, एक हो रहा है। अब देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, और वर्ष के अंत में कितना बचा रहे हैं, एक, एक हजार। तो एक रेशियो बराबर दोस्तों क्या है, एक हजार है। पूछ क्या रहा है दोस्तों, अमन की वार्षिक आय। तो वार्षिक आय किस रेशियो में है, छह के रेशियो में। ध्यान दीजिएगा, तीन के रेशियो में नहीं, इसको हम रेशियो बढ़ाए छह और खर्च इतना ही रहा, समझिएगा। तो छह रेशियो बराबर दोस्तों क्या होगा, एक हजार गुने छह, यानी कह सकते हैं छह गुने एक हजार, छह हजार। डायरेक्ट आंसर दीजिए, छह हजार आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी सही हो जाएगा। जितने भी स्टूडेंट का ऑप्शन नंबर बी आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। जितने भी स्टूडेंट का ऑप्शन नंबर क्या आया है, ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी आया है। वेरी गुड। हाँ, समझ में आ रहा है आप सभी स्टूडेंट को? हाँ, ये दो गुना क्यों किए, कुछ स्टूडेंट का पूछना है, ठीक है। हाँ, ध्यान दीजिए, यहां हम दो गुना क्यों किए, ध्यान दीजिए, कुछ नहीं समझाते हैं एक बार और, जब तक नहीं समझ में आएगा तब तक पूछ सकते हैं, ठीक है। ध्यान दीजिए, यहां पे आय था और क्या था दोस्तों, व्यय था, ठीक है, यही था ना। यहां पे खर्च, व्यय मतलब होता है खर्च, आय और खर्च का रेशियो है। खर्च का रेशियो क्या है, फाइव is to three. अगर दोस्तों कोई तीन के रेशियो में कमा रहा है, पांच के रेशियो में खर्च कर सकता है। अगर आप तीन रुपए कमा रहे हैं, पांच रुपए खर्च कर सकते हैं और उसके बाद एक हजार रुपए बचा सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, हो सकता है नहीं। तो हम क्या किए, इनकम का है ना, इसको मल्टीप्लाई किए दो से, इधर भी मल्टीप्लाई किए दो से। अगर ये छह के रेशियो में कमा रहा है और ये चार के रेशियो में कमा रहा है तो बचत हो जाएगा, क्योंकि छह के रेशियो में कमा रहा है, पांच के रेशियो में खर्च करेगा तो बचत क्या होगा, एक का रेशियो होगा। सभी स्टूडेंट समझिए। तो छह में से पांच घटाएंगे एक, चार में से दोस्तों तीन घटाएंगे एक, दोनों तरफ सेम होता है, ध्यान दीजिएगा, तभी ये रूल अप्लाई करेंगे, वरना एक्स और वाई मान के करेंगे। सीखिए पहले। तो एक रेशियो के तरफ दोनों तरफ बचत हो रहा है और दोनों क्या कर रहे हैं, बचत क्या कर रहे हैं, एक हजार ही बचत कर रहे हैं। तो क्या होगा दोस्तों, एक रेशियो बराबर एक हजार। पूछा क्या है, अमन की, ध्यान दीजिए अमन क्या है, तो अमन की इनकम क्या है, छह के रेशियो में, तो छह रेशियो बराबर छह हजार। हाँ, गुना दो इसलिए किए ताकि खर्च से बड़ा हो सके आय। हाँ, तभी तो बचत होगा, बचत कर रहे हैं इसलिए खर्च से बड़ा करने के लिए दो गुना किए। हाँ, अगर नहीं बड़ा होता तो तीन गुना भी करते। हाँ, नहीं बड़ा होता तो तीन गुना करते, बस पास में आपको लाना था, समझिए।
हाँ सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए, अच्छे से समझिए। समझ में आ गया, इसलिए बड़ा किए हैं। हाँ बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट समझ गए हैं। चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में चलेंगे, सभी समझ में आ जाएगा आप सबको, सारे क्वेश्चन समझ में आ जाएंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। ये देखिए यहां पे देखिए, यहां पे वो रूल जो पीछे वाला है अप्लाई नहीं करेगा, तो क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा। यस तथा टी की आय थ्री इस टू फोर के अनुपात में है तथा उनके व्यय, ध्यान दीजिएगा, वन इस टू वन के अनुपात में है। यदि यस चार हजार रुपए बचाता है तथा टी बाईस हजार रुपए बचाता है तो यस की आय रुपए में क्या है। यहां पे दोस्तों जो बचत है, ध्यान दीजिए, जो बचत है वो अलग अलग है, अलग अलग है तो आप उससे नहीं सॉल्व करेंगे, ध्यान दीजिएगा। आप क्या करेंगे, उससे सॉल्व नहीं करेंगे। देखिए यहां पे यस की क्या है दोस्तों, बचत चार हजार है और टी की बचत क्या है, बाईस हजार है, तो आप वैसे सॉल्व नहीं करेंगे। तो यस की इनकम मानेंगे दोस्तों थ्री एक्स है, ध्यान दीजिएगा, और टी की आय क्या है दोस्तों, फोर एक्स है, और व्यय मतलब खर्च का रेशियो क्या है, ये वन वाई, वाई मान लीजिए, ये भी वन वाई, वाई मान लीजिए, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, अगर हम क्या करें, ध्यान दीजिए, अगर एस के आय में से उसका व्यय घटा दे तो बचत क्या आएगा, आएगा ना चार हजार। ध्यान दीजिए, तो हम यस का निकाल रहे हैं, यस की आय क्या है दोस्तों, थ्री एक्स, खर्च क्या है वाई, यानी कि थ्री एक्स माइनस वाई बराबर क्या होगा दोस्तों, अठारह हजार। ये अठारह हजार ही तो, सॉरी चार हजार बचा रहा है। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, क्या बचा रहा है, चार हजार। ध्यान दीजिए, ये चार हजार हो गया। उसके बाद से दोस्तों टी की क्या है, टी की इनकम फोर एक्स है, फोर एक्स माइनस वाई, इसकी बचत क्या हो रही है दोस्तों बताइएगा, बाईस हजार। अब यहां पे आप सभी स्टूडेंट सीखेंगे, थोड़ा सा देखेंगे, ये थ्री एक्स इनकम है, वाई खर्च है, हाँ, तो थ्री एक्स में से वाई घटाएंगे तो क्या होगा, आय में से दोस्तों व्यय घटाएंगे तो क्या होगा, बचत, और यही बचत इसकी चार हजार है और टी की बचत क्या है, बाईस हजार है। यहाँ पे दो समीकरण बन रहे हैं, ठीक है, समीकरण वन समीकरण टू, ध्यान दीजिए, ये यहाँ पे इक्वेशन बना समीकरण वन और ये आपका हो गया दोस्तों समीकरण टू। ध्यान दीजिएगा, अगर हम दोस्तों समीकरण टू में से समीकरण वन घटा ले, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, फोर एक्स में से थ्री एक्स चला जाएगा, एक्स हो जाएगा। आप ऊपर नीचे करके माइनस भी कर सकते हैं, या बोले तो हम कर दे, ध्यान दीजिए ज्यादा कुछ नहीं करना है। अगर हम इसको ऐसे कर दे, टू समीकरण दूसरा लिख दे, फोर एक्स माइनस वाई बराबर क्या है, बाईस हजार। क्या है दोस्तों, बाईस हजार है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद पहला समीकरण क्या है, थ्री एक्स माइनस क्या है दोस्तों, वाई बराबर क्या है दोस्तों, चार हजार है।
क्या है? चार हजार है। तो क्या करना है? घटाना है। तो ये माइनस हो जाएगा, जब माइनस में करते हैं प्लस माइनस माइनस माइनस, ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा, तो ये प्लस वाई और माइनस वाई कैंसिल हो जाएगा। फोर एक्स में से थ्री एक्स जाएगा तो क्या होगा? एक्स होगा। और एक्स बराबर दोस्तों बाईस हजार में से चार हजार चला जाएगा तो क्या हो जाएगा? अठारह हजार होगा। तो एक्स बराबर क्या आया दोस्तों बताइए, तो एक्स बराबर क्या आया? अठारह हजार आया। हम लोगों से पूछा क्या था दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, ये दोस्तों क्या था? थ्री एक्स और फोर एक्स, ये आय था, ध्यान दीजिएगा, ये आपका आय, ठीक है, आय माइनस क्या किए हैं दोस्तों? व्यय, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, आय माइनस व्यय, और ये क्या था दोस्तों? आपका बचत था। हाँ, यहाँ पे लिख भी दे रहे हैं ताकि आप सभी स्टूडेंट समझ सके। क्या पूछ रहा है? यस की आय, तो यस की आय थ्री एक्स में है, ध्यान दीजिएगा, यस की जो आय है दोस्तों क्या है? यस की जो आय है क्या है? थ्री एक्स है, थ्री एक्स ही है ना, ध्यान देने का प्रयास करिए, थ्री एक्स है। तो क्या होगा दोस्तों, तीन गुने एक्स की जगह पे क्या आया? अठारह हजार आ गया, तो अठारह तिहाई चौवन हजार। हाँ, very good, option number B. जितने भी स्टूडेंट कह रहा है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, चौवन हजार होगा। अगर दोस्तों यही पूछता, ध्यान दीजिए, अभी हम आपको प्रूफ भी कर देते हैं, हाँ अभी हम यहाँ पे क्वेश्चन को प्रूफ भी कर देंगे। अगर पूछता दोस्तों किसकी, टी की आय, ध्यान दीजिए, तो टी की आय दोस्तों क्या है? फोर एक्स है। तो चार गुने क्या करते, चार गुने क्या करते? अठारह हजार, तो अठारह चौक दोस्तों क्या होता? बहत्तर हजार। अब यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट देख सकते हैं, अब चाहे तो आप व्यय भी ला सकते हैं। यहाँ पे क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, यहाँ पे देखिए, यहां से आपका आंसर तो यहीं पे आ गया है। आगे थोड़ा सा स्टेप देखिए, x बराबर क्या है? अठारह हजार है, ठीक है, तो x की जगह अठारह हजार रखेंगे तो अठारह तिहाई चौवन हजार हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे आप देखिए, थ्री गुणे कितना हो जाएगा दोस्तों? अठारह हजार, समीकरण पहला लिख रहे हैं, ठीक है, माइनस क्या है? Y बराबर क्या है दोस्तों? चार हजार है। ये देखिएगा चार हजार है, तो ये क्या हो जाएगा, समझने का आप सभी स्टूडेंट पढ़े प्रयास करिए, ये हो जाएगा आपका चौवन हजार, ठीक है, माइनस वाई बराबर क्या होगा दोस्तों आपका चार हजार। तो माइनस वाई है बराबर उधर जाएगा प्लस में, चार हजार प्लस में, इधर आएगा माइनस में, तो वाई बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, वाई बराबर हो जाएगा पचास हजार। वाई बराबर क्या होगा? पचास हजार। तो वाई की वैल्यू आप ला सकते हैं। अब देखिए चौवन हजार में से पचास हजार खर्च कर दिया, बचा कितना? चार हजार। समझ में आ रहा है? ये अठारह चौक बहत्तर हजार में से पचास हजार वाई खर्च कर देगा, बचेगा कितना? बाईस हजार। समझ रहे हैं ना? पूरा क्लियर करिए, अच्छे से समझिए, पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर करिए।
हाँ समझिएगा, अच्छे से समझिए। वाई क्या आ गया, खर्च क्या आ गया है दोस्तों, खर्च आ गया है दोनों का वन इज टू वन के रेशियो में है, बराबर रेशियो में दोनों का वाई माने थे पचास हजार खर्च है, तो पचास हजार इसमें से घटा लेंगे तो क्या हो जाएगा, हाँ एकदम सही, वेरी गुड। पचास हजार घटाएंगे तो चार हजार हो जाएगा, बहत्तर हजार में से पचास हजार बाईस हजार। समझ में आप सभी स्टूडेंट को आ गया होगा, एक बार बताइए तो समझ में आया कि नहीं? हाँ चौवन हजार हो जाएगा, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है चौवन हजार, ध्यान दीजिएगा आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, क्योंकि यस का इनकम ही पूछा था, आय थ्री एक्स में आए। हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, अच्छे से समझिए, ये कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। ये जब कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा आने वाले टाइम में कैसा वो भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, आप तुरंत सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। बस आपको ये पता होना चाहिए आय व्यय बचत, आय में से व्यय मतलब टोटल जो आपकी इनकम है, इनकम में से आप क्या कर सकते हैं, खर्च को घटा देंगे तो जो बचा होगा वो बचत हो जाएगा, यही तो होता है। चलिए बहुत अच्छे, वेरी गुड। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे, नोट जरूर करिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। हाँ क्वेश्चन नंबर दस देखिए, काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखिएगा सभी स्टूडेंट, सिंपल तरीका बताएंगे। क्वेश्चन है ए तथा बी की मासिक आय क्रमशः बारह हजार तथा आठ हजार रुपए है, उनके मासिक व्यय का अनुपात फाइव is to three है। ध्यान दीजिए, वे प्रति माह समान राशि बचाते हैं, जो बचत होता है वो बराबर होता है। बोल रहे तो उनमें से प्रत्येक प्रति माह कितनी राशि बचाता है, क्या बोल रहे हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। तो उनमें से प्रति माह वे कितनी रुपए बचाते हैं, बराबर राशि बचाते हैं, कुछ नहीं करना है। ध्यान दीजिए यहां पे आप सभी स्टूडेंट समझिए, यहां पे जो इनका व्यय का रेशियो है क्या है दोस्तों, फाइव एक्स और थ्री एक्स है, यही तो है। ध्यान दीजिएगा, ये क्या है, फाइव एक्स है, ये क्या है दोस्तों, थ्री एक्स है, यही है ना। अब देखिए आय क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए, आय बारह हजार है, ध्यान दीजिएगा, ए और बी दो लोग हैं, ध्यान दीजिएगा, यहां पे ए और बी है, तो यानी कि ये बारह हजार में से दोस्तों ध्यान दीजिएगा, बारह हजार में से दोस्तों ये फाइव एक्स खर्च कर देगा, तो जो बचेगा वो किसके बराबर होगा दोस्तों, इसके भी बचत, यानी आठ हजार में से ये, ध्यान दीजिएगा, आठ हजार में से ये थ्री एक्स खर्च कर देगा, तो दोनों का क्या होगा, बचत बराबर होगा। ध्यान दीजिएगा, यहां पे आप सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए, ध्यान दीजिए, यहां पे ए का क्या है दोस्तों, ये इनकम है, और ये क्या है दोस्तों, उसका खर्च है, बचत बराबर हो गया जितना आया, और इसके इनकम में से इसका खर्च घटाएंगे बचत, दोनों का यहां पे बोल रहे हैं समान राशि बचाते हैं, और ये बी का है, समझ रहे हैं ना, ये क्या है दोस्तों, बी का है। समझिए, अच्छे से समझने का प्रयास करिए। ए के इनकम में से दोस्तों क्या कर रहे हैं, व्यय खर्च घटा रहे हैं तो बचत यहाँ पे आएगा, फिर बी के इनकम में से उसका खर्च घटा रहे हैं बचत आएगा, और दोनों क्या है, बराबर है, बराबर बचाते हैं। तो कुछ नहीं करना है, यहां तक आप समझ गए हैं तो आप अच्छे से समझ सकते हैं। ये आठ हजार है, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, यहां पे लिख सकते हैं बारह हजार माइनस आठ हजार बराबर क्या, माइनस थ्री एक्स, ये माइनस में उधर जाएगा तो प्लस फाइव एक्स, यही होगा। ये क्या हो जाएगा, आठ हजार घट जाएगा बारह हजार में से चार हजार, ये फाइव एक्स में से थ्री एक्स जाएगा टू एक्स, टू एक्स बराबर चार हजार, तो एक्स बराबर क्या होगा, एक्स बराबर क्या होगा, चार हजार बटा का दो। ऐसे भी कर सकते हैं, टू एक्स है तो यहीं पे किए हैं टू एक्स बराबर एक्स इधर ला दिए। बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं यहाँ पे भी, ध्यान दीजिए कुछ नहीं करना है। चार हजार, ध्यान दीजिए चार हजार बटा का क्या होगा दो, बराबर उधर क्या होगा एक्स, दो दूना के चार, दो हजार, एक्स बराबर दो हजार आया। चाहे आप ऐसे भी लिखिए एक्स बराबर दो हजार। कितना रुपए दोस्तों प्रति माह वह कितनी राशि बचाते हैं, दो हजार बचाते हैं। एक्स बराबर दो हजार आ गया, समझिएगा। अब देखिए ज्यादा कुछ आपको नहीं करना है, ये खर्च का अनुपात था ना, तो ये पांच दुना के क्या हो जाएगा दोस्तों, दस हजार खर्च, और ये दो तिहाई छह हजार खर्च। ये दस हजार जब खर्च करेगा तो बचेगा कितना, दो हजार, और ये जब दोस्तों छह हजार खर्च करेगा तो बचेगा कितना, दो हजार। कंफर्म करिए एकदम अच्छे से। हाँ, यहाँ पे फाइव एक्स बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, दस हजार, थ्री एक्स बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा, दो तिहाई छह हजार। तो बारह हजार में से दस हजार माइनस करेंगे तो बचेगा क्या, दो हजार। आठ हजार में से छह हजार माइनस करेंगे तो बचेगा क्या, दो हजार। समान राशि बचाते हैं बोल रहा था, तो बचत यही तो हो रहा है दो हजार। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का दो हजार यानी ऑप्शन नंबर ए आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ एकदम सही, सभी स्टूडेंट एकदम सही, बहुत अच्छे। आप चाहते तो इसको दोस्तों ऑप्शन से भी सॉल्व कर सकते थे। बचत दो हजार की है, ध्यान दीजिएगा। हाँ तो दो पच्चे दस और दो तिहाई छह। आप देखते हैं इसकी खर्च क्या हो रही है दोस्तों, दस हजार, इसकी छह हजार, तो बचाएगा क्या, दो दो हजार। ठीक है, ऑप्शन से ना समझिए, ये सिंपल तरीका है, पहले आप यही देखिए। ये देखिए, अभी हम आपको जब प्रैक्टिस कराएंगे तो प्रश्नों को ऑप्शन से भी सॉल्व करने का तरीका बताएंगे। ठीक है, हाँ क्या होगा आंसर बताइए, दो हजार, एक्स बराबर दो हजार। वेरी गुड, ये क्या बच रहे हैं, समान राशि, तो कितने बचाते हैं, एक्स बराबर दो हजार की बचत। वेरी गुड, जितने भी, हाँ जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, बहुत अच्छे। हाँ हाँ बहुत अच्छे, हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है।
आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं, जितने भी स्टूडेंट का आंसर आया है 2000। हाँ, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, वेरी गुड। हाँ, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा सभी स्टूडेंट। हाँ हाँ, सभी स्टूडेंट अगला क्वेश्चन देखिएगा। हाँ, इधर उधर की बातें नहीं करना है, अभी क्या करना है आप लोग को क्वेश्चन देखना है, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 काफी इंपॉर्टेंट है। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखने की जरूरत है क्योंकि ऐसे क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। अच्छे से देखिए। हाँ, क्वेश्चन है, एक थैले में 20 रुपए, 10 रुपए तथा 5 रुपए के note three is to four is to five के अनुपात में है। यदि थैले में कुल धन एक हजार रुपए हो तो 5 रुपए के नोटों की संख्या कितनी है? ध्यान दीजिए, अब यहां पे आप लोगों को समझना है क्या बोल रहा है दोस्तों। क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन ये कह रहा है एक थैले में 20 रुपए, 10 रुपए तथा 5 रुपए के note three is to four is to five के अनुपात में है। यदि थैले में कुल धन क्या है दोस्तों एक हजार रुपए है तो 5 रुपए के नोटों की संख्या कितनी है? ज्यादा कुछ आपको इसमें करने की जरूरत नहीं है। क्या क्या है दोस्तों ध्यान दीजिएगा। 20 रुपए, ध्यान दीजिए 20 रुपए क्या दोस्तों, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, 20 रुपए और कितना दोस्तों 10 रुपए, ध्यान दीजिए 10 रुपए और क्या है दोस्तों 5 रुपए के नोट है। कितने के? 5 रुपए के नोट है। और note three is to four is to five के अनुपात में इनका दोस्तों जो संख्या है, ध्यान दीजिएगा, जो संख्या है किस अनुपात में है दोस्तों, ध्यान दीजिए 3 यानी 20 का 3 के रेशियो में है। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए, यानी कि 3x के रेशियो में है, समझिएगा 3x मानेंगे ये दोस्तों क्या हो जाएगा 4x है, क्योंकि अनुपात है दोस्तों, एग्जैक्ट नहीं बोल रहे, 3 है 4 है 5 नहीं, ये 3x है 4x है और 5 वाला दोस्तों क्या है 5x है। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। तो जो कुल धन होगा दोस्तों वो क्या होगा, यानी कुल धन क्या होगा, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। हाँ, कुल धन अच्छे से देखिएगा, तो ये देखिए 20 रुपए का 3x में है तो 20 तिहाई साठ एक्स, क्या होगा दोस्तों साठ एक्स प्लस ये देखिए 10 का चार एक्स में है तो 10 चौक को चालीस एक्स। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। फिर पांच बचे पच्चीस एक्स प्लस क्या होगा पच्चीस एक्स, दिख रहा होगा, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट को यहां तक, ठीक है, समझने का प्रयास करिए। यहां पे लिख देते हैं अच्छे से, देखिए ये क्या हो गया दोस्तों, बीस तिहाई साठ एक्स प्लस दस चौको चालीस एक्स प्लस पांच पचे पच्चीस एक्स, यहां तक तो दिख रहा होगा। कुल धन साठ चालीस सौ एक सौ पच्चीस एक्स, क्या है? एक सौ पच्चीस एक्स के रेशियो में है, तो एक सौ पच्चीस एक्स है, ध्यान दीजिएगा। और टोटल रुपए क्या है दोस्तों? एक हजार है, तो एक सौ पच्चीस एक्स बराबर क्या होगा? एक हजार। ध्यान दीजिएगा, तो अभी आपका एक्स का वैल्यू आएगा, एक्स बराबर क्या होगा दोस्तों? एक हजार। ध्यान दीजिए, एक हजार बटा का एक सौ पच्चीस। ज्यादा आपको अब कुछ करने की यहाँ पे जरूरत नहीं है। हाँ बहुत अच्छे, पच्चीस पच्चे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौको, ध्यान दीजिएगा, हाँ पच्चीस चौको क्या हो जाएगा? ध्यान दीजिए, पच्चीस चौको सौ चालीस, ध्यान दीजिए चालीस, तो पांच बटे चालीस, एक्स बराबर क्या आया? आठ। हम लोगों से पूछ क्या रहा है दोस्तों? हम लोगों से पूछ क्या रहा है? पांच रुपए की नोटों की संख्या। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, अच्छे से देखिए, समझने का प्रयास करिए। हाँ, पांच रुपए के नोटों की संख्या पूछ रहा है, तो एक्स बराबर आठ, तो पांच गुने आठ चालीस। वेरी गुड, सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, बहुत अच्छे। अगर यहाँ पे दस रुपए का पूछता तो क्या बोलते दोस्तों? आठ आठ चौको, ध्यान दीजिएगा, एक्स बराबर क्या होता? हाँ आठ है तो आठ चौको बत्तीस, ये आठ तरीके चौबीस। आप चाहें तो देख भी सकते हैं, अगर पांच रुपए का चालीस है तो चालीस पच्चे बीस, दो सौ, दस रुपए का ये है, समझ रहे हैं ना? हाँ, संख्या आया है, संख्या चालीस है, वेरी गुड। चालीस किस ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर बी में है, तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। हाँ बहुत अच्छे, एकदम सही। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, अच्छे से समझिए। पांच बटे चालीस एकदम सही, जितने भी स्टूडेंट का आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही हैं। हाँ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ एकदम सही। पांच रुपए की नोटों की संख्या क्या थी दोस्तों? फाइव एक्स, तो फाइव एक्स बराबर, ध्यान दीजिएगा, एक्स बराबर आठ तो पांच बटे चालीस। समझ में आ गया आप सभी स्टूडेंट को? ध्यान दीजिए, यहां से हम क्या किए, कुल धन निकाल लिए हैं। एक सौ पच्चीस एक्स, एक सौ पच्चीस एक्स बराबर टोटल क्या है? एक हजार। तो एक्स बराबर क्या हो गया? हाँ तो एक्स बराबर क्या हो गया? आठ। तो आठ आ गया, तो यहां से आप सभी संख्या निकाल सकते हैं। आठ पचे चालीस, आठ चौको बत्तीस, और यहाँ पे क्या हो जाएगा? आठ तरीके चौबीस। ठीक है, एकदम सही। संख्या है चौबीस नोट है बीस के, तो चौबीस दूना के बहत्तर, क्या हो जाएगा? सात सौ बीस रुपए। ये देखिए दस का है तो ये क्या हो जाएगा? तीन सौ बीस रुपए। ये आठ है तो आठ पच्चे, ध्यान दीजिएगा आठ नोट है ना पांच पांच के, तो ये चालीस रुपए। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, हाँ ध्यान दीजिए क्या होगा यहाँ पे, क्या गलत हो रहा है कहीं पे? हाँ बत्तीस, तीन सौ बीस, यहाँ पे चार पच्चे क्या हो रहा था? देखिए कहीं पे गड़बड़ हो रहा है, गड़बड़ हो रहा है, ध्यान दीजिएगा। चौबीस तिया बहत्तर, हाँ ध्यान दीजिएगा, ये संख्या क्या है, 24 है, तो 20 रुपए का 24 समझिएगा, 20 रुपए के नोटों की संख्या 24, 10 रुपए की नोटों की संख्या 32, हाँ, और ये क्या हो जाएगा, 5 रुपए की नोटों की संख्या 40, हाँ ये 40 है, ठीक है, हाँ वेरी गुड, समझ रहे हैं। हाँ जोड़ेंगे तो क्या आएगा, टोटल धन अगर निकालना हो तो 1000 आ जाएगा। हाँ अभी पैसे वाला बता रहे हैं, हाँ ये समझिए, जोड़ेंगे तो आ जाएगा, ज्यादा कुछ नहीं करना है। सभी स्टूडेंट एक बार देखिए, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड, चलिए अच्छे से समझिए। हाँ समझ गए हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले, ध्यान दीजिएगा। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन देखिएगा, समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए, सारे क्वेश्चन समझ जाएंगे, ज्यादा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। ये क्वेश्चन देखिए, अभी इसमें हम और एक्सप्लेन करेंगे, सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे। अभी ज्यादा नहीं सोचना है, अभी सिर्फ आप प्रश्न प्रश्न सोचिए, जब प्रैक्टिस कराएंगे तो आपको सारे क्वेश्चन समझ में आने लगेंगे। हाँ हाँ ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, यहाँ पे किसी थैले में नब्बे रुपए की राशि पचास पैसे, पच्चीस पैसे और दस पैसे के सिक्कों के रूप में है। यदि पचास पैसे, पच्चीस पैसे, दस पैसे के सिक्कों का अनुपात two is to three to five है तो थैले में पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या क्या है? तो यहाँ पे आप सबको ज्यादा कुछ नहीं करना है, प्रश्न को एक बार देखना है। पचास पैसे, पच्चीस पैसे, ध्यान दीजिएगा क्या है दोस्तों, टोटल नब्बे रुपए है, ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे आप सब स्टूडेंट देख लेंगे, पचास पैसे क्या है दोस्तों, पचास पैसे और क्या है दोस्तों, पच्चीस पैसे, पच्चीस पैसे और क्या है दोस्तों, दस पैसे। इनका संख्या का रेशियो दिया है, ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिए। यहाँ पे क्या कह रहे हैं, सिक्के का अनुपात, अनुपात क्या है दोस्तों, यहाँ पे ये टू एक्स है, ये क्या है दोस्तों, थ्री एक्स है, सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे। ये क्या है, फाइव एक्स है। ये क्या है दोस्तों, सभी पैसे में है, सभी पैसे में है। तो अगर हम इसे चाहें तो रुपए में कन्वर्ट कर सकते हैं, आप चाहें, ध्यान दीजिएगा, हाँ आप चाहें, ध्यान दीजिएगा, हाँ आप चाहें तो इन्हें रुपए में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। थोड़ा सा आप अपने आप से सॉल्व करने का प्रयास करिए, तो एक बार आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए इसको सॉल्व करने के लिए। प्रश्न में कुछ भी नहीं है, प्रश्न सिंपल है। हाँ सभी स्टूडेंट आप लोग अपने आप से सॉल्व करने का प्रयास करिए, प्रश्न क्या है, सिंपल है।
हाँ गुना करना था 50 गुना के सौ एक्स प्लस, ये कुल मूल्य आएगा, कुल धन नहीं कुल मूल्य आएगा, ध्यान दीजिएगा ये कुल मूल्य आएगा 100 और 25 दिया दोस्तों पचहत्तर एक्स, ध्यान दीजिएगा ये क्या है, ध्यान दीजिए पैसे में आ रहा है क्योंकि हम पैसे का गुना कर रहे हैं, रुपए का गुना नहीं कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। तो 10 पच्चे क्या होगा दोस्तों पचास एक्स, तो ये क्या हो गया, ध्यान दीजिएगा 175 यानी 225, 225 एक्स बराबर क्या होगा दोस्तों, यहां पे ध्यान दीजिए नब्बे रुपए है, तो नब्बे रुपए को दोस्तों पैसे में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, नब्बे रुपए को अगर पैसे में कन्वर्ट करेंगे तो नौ हजार पैसा, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए यहां पे पैसे में कन्वर्ट करेंगे तो ये क्या होगा नौ हजार, ध्यान दीजिएगा नौ हजार क्या होगा, क्योंकि एक रुपए में सौ पैसे, यहां तक समझ में आप सभी को आ गया होगा। तो x बराबर क्या होगा दोस्तों नौ हजार बटा का दो सौ पच्चीस, क्या होगा दोस्तों नौ हजार बटा का दो सौ पच्चीस। हाँ तो यहाँ पे 25 ध्यान दीजिएगा, 25 नवा 225 ध्यान दीजिएगा, 25 नवा 225, 25 चौको छह सौ छत्तीस तीन सौ साठ, नौ चौको छत्तीस चालीस। X बराबर क्या होगा, कटा के देख सकते हैं, x बराबर क्या आया चालीस आया। लेकिन हम लोगों से पूछ क्या रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, हम लोगों से पूछ क्या रहा है प्रश्न में, ये देखिए 25 पैसे, ध्यान दीजिएगा 25 पैसे, हाँ ध्यान दीजिएगा 25 पैसे का क्या पूछ रहा है, संख्या पूछ रहा है, सिक्कों की संख्या। तो 25 पैसे के सिक्कों की संख्या क्या है दोस्तों 3x है, तो x बराबर 40, तो 3x बराबर दोस्तों क्या होगा चार तीन बारह, एक सौ बीस। एक सौ बीस किस ऑप्शन में है, option number C. Very good, बहुत अच्छे, एकदम सही। जितने भी स्टूडेंट का आंसर है 120, आप सभी स्टूडेंट सही है। तो यहाँ पे आप गुना कर सकते हैं, ये क्या हो जाएगा 120 हो जाएगा, चार तीन बारह, चार दूना के आठ, अस्सी हो जाएगा। और आप ये देखेंगे तो दोस्तों क्या हो जाएगा, यहाँ पे चार पच्चे बीस, दो सौ हो जाएगा, ठीक है। लेकिन हमसे पूछा है पच्चीस, पचास का पूछता तो अस्सी देते, दस पैसे का पूछता तो ये देते। यहाँ पे नब्बे रुपए है, इसको कन्वर्ट किए हैं पैसे में, ठीक है। समझिए सभी स्टूडेंट समझिए, हाँ एकदम सही, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का 120 आंसर आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, अच्छे से समझने का प्रयास करिए। हाँ 225 एक्स बराबर 9000, तो x बराबर क्या आया 40। वेरी गुड, बहुत अच्छे। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे बहुत अच्छे तरीके से। हाँ एकदम अच्छे से देखिए।
हाँ आप चाहें तो यहां से देखिए गुना करके दोस्तों आप पैसे भी निकाल सकते हैं। अगर 80 पैसा है तो क्या होगा, 40 रुपए हो जाएगा। ये 25 पैसे का है तो 120 120 सिक्के हैं तो क्या हो जाएंगे, 30 रुपए, ठीक है। अब इसी प्रकार से ये दोस्तों 200 सिक्के हैं 10 पैसे के तो क्या हो जाएंगे, समझ रहे हैं? हाँ सम, सभी स्टूडेंट समझिए, 20 रुपए, वेरी गुड, एकदम सही। तो जोड़ेंगे तो क्या होगा, 90 रुपए के बराबर होगा। ये पैसे में हम कन्वर्ट कर लिए हैं, ठीक है। यहां पे आप कंफ्यूज ना होइएगा कि सर 90 क्यों नहीं रखे। हाँ वेरी गुड, एकदम सही, समझ में आ रहा है। हाँ ये देखिए पैसे में सब था तो ये नब्बे रुपए है तो इसको हम पैसे में कन्वर्ट किए, इसलिए हम सौ से गुना किए क्योंकि एक रुपए में सौ पैसे होते हैं, ठीक है। हाँ एक रुपए में क्या होते हैं, सौ पैसे होते हैं, आप सबको पता होगा। तो नब्बे रुपए में क्या होंगे, नब्बे सौ पैसे, नब्बे गुने सौ, तो ये आ जाएगा। समझ रहे हैं, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन को अच्छे से समझते हुए चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अभी पूरा क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह है, काफी इंपॉर्टेंट, ध्यान दीजिएगा, अच्छे से समझिएगा। एक थैली में एक रुपए पचास पैसे पच्चीस पैसे सिक्कों की संख्या one is to four is to four के अनुपात में है। यदि उनका कुल मूल्य चार सौ रुपए है तो पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या बताइए। यहां पे देखिए एक रुपया है, ये पचास पैसे है, ये पच्चीस पैसे है। आप इसको रुपए में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, पैसे में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, आंसर ला सकते हैं। अगर आप अपने तरफ से सॉल्व करने का प्रयास करेंगे तो आंसर आ जाएगा, क्योंकि इस प्रश्न में कुछ है नहीं। हाँ क्योंकि इस प्रश्न में कुछ है नहीं, ध्यान दीजिएगा। यहां पे एक रुपए में है और पचास पैसे, ध्यान दीजिएगा ये क्या है, एक रुपए है, ये पचास पैसे है और ये क्या है दोस्तों, पच्चीस पैसा है। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, समझने का आप सभी स्टूडेंट प्रयास करेंगे। ध्यान दीजिए रेशियो इनकी क्या है, सिक्कों की संख्या की रेशियो क्या है, वन है। ध्यान दीजिए वन है। इसका क्या है दोस्तों, फोर है। ध्यान दीजिए इसका क्या है दोस्तों बताइएगा, इसका भी फोर है। अब यहां से इतना कर दिए हैं, इतना कर दिए हैं तो आप सभी स्टूडेंट कर सकते हैं। इतना अगर हम कर दिए हैं तो आप सभी स्टूडेंट कर सकते हैं, इसमें कुछ नहीं है। हाँ इतना जब हो गया है तो आप सभी स्टूडेंट कर सकते हैं। हाँ ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप इतना कर सकते हैं। हाँ समझिए सभी स्टूडेंट, हाँ आप चाहें तो देखिए रुपए में ही कर लीजिए, अगर एक है तो क्या होगा, ये x मान लीजिए तो वन एक्स रुपए, ठीक है। ये देखिए पचास पैसे के चार है तो क्या होगा, पचास पैसे के चार है तो आप इसको क्या कर सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, पचास पैसे के चार है ना तो क्या होंगे, चार सिक्का का मतलब क्या होगा, पचास पैसे के चार मतलब दो रुपए, ध्यान दीजिएगा। ये क्या होगा, टू एक्स, ये रुपए में हो जाएगा। ये पच्चीस पैसे के चार है तो क्या होगा, वन एक्स रुपए हो जाएगा, समझिएगा। पच्चीस पैसे के चार हैं तो क्या होगा, एक रुपए। अब यहां पे आप देख सकते हैं, ज्यादा कुछ नहीं करना, वन एक्स टू एक्स और वन एक्स, एक दो तीन एक चार, चार एक्स बराबर क्या है दोस्तों, चार सौ है। तो x बराबर क्या होगा दोस्तों, सौ होगा। x बराबर क्या होगा, सौ होगा। पूछ क्या रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिए, पच्चीस पैसे, ध्यान दीजिएगा, पच्चीस पैसे, पच्चीस पैसे के क्या होंगे दोस्तों, सभी स्टूडेंट देखिए सौ, पचास पैसे के क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, सौ दुना के दो सौ, एक रुपए के क्या होगा, सौ। आप जोड़ सकते हैं, आप जोड़ सकते हैं सौ रुपए दो सौ रुपए, ध्यान दीजिएगा, ये पचास पैसे के दो सौ है तो सौ रुपए, सौ सौ दो सौ। और ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से ध्यान देने का प्रयास करेंगे, अच्छे से समझेंगे यहाँ पे। और ये आप चाहें तो दोस्तों यहां से ध्यान दीजिएगा, ये क्या हम निकाल रहे हैं, ये संख्या आया है, क्या आया है, संख्या आया है। अब चाहे तो दोस्तों आप यहाँ पे गुना कर सकते हैं, गुना भी कर सकते हैं, तो रुपए में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, चार सौ आएगा। आप सभी स्टूडेंट एक बार सीखिए, समझिए, अभी आएगा। हाँ, सौ दो सौ सौ क्या हो जाएगा, चार सौ होगा। हाँ, तो पूछ क्या रहा है दोस्तों, हम लोगों से पूछा क्या है, पच्चीस पैसे, पच्चीस पैसे का क्या होगा, सौ होगा। वेरी गुड, एकदम सही। हाँ, पच्चीस पैसे का क्या होगा, सौ होगा। वेरी गुड, हाँ एकदम सही, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। पच्चीस पैसे की सिक्कों की संख्या क्या होगी, सौ होगी। हाँ एकदम सही, अच्छे से समझिए, ज्यादा कुछ करने की इसमें जरूरत नहीं है, बस थोड़ा सा समझना है। हाँ अच्छे से समझिए, सारे क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ एकदम सही, अच्छे से समझिए। यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, समझिएगा। पच्चीस पैसा, हाँ समझ में आ रहा है, वेरी गुड, बहुत अच्छे। हाँ एक बार प्रश्न को आप सभी स्टूडेंट पहले ऊपर से पढ़ लीजिए। हाँ संख्या बताना था, संख्या आप लोगों को बताना था, तो ये जो संख्या माने थे ये x के रूप में माने थे ना, ये x के रूप में माने थे, ध्यान दीजिएगा। तो ये क्या होगा, 400 हो जाएगा। सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये भी क्या हो जाएगा, 400, ये क्या होगा, 100। संख्या रुपए में नहीं, ये आप संख्या देखिए, कंफ्यूज ना होइए। हाँ संख्या बताना है, संख्या तो क्या होगा, संख्या क्या हो जाएगा, आप ये देखिए, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ, संख्या क्या हो जाएगा? 400। हाँ, संख्या क्या हो जाएगा? 400 हो जाएगा। ठीक है, तो ये 400 है तो क्या हो जाएगा? 100 रुपए हो जाएगा। ये 400 है तो 200 रुपए हो जाएगा। ये रुपए आप यहां से जोड़ सकते हैं, तो 400 क्या हो जाएगा? कुल मूल्य 400 रुपए हो जाएगा। हमें क्या बताना था? सिक्कों की संख्या किसके दोस्तों? 25 पैसे। और ये आपका दोस्तों हम संख्या ही माने थे, ठीक है, हाँ ये संख्या ही माने हैं। बहुत अच्छे, एकदम सही, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। ये रुपए का रेशियो था, हाँ ये रुपए का रेशियो था, ये संख्या का रेशियो है। हाँ एकदम सही, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का आ रहा है 400, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे। ये संख्या का ही रेशियो है, क्योंकि यहां दिया है ना संख्या के सिक्कों का अनुपात, यहाँ पे दिया one is to four is to one is to four is to, ये तो कंफ्यूज कहाँ हो रहे हैं, कंफ्यूज नहीं होना है। x बराबर 100 आया है तो ये वन एक्स है, फोर एक्स है और ये फोर एक्स है। बहुत अच्छे, हाँ एकदम सही, सभी स्टूडेंट एकदम सही है। जितने भी स्टूडेंट का 400 आंसर आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे, हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ संख्या में आप चाहें तो देख भी सकते हैं, ये एक रुपए का है तो 100 होगा तो 100 रुपए होगा, 50 पैसे का अगर 400 है तो 200 रुपए हो जाएगा, 200 100 300। अगर 25 पैसे के 400 हैं तो क्या हो जाएंगे? हाँ 25 पैसे के अगर 400 हैं तो क्या हो जाएंगे? 100 रुपए होंगे ना, क्योंकि एक रुपए में चार होंगे 25 पैसे के, तो ये 100 रुपए, 100 रुपए, 200 रुपए, 100 रुपए मिलके क्या हो जाएंगे? 400 रुपए। बहुत अच्छे, हाँ अच्छे से देखिए सभी स्टूडेंट समझिएगा। अभी हम आपको इससे और आसान तरीका भी समझाएंगे, पहले बेसिक तरीका आप सभी स्टूडेंट समझ लीजिए। चलिए उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे बहुत अच्छे तरीके से। हाँ एकदम सही, वेरी गुड। हाँ उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे, अच्छे से समझिए। चलिए एक और क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए, एक और क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 14 अभी क्लियर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 देखिए, क्वेश्चन नंबर 14 काफी इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों को करना है। एक थैली में एक रुपए पचास पैसे व पच्चीस पैसे के कुल 340 सिक्के हैं। इन सिक्कों का मूल्य ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्या दिया है, संख्या नहीं दिया है, मूल्य दिया है। Five is to four is to one के अनुपात में है। इन सिक्कों की संख्या क्रमशः कितनी है? सिक्कों की संख्या पूछ रहा है, क्या पूछ रहे हैं? सिक्कों की संख्या। तो आप इसको कैसे सॉल्व करेंगे बताइए तो एक बार सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। क्या क्या है दोस्तों, एक रुपए, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे क्या है, एक रुपए है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। हाँ एक रुपए है और क्या है दोस्तों, पचास पैसे, ध्यान दीजिएगा पचास पैसे और पच्चीस पैसे, ठीक है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट। और इनके मूल्य का अनुपात है, ये देखिए संख्या का अनुपात नहीं है, ये मूल्य का अनुपात दिया है। क्या दिया है दोस्तों, फाइव फोर और वन।
यही तो दिया है। अब देखिए संख्या बताना हो तो क्या करेंगे, अगर जो यहां पे अगर हम संख्या का रेशियो निकाले तो ध्यान दीजिएगा, हाँ मूल्य पांच है तो कितना सिक्का हो जाएंगे दोस्तों, संख्या क्या हो जाएगी, पांच हो जाएगी। अगर मूल्य चार है, ध्यान दीजिएगा, हाँ ये देखिए पांच रुपए, अगर ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, एक रुपए के पांच मूल्य हैं तो क्या होंगे, ये आप क्या कर सकते हैं यहाँ पे सभी स्टूडेंट देखिए, यहाँ पे एग्जैक्ट पांच रुपए नहीं है, जब रुपए नहीं है तो आप इसको एक्स मान सकते हैं, ठीक है, क्या मान सकते हैं, एक्स मान सकते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, फाइव एक्स के संख्या में हो जाएगा। अगर दोस्तों ये पचास पैसे के चार हैं, ध्यान दीजिएगा, हाँ मूल्य क्या है, चार है, चार है, पचास पैसे का मूल्य क्या है, चार है, तो कितने सिक्के होंगे, आठ, तो ये हो जाएगा आपका एट एक्स हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा पच्चीस पैसे का मूल्य क्या है, एक, एक रुपए में कितने होंगे पच्चीस पैसे के, चार, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, हाँ ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ध्यान दीजिए पच्चीस चौको, हाँ सभी स्टूडेंट एकदम सही है, वेरी गुड, तो फोर एक्स हो जाएगा। यहां पे आप लोग देखिए मूल्य है, अगर एक का एक, ध्यान दीजिए एक रुपए का फाइव एक्स है तो क्या होगा, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट समझिए, हाँ ध्यान दीजिए मूल्य क्या है, पांच है, तो क्या होगा, फाइव एक्स हो जाएगा संख्या। अगर पचास पैसे के चार मूल्य हैं, मूल्य चार है, तो आप क्या कर सकते हैं, ज्यादा नहीं, चार बटा संख्या निकालने के लिए कुछ नहीं करना है, पचास का मतलब वन बाई टू रुपए में आप कन्वर्ट कर रहे हैं ना, तो ये क्या हो जाएगा, दो ऊपर हो जाएगा, तो ये आठ हो जाएगा। यहाँ पे देखिए क्या है दोस्तों, यहाँ पे समझिए पच्चीस पैसे है ना, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, एक है तो एक बटा वन बाई फोर होता है, तो चार एकम चार, समझने का प्रयास करिए, संख्या फोर एक्स हो जाएगा, अच्छे से समझिए। अब आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, टोटल संख्या का रेशियो आ गया है, ध्यान दीजिए five x eight x four x, तो पांच आठ पांच बारह, ध्यान दीजिएगा आठ पांच तेरह चार सत्रह या आठ चार बारह पांच सत्रह, यानी कि सत्रह एक्स है। और कितना है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, तीन सौ चालीस सिक्के हैं, सत्रह एक्स बराबर दोस्तों क्या है, तीन सौ चालीस है, तो एक्स बराबर क्या होगा, एक्स बराबर बीस। अब क्या बताना है आपको दोस्तों, इन सिक्कों की संख्या क्रमशः है, अब तो आप निकाल ही सकते हैं, अब इसमें कुछ करना ही नहीं है, हाँ संख्या में गुना करना है, तो फाइव एक्स बराबर दोस्तों क्या हो जाएगा बताइएगा, बीस पच्चे सौ, आठ एक्स बराबर बीस अट्ठे एक सौ साठ, हाँ यहाँ पे क्या होगा, बीस चौको अस्सी, सौ एक सौ साठ अस्सी किस ऑप्शन में है, सौ एक सौ साठ अस्सी, ऑप्शन नंबर पहला, हाँ वेरी गुड, हाँ एकदम सही। हाँ एट एक्स कहां से आया, मूल्य अगर मान लीजिए चार रुपए है, पचास पैसे के चार रुपए हैं, चार रुपए में पचास पैसे के कितने सिक्के होंगे, हाँ ज्यादा कुछ नहीं करना है। यहाँ पे कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज हो रहे हैं, आठ कैसे है, तो चार रुपए अगर मानते हैं, चार रुपए अगर आप मानते हैं, चार रुपए में पचास पैसे के सिक्के की संख्या कितनी होगी? चार रुपए में आठ सिक्के होंगे तो ये आठ आया। ये एक रुपए में पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या क्या होगी? एक रुपए को पच्चीस पैसे से भाग करेंगे चार, ये आया। ध्यान दीजिए, पांच रुपए में एक रुपए के सिक्कों की संख्या क्या होगी? पांच। समझ रहे हैं सभी स्टूडेंट? उम्मीद करते हैं समझ रहे होंगे। ये सिक्कों की संख्या लाए हैं, ज्यादा कुछ नहीं करना है, समझिए सभी स्टूडेंट। एक रुपए पचास पैसे और ये, तो यहाँ पे ये मूल्य है तो हम संख्या लाए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मूल्य फाइव एक्स है, फोर एक्स है, वन एक्स है, ठीक है। पचास पैसे के चार रुपए में कितने सिक्के होंगे? आठ होंगे, तो एट एक्स। संख्या लाना है ना, संख्या, और संख्या ही दिया है तीन सौ चालीस। समझने का प्रयास करिए, बहुत आसान है, ज्यादा कुछ नहीं है। हाँ, पचास पैसे के, अब मान लीजिए ये चार रुपए है, मूल्य चार है, तो पचास पैसे के सिक्के कितने होंगे चार रुपए में? आठ, तो वही आठ एक्स लिखे हैं, ठीक है। क्लियर नहीं है कि चार ही रुपए है, यहाँ पे ये कह रहे हैं तीन सौ चालीस सिक्के हैं तो एक्स बराबर लाए हैं, ठीक है, एकदम सही, बहुत अच्छे, आ गया समझ में, बहुत अच्छे। समझने का प्रयास करिए, समझ जाएंगे सभी स्टूडेंट। हाँ एकदम सही, ठीक है। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे अच्छे से, अच्छे से समझिएगा। संख्या ला रहे हैं, फाइव एक्स है तो फाइव, ये पचास पैसा है, पचास पैसे का मतलब वन बाई टू रुपीज, तो क्या हो जाएगा आठ सिक्के हो जाएंगे। पच्चीस पैसे के एक रुपए में क्या होंगे? चार सिक्के। चार रुपए में पचास पैसे के कितने सिक्के होंगे? आठ होंगे, ध्यान दीजिएगा। हाँ, एक रुपए में, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे चार रुपए में पचास पैसे के कितने होंगे? चार रुपए में पचास पैसे के कितने सिक्के होंगे? आठ। पांच रुपए में एक रुपए के कितने सिक्के होंगे? पांच। एक रुपए में पच्चीस पैसे के कितने सिक्के होंगे? चार। यही किए हैं। अब आप सभी स्टूडेंट समझ गए होंगे, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझे होंगे। हाँ, उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। सारे क्वेश्चन को समझिए, नोट करिए, अपने आप से भी प्रैक्टिस करिए। प्रैक्टिस करेंगे तो और अच्छे से क्लियर होगा, नहीं प्रैक्टिस करेंगे तो अच्छे से क्लियर नहीं होगा, ठीक है। चलिए, बहुत अच्छे, वेरी गुड। हाँ, सभी स्टूडेंट समझ गए हैं, जितने भी स्टूडेंट सौ, एक सौ साठ, अस्सी आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। और हम आप लोगों को बता दें, ध्यान दीजिएगा, ऐप को आप सभी स्टूडेंट अपडेट कर लीजिए और फाइव स्टार की रेटिंग जरूर दीजिएगा। घर में छोटे भाई बहन दोस्त जो भी हैं उन्हें भी बोलिए क्लास को ज्वाइन करें, ठीक है। बहुत अच्छे। चलिए आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।
सरकारी नौकरी चाहे कोई भी हो, उसमें 100% सफलता के लिए आज ही Download करें SSC maker app. SSC maker app download करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करें।